हेलो बच्चों, क्या हाल चाल? बढ़िया एकदम। क्या हाल है बच्चों के? सात बज गए स्टार्ट। हाँ बेटा सात बज गए और हमने स्टार्ट भी कर दिया, दोनों बातें सही हैं आपकी। क्या हाल है बेटा सभी बच्चों का? सो, आज अपन साउंड्स पढ़ेंगे पूरा, sound wave, organ pipe, Doppler effect, beats, ये सारे टॉपिक कवर करेंगे और waves को खत्म करेंगे। और आज हमारा क्लास इलेवेंथ एंड हो जाएगा। इसके बाद क्लास इलेवेंथ का एक छोटा सा टॉपिक है यूनिट्स, डायमेंशन, मेजरमेंट, वो एकदम लास्ट में आएगा, है ना, वो टुवर्ड्स द एंड, वो आपका आएगा ट्वेल्थ या थर्टींथ अगस्त को, जब आपकी ये सीरीज एंड हो रही होगी, है ना। तो जैसा कि मैं पहले आपको बता चुका हूँ कि आपकी ये सीरीज umeed series की फाइनल डेट हमारी थर्टींथ या फोर्टींथ अगस्त होने वाली है, यानी थर्टींथ या फोर्टींथ अगस्त तक हम लोग पूरा सिलेबस रैप अप करेंगे NEET का। फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी तीनों सब्जेक्ट कंप्लीटली खत्म करेंगे हम लोग थर्टींथ या फोर्टींथ अगस्त तक। तो आज आपकी क्लास इलेवेंथ एंड हो जाएगी और एक छोटा सा टॉपिक बचेगा यूनिट्स, डायमेंशन, मेजरमेंट, बहुत ही हलवा होता है वो, तो वो अपन लेंगे टुवर्ड्स द एंड, ठीक है, एकदम टुवर्ड्स द एंड. कल से आपकी क्लास ट्वेल्थ स्टार्ट होने वाली है, उसके बारे में आगे बात करेंगे। अच्छा, दूसरी बात आप सभी को एक इन्फॉर्मेशन देनी थी कि जैसा कि हमने बताया था कि सेवनटीन्थ अगस्त से आपका रिवीजन स्टार्ट हो जाएगा, वो स्टार्ट हो गया है। कई बच्चे कल पूछ रहे थे कमेंट में कि कहाँ है रिवीजन, कहाँ है, तो मैंने पहले भी अनाउंस किया था कि वो Physics Wallah के mobile app के अंदर होगा, फ्री ऑफ कॉस्ट है, उसकी कोई प्राइस नहीं है, कंप्लीटली फ्री है, हंड्रेड परसेंट फ्री है। कहाँ मिलेगा आपको? umeed Batch के अंदर नीचे आप जाएंगे आपको सेक्शन दिखेगा वहां पे NEET Sprint के नाम से, ठीक है। फिफ्टीन डेज का रिवीजन है वो, मतलब पर सब्जेक्ट फिफ्टीन डेज का है, ठीक है। सो NEET Sprint के नाम से आपको दिखेगा, NEET Sprint के नाम से आपको रिवीजन सीरीज दिखेगी, ठीक है। तो आपको रिवीजन सीरीज दिखेगी, कहाँ दिखेगी आपको? umeed Batch के अंदर आप जाएंगे तो आपको सबसे नीचे एक सेक्शन दिखेगा NEET Sprint करके, है ना। वहां पे एक केमिस्ट्री की क्लास भी हो चुकी है, कल रिस्पेक्टेड सर्वेश सर ने ली थी, और आज बायोलॉजी की भी एक क्लास हो गई है, रिस्पेक्टेड तरुण सर ने ली थी, ठीक है। तो वहां आपका फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी का पूरा रिवीजन होने जा रहा है। और जैसा कि मैंने बताया था ये आपका लास्ट मिनट रिवीजन टाइप का है, है ना। अब आप लोग यहाँ उम्मीद के अंदर भी काफ़ी चैप्टर्स डिटेल में पढ़ चुके हो, तो अब उनको हम लोग समराइज करेंगे, है ना। एक वीडियो के अंदर दो दो चैप्टर कवर करेंगे, कभी एक चैप्टर कवर करेंगे, जैसी लेंथ ऑफ चैप्टर होगी, है ना। फिजिक्स को फिफ्टीन डेज मिले हैं, केमिस्ट्री को फिफ्टीन डेज मिले हैं, आई थिंक बायो को थोड़े ज़्यादा मिले हैं, ट्वेंटी ट्वेंटी टू डेज ऐसी कुछ मिले हैं बायो को थोड़े ज़्यादा, क्योंकि बायो का वेटेज ज़्यादा है, है ना। NEET के अंदर नाइन्टी क्वेश्चंस आते हैं वहाँ से, तो उसका वेटेज ज़्यादा है, तो उसको ज़्यादा नंबर ऑफ डेज अलॉट किए गए हैं। आई थिंक ट्वेंटी टू या ट्वेंटी फोर डेज ऐसी कुछ अलॉटेड हैं। बाकी फिजिक्स केमिस्ट्री को फिफ्टीन फिफ्टीन डेज अलॉट हुए हैं और उसी के अंदर हम लोग कंप्लीट रिवीजन कराएंगे। वहाँ पे आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कराएंगे, कुछ आपको मेथड्स बताएंगे, कुछ आपको शॉर्टकट्स भी बताएंगे, कुछ आपको रिवीजन भी कराएंगे। तो एक कॉम्पैक्ट रिवीजन होगा। बेसिकली उन बच्चों के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जो टारगेट कर रहे हैं NEET के अंदर 650 प्लस तक जाने का, ये उनके लिए सबसे ज़्यादा बेनिफिशियल होगा। बाकी मैं कहना चाहूँगा, आप जहाँ कहीं भी अपना फुल कोर्स पढ़ रहे थे या पढ़ रहे हो उसे ज़रूर कंटिन्यू करो। भले आप Physics Wallah के अंदर हो, भले आप किसी भी, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, आप कहीं से भी पढ़ रहे हो, किसी भी टीचर से पढ़ रहे हो, आप जिस भी गुरु से पढ़ रहे हो, है ना, गुरु यार बहुत बड़ी चीज़ होती है, तो आप जिस भी गुरु को फॉलो कर रहे थे आप उसी को फॉलो करें। इस सीरीज़ को आप रिविजन के लिए यूज़ कर सकते हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट है सभी के लिए, बट अपनी मेन सीरीज़ को ड्रॉप करके यहाँ मत आइएगा। आप किसी और ऑर्गेनाइजेशन में पढ़ रहे हैं, आप किसी और टीचर से पढ़ रहे हैं, तो वहाँ जाके उसको तंग मत करिएगा कि Physics Wallah पे रिवीजन चल रहा है मैं वो करूँगा, है ना। वो इंसान भी आपका भला चाहता है, उन्होंने भी आपके लिए काफ़ी मेहनत की है साल भर। बट हाँ, अगर आपको रिवीजन करना है तो आप यहाँ आके देख सकते हैं, है ना। बस इस बात को लेकर लड़ाई झगड़ा मत मचाना, मेरे कहने का मतलब ओवरऑल ये है। स्टूडेंट्स वेलफेयर के लिए सिर्फ डिसीजन दिया गया है। आ, हमारी टीम थी और टीम ने डिसाइड किया, रिजल्ट्स के लिए ये डिसीजन लिया है। तो ये, आ, अगर मैं बात करूँ यकीन बैच वाले बच्चों की, तो बेटा आपके बैच के अंदर भी इसके वीडियोज़ हैं, है ना। यकीन बैच के बच्चे, डियर यकीनियंस, यहाँ भी होंगे और ऐसे भी आ, ये वीडियो उन तक पहुँचेगा ही, देखेंगे ही, है ना। सो <clears throat> यकीन बैच के बच्चे, आपके लिए भी ये रिवीजन है और आपके बैच के अंदर ही है, है ना। यकीन, अ, लास्ट ईयर वाला जिनका अभी पेपर है 2021 का, है ना, नए यकीन पे नहीं, क्योंकि ये तो Revision Series है 2021 को टारगेट करके। अगर मैं बात करूं NEET क्रैश की, NEET Crash Course relaunch की, तो NEET Crash Course, NEET Crash Course relaunch आप लोग के भी, अ, बैचेस के अंदर इसका सेक्शन आपको मिलेगा NEET Sprint करके। नीचे स्क्रॉल करिएगा, आपको NEET Sprint का एक सेक्शन मिलेगा, जहां आप फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो का सेक्शन मिलता है, नीचे NEET Sprint, तो आपको भी वहां पे वीडियोस अवेलेबल होंगे, ठीक है। तो आप अगर Physics Wallah के किसी भी बैच में एनरोल्ड थे, जो लास्ट ईयर का बैच था, जो इस ईयर NEET देने बच-, अ, पेपर देने आप जा रहे हो, आप सभी ये वीडियो देख सकते हो। बाकी किसी को वीडियो कहीं नहीं मिल रहा है, कोई प्रॉब्लम हो रही है, तो सबसे आसान तरीका है आप umeed Batch खोल लेना, ये सबके लिए फ्री है तो इसमें कोई टेंशन भी नहीं है। तो आप umeed Batch खोल लेना और नीचे स्क्रॉल करना, आपको NEET Sprint मिल जाएगा। फ्री फॉर ऑल है, this is free for all, है ना, this is free for all, this revision is also free for all. इसके अंदर हम लोग लास्ट मिनट रिवीजन करा रहे हैं। तो कल कई बच्चों का मैंने मेल भी देखा है ना, सपोर्ट से भी आया और कमेंट्स में भी देख रहा था कल लाइव चैट में भी, तो ये ऑलरेडी स्टार्ट हो गया, ठीक है। चलो आज की कहानी स्टार्ट करते हैं बच्चों, इसी कहानियों के साथ। 1 2 3 लेट्स गो। हेलो बच्चों, क्या हाल चाल? बढ़िया एकदम। So I welcome all of you to the beautiful सा चैनल Competition Wallah। अभी हम पढ़ रहे हैं umeed series के अंदर NEET Physics Crash Course का आज है डे नंबर 27 और आज हो रही है क्लास 11 समाप्त। आज हम करेंगे साउंड्स इन वन शॉट। वैसे कहने को तो ये वेव्स का ही पार्ट 2 है, बट ये वेव का जो सेकंड पार्ट है ये काफी डिफरेंट है। इसमें हम साउंड वेव के बारे में ही डेडिकेटेड पढ़ाई करते हैं। सारी बातें यहाँ साउंड WAVES की करेंगे। पहले पार्ट में आपने थोड़ा वेव इक्वेशन वगैरह समझी है ना, स्टैंडिंग वेव समझी, थोड़ा सा आप वेव की आप मैकेनिकल चीजें समझ रहे थे, मैकेनिक्स समझ रहे थे आप वेव की, कह सकते हो। अभी अपन क्या करेंगे, एप्लीकेशन होगा साउंड WAVES के अंदर। तो आज साउंड WAVES पढ़ेंगे बेटा हम लोग, ऑर्गन पाइप पढ़ेंगे हम लोग, क्लोज्ड ओपन, उसके बाद आज हम लोग बीट पढ़ेंगे, है ना, बीट्स फ्रीक्वेंसी जो होती है, उसके बाद हम लोग डॉपलर इफेक्ट करेंगे। तो इन डिटेल पढ़ेंगे, सारे टॉपिक्स होंगे।
और ऑफ कोर्स आप सबको पता है लेक्चर के बाद क्या करना है, Practice Sheet को डाउनलोड करना है। Practice Sheet कहाँ मिलती है? Physics Wallah के mobile app में, बैचेस सेक्शन में। umeed Batch पे क्लिक करने पे BUY NOW का ऑप्शन आता है, उसको देख के डरना नहीं है, उस पर क्लिक कर देना है और जीरो फी के अंदर यानी फ्री ऑफ कॉस्ट इनरोल हो जाना है umeed Batch में। वहां से Practice Sheet डाउनलोड करनी है और उसके क्वेश्चंस लगाने हैं। Practice Sheet में होंगे इस लेक्चर से जुड़े बढ़िया सवाल, शायद मैंने 35 36 क्वेश्चन इस लेक्चर से दिए हैं, तो उनको जरूर प्रैक्टिस करना है। जितना इंपॉर्टेंट आपके लिए लेक्चर देखना है उतना ही इंपॉर्टेंट Practice Sheet सॉल्व करना है। सिर्फ इस लेक्चर को देख के बात नहीं बनने वाली, साथ में Practice Sheet जरूर सॉल्व करेंगे। Practice Sheet में कोई क्वेश्चन फंस जाता है तो आपको उसका वीडियो सोल्यूशन भी Physics Wallah के ऐप में, बैचेस सेक्शन में, umeed Batch के अंदर फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है। इतनी बातें क्लियर हैं, शुरू किया जाए आज का लेक्चर। आइए स्टार्ट करते हैं बच्चों, लेट्स गो। सो आज का बच्चों गोल क्या क्या है? आज का गोल है साउंड वेव्स करेंगे हम लोग, ऑर्गन पाइप पढ़ेंगे हम लोग, बीट्स पढ़ेंगे, बीट फ्रीक्वेंसी पढ़ेंगे और डॉपलर्स इफेक्ट पढ़ेंगे और इन पे एग्जॉस्टिव न्यूमेरिकल प्रैक्टिस करेंगे, ढेर सारे न्यूमेरिकल्स लगाएंगे। शुरू की जाए आज की क्लास, चलिए स्टार्ट करते हैं बच्चों। सबसे पहले बात करते हैं हम लोग साउंड वेव के बारे में। तो साउंड वेव कैसी वेव है बेटा? लॉन्गिट्यूडिनल वेव है। कैसी वेव है? लॉन्गिट्यूडिनल वेव है। लॉन्गिट्यूडिनल वेव क्या होती थी? जिसमें अगर वेव इस डायरेक्शन में चल रही है, अगर वेव का मोशन इस डायरेक्शन में हो रहा है तो पार्टिकल का ऑसिलेशन भी इसी डायरेक्शन में होगा, है ना। लॉन्गिट्यूडनल वेव क्या होती थी? In which the particle oscillates in the direction of wave propagation. और दूसरी कौन सी थी? ट्रांसवर्स वेव, जिसमें पार्टिकल ऑसिलेट करते थे in the direction perpendicular to wave propagation, है ना। ट्रांसवर्स में वेव ऐसे चलती है, पार्टिकल ऐसे ऑसिलेट करते हैं। लॉन्गिट्यूडनल में वेव भी ऐसी चलती है, पार्टिकल भी ऐसी। तो साउंड कैसी वेव है बेटा? लॉन्गिट्यूडिनल वेव है। बट डरना मत कि लॉन्गिट्यूडनल वेव है तो अभी तक जितना पढ़ा वो एप्लीकेबल नहीं है। सारी इक्वेशन, सारी कहानियां सब वैलिड है। जो आपने पढ़ा है स्टैंडिंग वेव, जो आपने पढ़ा है इंटेंसिटी का फॉर्मूला है ना, जो आपने पढ़ा है इंटरफेरेंस, सब वैलिड है यहाँ पे भी, कोई टेंशन नहीं है, है ना। इसके बाद बेटा हम लोग बात करते हैं इंफ्रासोनिक वेव, ऑडिबल वेव और अल्ट्रासोनिक वेव। तो बेटा इंफ्रासोनिक वेव कौन सी होती है? लॉन्गिट्यूडनल वेव होती है जिनकी फ्रीक्वेंसी 20 हर्ट्ज से कम होती है, है ना। ऑडिबल वेव कौन सी होती है? लॉन्गिट्यूडनल वेव जिनकी फ्रीक्वेंसी 20 हर्ट्ज से 20 किलो हर्ट्ज यानी 20,000 हर्ट्ज, है ना। 20 किलो हर्ट्ज मतलब 20,000 हर्ट्ज तक होती है। और बेटा ये हमको सुनाई पड़ती है, इन्हीं को हम साउंड वेव कहते हैं। इन्हीं वेव को हम लोग क्या बोलते हैं? साउंड वेव बोलते हैं, जिनकी फ्रीक्वेंसी 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज के बीच, बीच में हो। ह्यूमन ईयर्स को, एक कॉमन ह्यूमन ईयर को यही सुनाई पड़ती है। इसके बाद है आपकी अल्ट्रासोनिक वेव, लॉन्गिट्यूडनल वेव्स होती हैं विद फ्रीक्वेंसी ग्रेटर देन 20,000 हर्ट्ज, 20,000 हर्ट्ज से बड़ी फ्रीक्वेंसी वाली। बेटा अगर आपको याद हो वेव की जो एनर्जी थी, वेव की जो इंटेंसिटी थी, वो फ्रीक्वेंसी के स्क्वायर पे प्रोपोर्शनल थी। अगर आप याद करो, intensity of wave अगर आप याद करो जो इंटेंसिटी आई होती थी वो प्रोपोर्शनल थी फ्रीक्वेंसी के स्क्वायर पे, यानी इन तीनों में सबसे ज्यादा इंटेंसिटी किसकी होगी, सबसे ज्यादा एनर्जेटिक कौन होगा, सबसे ज्यादा एनर्जेटिक अल्ट्रासोनिक वेव होगी, है ना। सो अल्ट्रासोनिक वेव के पास होती है बेटा मैक्सिमम एनर्जी, इनके पास क्या होगी, मैक्सिमम एनर्जी होती है। और बेटा क्योंकि इनके पास मैक्सिमम एनर्जी होती है तो ये सबसे लंबा डिस्टेंस ट्रेवल कर पाते हैं ना, ज्यादा एनर्जी है तो ज्यादा दूर तक पहुंच पाते हैं। So it travels the longest distance, ठीक है। तो ये अल्ट्रासोनिक वेव की बात थी, मैंने बताई कि ultrasonic wave has the maximum energy and they travel the longest distance. बाकी हम लोग को सुनाई कौन सी वेव पड़ती है, ऑडिबल वेव पड़ती है, इसको हम साउंड वेव बोलते हैं। तीनों कैसी हैं बेटा, longitudinal. Frequency less than 20 hertz infrasonic, 20 hertz से 20,000 हर्ट्ज ऑडिबल, और 20,000 हर्ट्ज से ज्यादा तो अल्ट्रासोनिक वेव होती है। क्लियर है? ठीक, ठीक है, आगे बढ़ते हैं इतनी बातों के साथ। अच्छा, sound wave travels due to pressure and density variation, है ना। साउंड वेव के अंदर क्या होता है, कंप्रेशन और रेयरफैक्शन पैदा होता है। कल थोड़ा सा बताया था क्लास के स्टार्टिंग में, ज्यादा आपको पल्ले भी नहीं पड़ा था, आज और कोशिश करते हैं बताने की इसको आपको, ठीक है। तो बेटा कंप्रेशन क्या होता है, ऐसा रीजन जहां पे प्रेशर मैक्सिमम हो और डेंसिटी मैक्सिमम हो। जो कंप्रेशन का रीजन होता है वहां पे क्या होता है, प्रेशर भी मैक्सिमम होता है और डेंसिटी भी मैक्सिमम। और रेयरफैक्शन क्या होता है, जहां पे प्रेशर मिनिमम हो और डेंसिटी भी मिनिमम हो, ठीक। मैंने बताया था कैसे होता है। यहाँ पे हम एक ट्यूनिंग फॉर्क लेते हैं और इस ट्यूनिंग फॉर्क से एयर के मॉलिक्यूल्स को हमने हिट किया। जैसे ही हिट किया मॉलिक्यूल्स पास पास आ गए, पास पास आ गए तो क्या हुआ, डेंसिटी मैक्सिमम हो गई, प्रेशर भी मैक्सिमम, क्या बन गया, कंप्रेशन बन गया। फिर मॉलिक्यूल्स पास पास तो आए पर इनके अंदर क्या है, इलास्टिसिटी होती है। तो मॉलिक्यूल्स को दबाओगे तो वापस ये ऐसे बिखर जाएंगे। जब ये ऐसे बिखरे, जब ये ऐसे बिखरे तो मॉलिक्यूल्स दूर दूर चले गए, दूर दूर चले गए तो डेंसिटी मिनिमम हो गई, प्रेशर भी मिनिमम हो गया और क्या बन गया, रेयरफैक्शन बन गया। तो साउंड वेव कैसे ट्रेवल करता है, कंप्रेशन और रेयरफैक्शन के फॉर्म में। क्या क्या चीज वेरी होती है इसमें बेटा, प्रेशर वेरी होता है और डेंसिटी वेरी होती है। प्रेशर वेरी करता है एंड डेंसिटी वेरी करती है। इसके बारे में और डिटेल में अभी हम बात करने जा रहे हैं आगे कि कैसे प्रेशर वेरी करता है, कैसे डेंसिटी वेरी करती है, क्या इक्वेशन बनती है प्रेशर की। भाई प्रेशर चेंज हो रहा है, जब मैं यहां से कुछ बोल रहा हूं और यहां मेरे सामने मान लो, सपोज कर लो मेरे सामने यहाँ तरुण सर बैठे हुए हैं और मैं यहाँ से कुछ बोल रहा हूँ, तरुण सर सुन रहे हैं, तो मैंने जब बोला है ना, मैंने जब मुंह खोला कुछ बोला बा, तो ये बोला किसको हिट किया मैंने, एयर मॉलिक्यूल्स को। एयर मॉलिक्यूल्स को हिट किया बा, मॉलिक्यूल्स को ऐसे आबा पट, देखो बा पट, अब ये सारे मॉलिक्यूल्स क्लोज आए, क्या बन गया? कंप्रेशन। अब यार मॉलिक्यूल्स के अंदर इलास्टिसिटी, हमें क्यों दबाया? मॉलिक्यूल्स खुचक। अब जैसे ही ये मॉलिक्यूल्स खुचक करके खुले, इसके आगे के मॉलिक्यूल्स देखो, ये आगे के मॉलिक्यूल्स ये हैं, पहले मैंने बा ये दब गए, है ना, बा ये दब गए, फिर जैसे ही ये खुलेंगे ऐसे कुचुक अपने बगल वाले मॉलिक्यूल्स को दबा देंगे। अब यहां क्या बन गया? रेयरफैक्शन, यहां क्या बन गया? कंप्रेशन। फिर जब ये खुलेंगे पुचुक तो अपने आगे वाले को दबा देंगे, यहां क्या बन गया? कंप्रेशन, यहां रेयरफैक्शन। और करते करते वो तरुण सर के ईयर्स तक पहुंच जाएगा एंड ही विल ईयर बा एंड ही विल से बायोलॉजी, ठीक है। तो ये कहानी होती है। तो दो चीजें होती हैं इसके अंदर, एक कंप्रेशन, एक रेयरफैक्शन। कंप्रेशन में क्या होता है बेटा? प्रेशर का मैक्सिमा होता है, डेंसिटी का भी मैक्सिमा ना। कंप्रेशन में मॉलिक्यूल्स क्लोज हैं, डेंसिटी भी ज्यादा, प्रेशर भी ज्यादा। और रेयरफैक्शन यानी रेयर हो गया है, तो यहां पे डेंसिटी भी मिनिमम और प्रेशर भी मिनिमम। चलो ये देखो, यहाँ पे एक हमने एक पिक्टोरियल डायग्राम दिखाया है, ये स्पीकर है, यहां से देखो मॉलिक्यूल्स क्लोज आए, कंप्रेशन बना, फिर इसके बगल में रेयरफैक्शन, फिर compression, rarefaction, compression, rarefaction, compression, है ना। यहाँ पे देखो कंप्रेशन है, मॉलिक्यूल्स क्लोज है, rarefaction, compression, rarefaction, compression, rarefaction, compression. इस तरह से साउंड वेव ट्रेवल करती है। तो साउंड वेव कैसे ट्रेवल करती है बेटा? साउंड वेव कैसे ट्रेवल करती है? प्रेशर चेंज से, है ना। किस वजह से ट्रेवल करती है? प्रेशर वेरिएशन से, है ना, या प्रेशर डिस्टर्बेंस से। आपको याद हो पिछली क्लास में मैंने आपको बताया था कि वेव क्या होता है, वेव इज अ डिस्टर्बेंस। तो कभी डिस्टर्बेंस डिस्प्लेसमेंट के फॉर्म में, कभी डिस्टर्बेंस प्रेशर के फॉर्म में, कभी डिस्टर्बेंस डेंसिटी के फॉर्म में, कभी disturbance electric and magnetic field के फॉर्म में। तो साउंड वेव में प्रेशर और डेंसिटी का डिस्टर्बेंस होता है, ठीक है। और प्रेशर डिस्टर्बेंस कैसे होता है बेटा? Compression, rarefaction, compression, rarefaction. यहां पे प्रेशर कैसा होता है? मैक्सिमम, यहां पे मिनिमम, फिर मैक्सिमम, फिर मिनिमम। और ये मैक्सिमम मिनिमम भी ऐसे नहीं कि प्रेशर मैक्सिमम फिर मिनिमम, मैक्सिमम फिर मिनिमम, ये भी होता है हार्मोनिकली, है ना। प्रेशर भी कैसे वेरी करता है? हार्मोनिकली। प्रेशर की अगर आप वेरिएशन की इक्वेशन देखोगे तो वो भी साइन के एक्स माइनस ओमेगा टी या कॉस के एक्स माइनस ओमेगा टी। ऐसा नहीं है कि प्रेशर एक बार वैल्यू लिया 100 फिर 0, 100 फिर 0, ऐसे नहीं, है ना, एब्रप्टली नहीं। प्रेशर भी कैसे वेरी करता है? वही साइनोसोइडल कर्व, या तो साइन का कर्व लेगा या कॉस का कर्व लेगा। इसके बारे में भी आओ आगे बात करते हैं। चलो इक्वेशन ऑफ साउंड वेव। तो सबसे पहले तो अपन डिस्प्लेसमेंट इक्वेशन लिखेंगे। यार पार्टिकल्स तो डिस्प्लेस हो ही रहे हैं, ऐसा तो नहीं कि पार्टिकल नहीं डिस्प्लेस। हाँ ये बात अलग है कि साउंड वेव कैसी है बेटा, लॉन्गिट्यूडनल है, है ना। जो खास बात है वो क्या है कि साउंड वेव कैसी है, लॉन्गिट्यूडनल है, लॉन्गिट्यूडनल है। क्या पार्टिकल डिस्प्लेस नहीं हो रहे? हाँ या ना में जवाब दो, डिस्प्लेस हो रहे हैं। जब मैंने बोला बा, ये पार्टिकल क्लोज आए, फिर दूर, क्या हो रहा है बेटा, ये ऑसिलेशन तो हो ही रहा है। एक पार्टिकल देखो, यहां गया, फिर यहां, यहां गया, फिर यहां, तो ऑसिलेशन तो हो रहा है, बट ये ऑसिलेशन किस डायरेक्शन में हो रहा है? In the direction of wave propagation. Wave भी यूं जा रही, ऑसिलेशन भी ऐसे ही। तो अगर हम लॉन्गिट्यूडनल वेव की बात करें तो बेटा वेव भी यूं ही प्रोपोगेट करेगी और पार्टिकल का ऑसिलेशन भी इसी डायरेक्शन में होगा, ठीक है। पार्टिकल ऐसे ऑसिलेट नहीं करेंगे। कहने का मतलब अभी तक आप देख रहे थे कि वेव एक्स में चलती थी और पार्टिकल वाई में ऑसिलेट करता था, याद है? ट्रांसवर्स से जो हम लोग वेव की इक्वेशन पढ़ते थे, हम लोग क्या पढ़ते थे? Y is equals to A sine k x minus omega t. तो बेटा y क्या होता था इसके अंदर बताओ? डिस्प्लेसमेंट ऑफ पार्टिकल। और वेव ये कहां जा रही है, ये वेव कहां ट्रेवल कर रही है? K x minus omega T, दोनों का साइन अलग है। कहां ट्रेवल कर रही है वेव, कहां ट्रेवल कर रही? पॉजिटिव एक्स में, है ना। तो वेव चलती थी एक्स डायरेक्शन में, पार्टिकल ऑसिलेट करता था वाई डायरेक्शन में। बट लॉन्गिट्यूडनल में ऐसा नहीं होगा। लॉन्गिट्यूडनल में वेव भी चलेगी एक्स में और पार्टिकल भी ऑसिलेट करेगा एक्स डायरेक्शन में। तो जिस तरह से ट्रांसवर्स वेव में हम पार्टिकल के डिस्प्लेसमेंट को वाई से रिप्रेजेंट करते थे, लॉन्गिट्यूडनल वेव में हम पार्टिकल के डिस्प्लेसमेंट को एस वेरिएबल से रिप्रेजेंट करेंगे, ठीक है। सारी किताबों में एस लिखा होता है तो मैंने भी एस ले लिया। हो सकता है एग्जाम में एक्स लिख के आ जाए, जेड लिख, कुछ भी लिखा हो सकता है। बेसिकली जिस डायरेक्शन में वेव प्रोपोगेट करेगी उसी डायरेक्शन में पार्टिकल ऑसिलेट करेगा। तो ये लॉन्गिट्यूडनल वेव की कहानी थी और ये ट्रांसवर्स वेव की आपने लास्ट टर्न पे पूरा पढ़ा है ना। तो साउंड कैसी वेव है बेटा? लॉन्गिट्यूडनल वेव है। तो जरा मैं इसके डिस्प्लेसमेंट की इक्वेशन लिख रहा हूं, थोड़ा आप अनकंफर्टेबल होगे पर धीमे धीमे समझ में आ जाएगा। मैं इसके डिस्प्लेसमेंट का ग्राफ बनाता हूं, देखो जरा, बड़ा अजीब लगेगा देखने में। एक्स, यहां पे एस ले लेता हूं, एस, और यहां क्या है? एक्स है, ठीक है। अब इसका ग्राफ देखो, बड़ा अजीब सा ग्राफ बनेगा and you will be very shocked. और इसका ग्राफ बनाते हैं, इसका ग्राफ बनेगा। अब ये कैसा ग्राफ है? डिस्प्लेसमेंट भी एक्स में हो रही है, वेव भी एक्स में जा रही है। अच्छा ध्यान से देखो, इसका मतलब समझते हैं। ये पार्टिकल का डिस्प्लेसमेंट है। एस क्या रिप्रेजेंट कर रहा? एस रिप्रेजेंट कर रहा पार्टिकल डिस्प्लेसमेंट।
पार्टिकल्स डिस्प्लेसमेंट। देखो जब S आपका पॉजिटिव दिखा रहा हूं मैं ऊपर की तरफ, जब S को मैं ऊपर की तरफ दिखा रहा हूं, मैंने ग्राफ कैसा बनाया है, साइनोसोडल। जब मैं डिस्प्लेसमेंट को पॉजिटिव दिखा रहा हूं अप, तो अप का मतलब है पार्टिकल फॉरवर्ड जा रहा है। इसको समझ लो अच्छे से। अप जब मैं डिस्प्लेसमेंट पॉजिटिव दिखाऊं तो इसका मतलब ये थोड़ी ना कि डिस्प्लेसमेंट वाई डायरेक्शन में। क्या डिस्प्लेसमेंट वाई में हो सकता है? बताओ, क्या डिस्प्लेसमेंट वाई में हो सकता है? बीटीएस कहां से आ गया इसमें? क्या डिस्प्लेसमेंट वाई में हो सकता है यहां पे? क्या लगता है? मुझे तो नहीं लगता डिस्प्लेसमेंट वाई में होगा। अगर वेव ये एक्स में चल रही है, मान लेते हैं वेव प्रोपोगेशन किसमें है, एक्स डायरेक्शन में, तो पार्टिकल का डिस्प्लेसमेंट भी किस डायरेक्शन में होगा, एक्स में ही होगा, है ना। तो जब हम ऊपर दिखा रहे हैं ना, तो देखने में लगता है ऊपर मतलब पॉजिटिव वाई, है ना, राइट। देखने में हमें लगता है ऊपर मतलब पॉजिटिव वाई, पर यहां पॉजिटिव वाई नहीं है। देखने में लगता है ऊपर मतलब पॉजिटिव वाई, पर यह पॉजिटिव वाई नहीं है। जब मैं ऊपर दिखा रहा हूं डिस्प्लेसमेंट, ऊपर की तरफ पॉजिटिव, अप जो डिस्प्लेसमेंट है वो क्या है, फॉरवर्ड डिस्प्लेसमेंट है। जो फॉरवर्ड है उसको अप से रिप्रेजेंट किया, और जो नीचे की तरफ है बेटा डाउन नेगेटिव डायरेक्शन में, तो डाउन का मतलब क्या हो जाएगा यहां पे, सभी लोग समझ गए, बैकवर्ड है। तो आपको देखने में ये लग रहा है कि पार्टिकल ऊपर गया नीचे गया, नहीं, हमारा कन्वेंशन बदल गया। हम ऊपर ले जा रहे हैं का मतलब फॉरवर्ड डायरेक्शन को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, और नीचे ले जा रहे हैं का मतलब नेगेटिव डायरेक्शन यानी बैकवर्ड डायरेक्शन को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। इक्वेशन बेटा एकदम सिंपल लिखेंगे, S is equals to A sine k x minus omega t. अब कहोगे सर इक्वेशन में कोई चेंज नहीं, क्या ही चेंज आएगा बेटा? डिस्प्लेसमेंट यहां भी कैसा है, हार्मोनिक है, है ना। बस इसमें यह फर्क है कि एस भी किस डायरेक्शन में है। एस क्या है, पहली बात डिस्प्लेसमेंट ऑफ पार्टिकल। एस किस डायरेक्शन में है, एक्स डायरेक्शन में है, है ना। और वेव भी कहां ट्रेवल कर रही है, एक्स डायरेक्शन में, है ना। क्लियर है सभी को? तो इक्वेशन क्या बन गई बेटा, डिस्प्लेसमेंट इक्वेशन क्या बन गई, S is equals to A sine k x minus omega t. और इसमें यह याद रखना है कि एस वाई एक्सिस पे नहीं है, एस किस में है, एक्स एक्सिस में है। जो डिस्प्लेसमेंट है वो भी किस एक्सिस में है, एक्स एक्सिस में है, साउंड वेव के लिए। एस क्या है, डिस्प्लेसमेंट ऑफ पार्टिकल किधर, x direction, A sine k x minus omega t. ये समझ में आया। पर यार एक बात बताओ, एक बात बताओ, ये डिस्प्लेसमेंट इक्वेशन तो लिख दी मैंने, साउंड वेव में प्रेशर भी वेरी कर रहा है और डेंसिटी भी वेरी कर रही है, तो प्रेशर की इक्वेशन भी होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए? है? साउंड वेव के अंदर क्या क्या वेरी कर रहा है? प्रेशर भी वेरी कर रहा है और डेंसिटी भी वेरी कर रही है। तो प्रेशर की इक्वेशन बताओ कि प्रेशर कैसे वेरी कर रहा है, डेंसिटी कैसे वेरी कर रहा है, है ना। जिस टाइम डिस्प्लेसमेंट मैक्सिमम है, जिस टाइम डिस्प्लेसमेंट मैक्सिमम है तब प्रेशर का क्या हाल है। जिस टाइम डिस्प्लेसमेंट मिनिमम है, यहां पे पार्टिकल मीन पोजीशन पे, ये गया वापस मीन पे, तब प्रेशर का क्या हाल है। तो प्रेशर वेरिएशन समझते हैं, ये क्लियर हो गया। S is equals to A sine k x minus omega t, A sine k x minus omega t. अब प्रेशर वेरिएशन समझते हैं, डिस्प्लेसमेंट वेव इक्वेशन, तो ये तो मैंने लिखी दी है, ठीक है, तो इसको हम लोग हटा लेंगे। डिस्प्लेसमेंट वेव इक्वेशन है ना, पहले हम लोग किसकी लिख रहे हैं, डिस्प्लेसमेंट वेव इक्वेशन, इसको नीचे बना ही लेता हूं, ठीक है। इसके बाद हम लोग प्रेशर वेव की इक्वेशन भी समझेंगे। पहले डिस्प्लेसमेंट की समझी हमने, डिस्प्लेसमेंट वेव इक्वेशन, डिस्प्लेसमेंट ये x, क्लियर है सभी को। जब ऊपर गए, अप का मतलब क्या है, फॉरवर्ड, अब याद हो गया होगा सबको, अप का मतलब फॉरवर्ड, और डाउन का मतलब क्या है बेटा, डाउन का मतलब क्या है, डाउन का मतलब है backward. Clear? S represent displacement of particle along x direction. Wave भी किसमें जा रही है, एक्स में। अब जरा ये देखो प्रेशर वेव इक्वेशन, इसको समझते हैं, ठीक है बेटा। ऑर्डिनरी प्रेशर क्या है हमारे अराउंड, एटमॉस्फेरिक प्रेशर है। अगर मैं ऑर्डिनरी प्रेशर की बात करूं, if I talk about ordinary pressure, यहां लिख लेता हूं। अगर मैं ऑर्डिनरी प्रेशर की बात करूं, ये लिखते हैं, अगर मैं ऑर्डिनरी प्रेशर की बात करूं, है ना, नॉर्मल प्रेशर की बात करूं, तो ऑर्डिनरी प्रेशर हम सबके अराउंड कितना होता है बेटा, ऑर्डिनरी प्रेशर कितना होता है, वन एटीएम होता है, या उसको आप टेन की पावर फाइव पास्कल भी कह सकते हो, टेन की पावर फाइव पास्कल, है ना, इतना ही होता है। जब साउंड वेव ट्रेवल करती है और जहां पे कंप्रेशन होता है वहां पे प्रेशर मैक्सिमम होता है, है ना, तो कितना बढ़ता है प्रेशर बेटा, यहां से बीस पास्कल बढ़ सकता है। कितना, बीस पास्कल, है ना। जो डेल्टा पी है, चेंज इन प्रेशर की बात करनी है हमें, जो डेल्टा पी है बेटा वो मैक्सिमम कितना हो सकता है, मैक्सिमम हो सकता है बीस पास्कल। तो एक्चुअल में हम प्रेशर की बात नहीं करेंगे, हम डेल्टा पी की बात करेंगे कि प्रेशर का चेंज कितना हो रहा है। हमारे अगल बगल प्रेशर कितना है, जनरली कॉमनली प्रेशर कितना है, वन एटीएम। अब आप बहुत ऊपर रह रहे हो तो प्रेशर कम हो जाएगा। जनरली अगर आप, अ, सी लेवल पे हो तो कितना होगा, वन एटीएम, टेन की पावर फाइव पास्कल। जहां पे कंप्रेशन बनता है ना वहां प्रेशर हो जाता है टेन की power five pascal plus twenty pascal. और जहां पे रेयरफैक्शन होता है वहां पे टेन की पावर फाइव पास्कल माइनस ट्वेंटी पास्कल। तो अपन प्रेशर की बात नहीं करेंगे, अपन किसकी बात करेंगे, डेल्टा पी की।
प्रेशर चेंज की बात करेंगे कि प्रेशर कितना चेंज हो रहा। आओ सबसे पहले हम लोग देख रहे हैं कंप्रेशन का रीजन। आओ पहले देखते हैं कंप्रेशन का रीजन, ठीक है। तो ये बाउंड्री है कंप्रेशन के रीजन की। यहां पे बेटा डेल्टा पी कितना है, जीरो, यानी प्रेशर कितना है टेन की power five pascal, change in pressure zero, ordinary pressure. यहां पे भी बेटा इस बाउंड्री पे भी डेल्टा पी कितना है, जीरो है। थोड़ा अंदर आए बेटा, मॉलिक्यूल्स पास हुए, प्रेशर बढ़ गया। यहां पे हमने देखा प्रेशर कितना है, यहां डेल्टा पी मुझे दिखा प्लस टेन के आसपास, ठीक है। प्रेशर बढ़ता जाएगा भाई जैसे जैसे आप अंदर घुसते जाओगे। इस जगह पे मैंने देखा, इस जगह पे डेल्टा पी कितना है, प्लस टेन पास्कल। इसी तरह से मैं यहां पे आया, इस तरफ भी, इस तरफ भी मैंने देखा डेल्टा पी कितना है, इस तरफ भी प्लस टेन पास्कल। जैसे जैसे अपन अंदर घुसते जा रहे हैं प्रेशर बढ़ता जा रहा है। डेल्टा पी बेटा एक्चुअल प्रेशर इस जगह पे क्या है, टेन की पावर फाइव प्लस टेन, है ना, अपन चेंज इन प्रेशर। और जैसे ही अपन एकदम इसके बीच में आए मैक्सिमम प्रेशर, तो यहां पे बेटा मुझे डेल्टा पी दिख रहा है प्लस ट्वेंटी पास्कल के आसपास। जब एकदम बीच में आ गए तो प्लस ट्वेंटी, ये क्या हो गया बेटा, मैक्सिमम प्रेशर हो गया यहां पे, है ना। कंप्रेशन के एकदम बीच में पहुंच गए, मैक्सिमम प्रेशर। और कंप्रेशन से दूर जा रहे हैं तो प्रेशर गिरता जा रहा, बीस से दस, फिर पांच और फिर जीरो हो गया। इसी तरह से रेयरफैक्शन की बात करते हैं। इस तरह से हम रेयरफैक्शन की बात करें, सभी लोग बता देंगे मेरे ख्याल से, सभी लोग बता देंगे। रेयरफैक्शन की और बात करते हैं बेटा। यहां पे डेल्टा पी क्या होगा, बाउंड्री पे तो जीरो ही होगा, यहां पे भी बाउंड्री पे जीरो। अब की बार क्या हुआ है, अब की बार मॉलिक्यूल्स दूर जा रहे हैं तो प्रेशर फॉल करेगा कि राइज करेगा, फॉल, है ना। रेयरफैक्शन में क्या होता है, प्रेशर कम हो जाता है। सो यहां पे डेल्टा पी जीरो, कोई चेंज इन प्रेशर नहीं। थोड़ा अंदर घुसे बेटा, यहां आके मैंने डेल्टा पी देखा minus ten pascal. Minus ten मतलब प्रेशर यहां पे माइनस टेन है, नहीं, प्रेशर है टेन की पावर फाइव माइनस टेन। इस तरह से मैं इस तरफ भी आया, मैंने यहां पे प्रेशर पूछा, यहां पे भी इन्होंने बोला कितना है, माइनस टेन पास्कल। क्या change in pressure, delta P, pressure कितना गिर गया, माइनस टेन गिर गया। इस तरह से मैं एकदम सेंटर में आ गया, यहां सबसे कम प्रेशर होगा तो यहां डेल्टा पी कितना हो गया, माइनस ट्वेंटी हो गया। बोलो बात समझ में आई, बोलो बात समझ में आई। तो कंप्रेशन में क्या है, अंदर आते वक्त प्रेशर बढ़ रहा है, और रेयरफैक्शन में क्या है, अंदर आते वक्त प्रेशर घट रहा है। हम प्रेशर की बात नहीं करते, हम किसकी बात करते हैं, वेरिएशन इन प्रेशर की। हम डेल्टा पी की बात करते हैं, है ना। हम किस पे कंसंट्रेट करते हैं, डेल्टा पी को देखते हैं हम कि डेल्टा पी के क्या हाल है। सभी को दिख रहा है डेल्टा पी वेरी कर रहा है, है ना, डेल्टा पी चेंज हो रहा है। जहां पे कंप्रेशन है वहां डेल्टा पी बढ़ता जाता है, बढ़ता जाता है, बढ़ता जाता है, सेंटर पे बहुत ज्यादा। जहां पे रेयरफैक्शन है घटता जाता है, घटता जाता है, घटता जाता है, सेंटर पे बहुत कम हो जाता है। तो बेटा डेल्टा पी जो है वो वेरी करता है, और कैसे वेरीज करता है, हार्मोनिकली।
मतलब एसएचएम की तरह वेरी करता है डेल्टा पी, ऐसे नहीं कि अचानक से बढ़ गया अचानक से कम, हार्मोनिकली। मतलब अगर मैं डेल्टा पी का भी ग्राफ देखूँ तो कुछ इस तरह का ही ग्राफ दिखेगा, एग्जैक्ट तो मुझे नहीं पता, वो तो बनाना पड़ेगा, कुछ इस टाइप का ग्राफ ही दिखेगा डेल्टा पी का भी, ऐसा हो सकता है एसएचएम जैसा, है ना। ये हो गया आपका कंप्रेशन, जहाँ पे डेल्टा पी पॉजिटिव है, ये rarefaction, delta P negative, compression, rarefaction, ऐसा हो सकता है, है ना। यस, कॉस का ग्राफ भी हो सकता है, साइन का हो सकता है, कॉस का हो सकता है, जो भी है हार्मोनिक वेरिएशन होगा, है ना, ऐसा ग्राफ भी हो सकता है। सो, वो तो आपके डिपेंड करेगा क्या इक्वेशन आप लिख रहे हो। मैंने बोला था ना भाई, वेव की इक्वेशन सिर्फ ये थोड़ी ना है कि A sine k x minus omega t, A cos k x minus omega t भी हो सकती है। तो हो सकता हो साइन के हिसाब से वेरी करे, हो सकता हो कॉस के हिसाब से, हो सकता हो माइनस साइन, हो सकता हो माइनस कॉस। यहाँ पे प्रेशर पॉजिटिव है यानी compression, delta P negative rarefaction, delta P positive compression. Pressure तो हर जगह पॉजिटिव है यार, है तो यहाँ पे भी प्रेशर पॉजिटिव। यहाँ टोटल प्रेशर कितना होगा, 10 की पावर 5 पास्कल माइनस 20 पास्कल, है ना, ओवरऑल नेगेटिव थोड़ी ना, चेंज इन प्रेशर नेगेटिव है। हम किस पे कंसंट्रेट करते हैं, डेल्टा पी। डेल्टा पी क्या है आपका, चेंज इन प्रेशर, ठीक है। अब एक बड़ी बढ़िया लाइन लिखी होती है किताबों में, शायद आपने पढ़ी हो, कि जहाँ पे डिस्प्लेसमेंट का नोड होता है वहाँ पे प्रेशर का एंटी नोड होता है, ऊपर से गया। जहाँ पे डिस्प्लेसमेंट नोड होता है वहाँ प्रेशर एंटी नोड होता है। अभी समझाता हूँ इसको, आओ। डिस्प्लेसमेंट नोड पे प्रेशर एंटी नोड होता है। आओ दिखाएँ क्या बदलाऊं मैं। एक काम करते हैं अपन डिस्प्लेसमेंट वाली इक्वेशन लिखते हैं। डिस्प्लेसमेंट की इक्वेशन क्या थी, S is equals to A sine k x minus omega t, यही थी। आओ ग्राफ बनाते हैं, S versus x का ग्राफ, बहुत मजा आने वाला है। S is equals to A sine k x minus omega t, S versus x का ग्राफ बना देते हैं, ठीक है। चलो ग्राफ बनाते हैं। मैंने ग्राफ बनाया A sine k x minus omega t. तो बेटा टी को जीरो ले लेते हैं और इसका ग्राफ खींच लेते हैं, ठीक है। तो टी जीरो लेते ही साइन के एक्स का ग्राफ हो गया, है ना। टी को जीरो मान के टी जीरो पे अपन ग्राफ बनाते हैं, है ना। अपन ग्राफ कब बनाएँगे, अपन ग्राफ बनाएँगे कहाँ पे, एट टी इक्वल टू जीरो। तो टी जीरो रख दिया, साइन के एक्स का ग्राफ। बेटा साइन एक्स का ग्राफ ओरिजिन से स्टार्ट होता है, सभी को पता है। ऐसा कुछ ग्राफ बना, ठीक है। अच्छा, मैं इसमें कुछ पॉइंट्स ले लूँगा, इसमें कुछ पॉइंट्स लूँगा मैं। एक पॉइंट ये ले लिया मैंने ए, एक पॉइंट ये ले लिया मैंने बी, एक पॉइंट ये ले लिया मैंने सी, एक पॉइंट ये ले लिया मैंने डी, एक पॉइंट ये ले लिया ई, एक पॉइंट ये ले लिया एफ, एक पॉइंट ये ले लिया जी, ठीक है। अब डिफरेंट डिफरेंट पॉइंट्स को एनालाइज करेंगे और अपन डेल्टा पी का ग्राफ ढूंढेंगे। आ जाओ डेल्टा पी का ग्राफ ढूंढते हैं।
अपन ग्राफ बनाने जा रहे हैं डेल्टा पी का, बहुत प्यार से बनेगा, है ना, ध्यान देना, बहुत मजा आएगा इसमें। यहां हो गया एक्स, यहां हो गया डेल्टा पी। चलो आओ ए को देखते हैं, सबसे पहले ए पॉइंट को देखते हैं। ए पॉइंट पे ध्यान देते हैं, आ जाओ। ये ए पॉइंट है। अब ध्यान देना बेटा, मैं इस ग्राफ को थोड़ा सा पीछे बना सकता हूं, ऐसा बनेगा। अगर मैं इसको पीछे एक्सटेंड करूं, है ना, तो कुछ इसी तरह का ग्राफ बनना चाहिए, राइट? यूं ऐसे ही तो उठेगा। अच्छा, ए पॉइंट को देखो बेटा, ए पॉइंट के जस्ट इस तरफ डिस्प्लेसमेंट कैसा है? पॉजिटिव। पॉजिटिव का मतलब फॉरवर्ड। तो ए पॉइंट के जस्ट इस तरफ वाला पार्टिकल इधर भाग रहा होगा, फॉरवर्ड, है ना। ए के राइट वाले पार्टिकल का डिस्प्लेसमेंट कैसा है? पॉजिटिव। पॉजिटिव का मतलब फॉरवर्ड, क्योंकि ये लॉन्गिट्यूडनल वेव है, तो ये किधर भाग रहा होगा? फॉरवर्ड। ए के लेफ्ट साइड वाले पार्टिकल का डिस्प्लेसमेंट देखो कैसा है, नेगेटिव है। ए के लेफ्ट वाले पार्टिकल का डिस्प्लेसमेंट नेगेटिव, नेगेटिव मतलब ए के लेफ्ट वाले का डिस्प्लेसमेंट नेगेटिव मतलब वो बैकवर्ड भाग रहा है। तो बेटा ए पे मॉलिक्यूल्स दूर दूर भाग रहे हैं, मॉलिक्यूल्स दूर दूर जा रहे हैं, तो क्या बनेगा? कंप्रेशन की रेयरफैक्शन, कंप्रेशन की रेयरफैक्शन बताएं, कंप्रेशन की रेयरफैक्शन। भाई अगर ए के इस तरफ डिस्प्लेसमेंट पॉजिटिव यानी मॉलिक्यूल फॉरवर्ड जा रहे हैं और इस तरफ डिस्प्लेसमेंट नेगेटिव यानी बैकवर्ड जा रहे हैं, तो बेटा ये तो खींचेगा, तो यहां पे क्या बन के आएगा बेटा? कंप्रेशन की रेयरफैक्शन, खींचेगा, मॉलिक्यूल्स दूर हो जाएंगे, तो मेरे ख्याल से तो क्या बनेगा? रेयरफैक्शन। और बेटा अगर रेयरफैक्शन बनेगा तो यहां पे डेल्टा पी कैसा होगा? यहां पे डेल्टा पी मिनिमम होगा, है ना। यहां तो डेल्टा पी नेगेटिव होगा, बल्कि अगर देखा जाए मिनिमम क्या, यहां तो नेगेटिव माइनस ट्वेंटी वाली वैल्यू लेगा, है ना। तो ए पे बेटा अब देखो ध्यान से, जादू होने वाला है। ए पे डेल्टा पी कैसा होगा? ए पे डेल्टा पी कैसा होगा? मिनिमम, रेयरफैक्शन, तो नेगेटिव। एक यहां बनाया मैंने। ए पे प्रेशर कैसा है delta P versus X graph में? नेगेटिव। चलो ए की बात हो गई, बात करते हैं बी की। बी में बहुत मजा नहीं आता, फिर भी बी के इस तरफ भी डिस्प्लेसमेंट पॉजिटिव, इस तरफ भी डिस्प्लेसमेंट पॉजिटिव, दोनों तरफ डिस्प्लेसमेंट पॉजिटिव। तो अगर मैं बी की बात करूं तो बी के राइट वाले बंदे का डिस्प्लेसमेंट पॉजिटिव, पॉजिटिव मतलब फॉरवर्ड, और लेफ्ट वाले बंदे का डिस्प्लेसमेंट भी पॉजिटिव, है ना, ये भी पॉजिटिव, ये भी बी के इस तरफ वाला भी पॉजिटिव डायरेक्शन, बी के इस तरफ वाला भी पॉजिटिव। तो ना ही बी को कोई दबा रहा है, ना ही बी को कोई खोल रहा है। आगे वाला एक सेंटीमीटर बढ़ा, बी भी एक सेंटीमीटर बढ़ा, पीछे वाला भी एक सेंटीमीटर। तो ना ही बी दब रहा है, ना ही बी खिंच रहा है। तो बेटा यहां पे ना कंप्रेशन ना रेयरफैक्शन, यहां पे डेल्टा पी कितना हो गया? जीरो। यहां प्रेशर का कोई वेरिएशन नहीं होगा, है ना। ना ही बी को दबाया जा रहा है कि प्रेशर बढ़े, ना ही बी को खींचा जा रहा है। यानी बी को अगर हम देखें, बी पॉइंट पे बेटा, बी पॉइंट पे डेल्टा पी की वैल्यू कितनी होगी?
जीरो हो गई। आओ सी पॉइंट को एनालाइज करते हैं बेटा। सी के लेफ्ट वाला पार्टिकल का डिस्प्लेसमेंट पॉजिटिव और राइट वाले का नेगेटिव। आओ सी को बनाते हैं, ये रहा सी। हाँ, सी के राइट वाला नेगेटिव, राइट वाला नेगेटिव यानी बैकवर्ड, और सी के लेफ्ट वाला पॉजिटिव यानी फॉरवर्ड। बेटा ये क्या बन रहा है, सभी लोग को समझ में आ गया, दबाया जा रहा है। क्या बन गया बेटा यहां पे, कंप्रेशन बन गया। और बेटा कंप्रेशन बन गया तो यहां पे डेल्टा पी कैसा हो जाएगा, मैक्सिमम, और कैसा हो जाएगा, पॉजिटिव। यानी अगर हम सी की बात करें बेटा तो सी पे डेल्टा पी पॉजिटिव मैक्सिमम, जी पॉजिटिव मैक्सिमम। फिर बेटा डी पे आ जाओ, अब तो चलती रहेगी कहानी। डी पे इधर भी नेगेटिव इधर भी नेगेटिव, है ना, तो डी को दोनों तरफ से नेगेटिव, इसका मतलब क्या हुआ, दोनों तरफ से नेगेटिव का मतलब क्या हुआ, डी के इस तरफ वाला पार्टिकल भी पीछे जा रहा और डी के उस तरफ वाला पार्टिकल भी पीछे जा रहा, तो डी को ना दबाया जा रहा ना खोला जा रहा। ये एक सेंटीमीटर बढ़ा, डी भी एक सेंटीमीटर, पीछे से भी एक सेंटीमीटर, तो यहां पे डेल्टा पी फिर कितना हो गया, जीरो हो गया। तो डी को अगर मैं देखूं, है ना, फिर अगर ई की बात करें बेटा हम लोग, ई के इस तरफ डिस्प्लेसमेंट पॉजिटिव, इस तरफ डिस्प्लेसमेंट नेगेटिव। पॉजिटिव मतलब फॉरवर्ड, नेगेटिव मतलब बैकवर्ड। ई पे मॉलिक्यूल्स दूर जा रहे हैं, दूर जा रहे हैं मतलब रेयरफैक्शन, डेल्टा पी नेगेटिव, है ना, है ना। फिर अपन एफ की बात करें तो एफ पे पॉजिटिव पॉजिटिव यानी डेल्टा पी क्या हो गया, जीरो। फिर अपन जी की बात करें, थोड़ा सा ऐसे बढ़ा लेते हैं, जी की बात करें, इस तरफ डिस्प्लेसमेंट नेगेटिव, इस तरफ पॉजिटिव, तो इस तरफ पॉजिटिव है फॉरवर्ड, इस तरफ नेगेटिव है बैकवर्ड, भाई दबाया जा रहा है कंप्रेशन, प्रेशर कैसा होगा, मैक्सिमम। आओ बेटा सबको जोड़ते हैं। ये किसका ग्राफ है? मुझे साइन का ग्राफ तो लग नहीं रहा, आप ही बता दो ये किसका ग्राफ है मुझे आप। और ये क्या होगा बेटा, डेल्टा पी मैक्सिमम 20 पास्कल, डेल्टा पी मिनिमम 20 पास्कल। बेटा ये किसका ग्राफ लग रहा है? क्या ये आपको साइन का ग्राफ लग रहा है? नहीं, मुझे तो साइन का नहीं लग रहा है। ये किसका ग्राफ लग रहा है बेटा आपको? कॉस का। कॉस का नहीं है ये, माइनस कॉस का ग्राफ है, है ना, ओरिजिन के नीचे से स्टार्ट हुआ है, माइनस कॉस का ग्राफ है, कॉस का नहीं है, कॉस का ओरिजिन के ऊपर से होता है, माइनस कॉस का है, है ना, माइनस कॉस का ग्राफ। अच्छा एक तो चलो इसका इक्वेशन तो अपन लिख लेंगे, माइनस कॉस का ग्राफ, इसकी इक्वेशन ये बन जाएगी, delta P is equals to delta P naught, है ना, माइनस कॉस का ग्राफ, तो यही लिख लेते हैं, क्या लिखेंगे, delta P is equals to minus delta P naught cos K x minus omega T. लो प्रेशर इक्वेशन तैयार हो गई यार। साउंड में यही चीज सबसे ज्यादा कंफ्यूजिंग होती है, इसके बाद तो हलवा है आज का लेक्चर, बस यही थोड़ा सा कॉन्सेप्चुअल एक पार्ट था। तो आपको प्रेशर इक्वेशन भी मिल गई। क्या साउंड वेव में प्रेशर वेरी करता है? यस। अब एक चीज बताओ, अब एक चीज बताओ, ये पॉइंट नोड है ना, मतलब नोड कह सकते हो, इसका डिस्प्लेसमेंट क्या है? जीरो। जब डिस्प्लेसमेंट का नोड बन रहा है तब प्रेशर का एंटी नोड बन रहा है। जहां पे डिस्प्लेसमेंट जीरो है वहां पे प्रेशर मैक्सिमम है, नेगेटिव डायरेक्शन मैक्सिमम, मतलब मैक्सिमम वैल्यू ले रहा है, एंटी नोड। जहां पे डिस्प्लेसमेंट मैक्सिमम होता है वहां पे प्रेशर जीरो हो जाता है, प्रेशर का एंटी नोड, सॉरी प्रेशर का नोड। जहां पे डिस्प्लेसमेंट जीरो इसका नोड, वहां प्रेशर मैक्सिमम, प्रेशर का एंटी नोड। यानी जहां बनता है डिस्प्लेसमेंट नोड वहां बनता है प्रेशर एंटी नोड। बोल क्लियर हुआ कॉन्सेप्ट? दोनों उल्टा उल्टा खेल रहे हैं। जब ये जीरो होते हैं तब ये मैक्सिमम, जब ये मैक्सिमम होते हैं तो ये जीरो, जब ये जीरो हुए तो ये मैक्सिमम, जब ये मैक्सिमम हुए तो ये जीरो। मतलब अपन कह सकते हैं कि displacement node is a pressure anti node and displacement anti node is a pressure node. Clear? बहुत बढ़िया, वेरी गुड। सो हम ये चीज बोल सकते हैं, नेक्स्ट पेज में लिखेंगे, वेरी इंपॉर्टेंट, याद रखेंगे बेटा आप, साउंड वेव के अंदर, साउंड वेव के अंदर आप याद रखेंगे कि जहां आपको डिस्प्लेसमेंट का नोड मिलेगा वो क्या होगा, प्रेशर का एंटी नोड होगा, यानी वहां प्रेशर मैक्सिमम होगा, है ना। वहां पे डेल्टा पी कैसा होगा, मैक्सिमम, प्रेशर चेंज कैसा होगा, मैक्सिमम। और दूसरी भी चीज, जहां पे डिस्प्लेसमेंट का एंटी नोड होगा, जहां पे मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट होगा, वहां पे प्रेशर का नोड होगा। नोड मतलब डेल्टा पी मिनिमम मत लिखना, डेल्टा पी जीरो है ना, मिनिमम से कंफ्यूजन हो जाएगा। डेल्टा पी कितना हो जाएगा, जीरो। क्लियर है सबको? यहां से ये चीज दिख गई है। जहां पे displacement maximum delta P zero, जहां पे displacement zero delta P maximum, displacement maximum delta P zero. Displacement node is a pressure anti node, displacement anti node is a pressure. सबको नोड एंटी नोड तो पता है, कल के लेक्चर में आए होंगे आप मेरे ख्याल से। नोड होता है जीरो डिस्प्लेसमेंट, एंटी नोड होता है मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट। चलो यहां तक समझ में आया। अब जरा इक्वेशन लिखते हैं बेटा। अगर अपन डिस्प्लेसमेंट इक्वेशन लिखें तो वो तो अपनी रेडी है, अगर अपन डिस्प्लेसमेंट इक्वेशन लिखें तो वो तो अपनी रेडी थी। डिस्प्लेसमेंट इक्वेशन क्या थी? S is equals to A sine K X minus omega T. चलो ठीक है, अगर अपन प्रेशर इक्वेशन लिखें, बेसिकली प्रेशर इक्वेशन नहीं लिखते हम, हम डेल्टा पी की इक्वेशन लिखते हैं, प्रेशर चेंज की इक्वेशन, ठीक है। तो लिख लेते हैं प्रेशर चेंज।
तो अगर हम प्रेशर चेंज की इक्वेशन लिखें तो क्या लिखेंगे बेटा? अभी आपने देखा delta P is equals to minus delta P naught cos K X minus omega T. अब मैं आपसे पूछूं इन दोनों में कितना फेज डिफरेंस है, जितना पढ़ाया वेव सब लग जाएगा, एसएचएम वेव की सारी आज लॉजिक लगेगी। इन दोनों में क्या फेज डिफरेंस है, कैसे निकालोगे फेज डिफरेंस? सिखाया था आपको कि दोनों या तो साइन में हो या तो दोनों कॉस में हो, तभी फेज डिफरेंस दिखेगा। ये वाला तो साइन में है, ये वाला यार माइनस कॉस में है। तो मैंने आपको दो रूल सिखाए थे, अगर आपको याद हो, नहीं याद है तो एक बार फिर से उसको जल्दी से यहां लिख लेते हैं। मैंने आपको दो नियम सिखाए थे, एक था कि कॉस थीटा को क्या लिख सकते हैं आप, sine theta plus pi by two, और माइनस कॉस थीटा को क्या लिख सकते हैं आप, sine theta minus pi by two है। तो ये देखो ये क्या है, माइनस कॉस थीटा है, माइनस कॉस थीटा है। तो इसको हम क्या लिख सकते हैं बेटा, delta P minus cos theta की जगह चेंज करेंगे, delta P naught minus cos theta की जगह sine theta minus pi by two. यानी हमें यह भी समझ में आता है कि डिस्प्लेसमेंट और प्रेशर इक्वेशन में पाई बाय टू का फेज डिफरेंस, और भाई इसी वजह से डिस्प्लेसमेंट नोड पे प्रेशर एंटी नोड बनता है, पाई बाय टू लैग कर रहा है। तो हमें यह भी समझ में आता है कि delta phi is equals to pi by two between, between displacement wave and pressure wave, displacement wave and pressure wave, ये भी क्लियर हो गया। चौथी बात आती है बेटा, सबको ये तो पता है मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट कितना होता है, ए। अब बात आई कि डेल्टा पी नॉट कितना होता है, तो सबने बोला 20 पास्कल। हमने कहा यार 20 तो एक कॉमन वैल्यू मैंने बता दी थी, एक एवरेज वैल्यू बताई थी। भाई ये तो डिपेंड करेगा, 20 मैंने वैल्यू एयर की बता दी, अभी साउंड वेव वाटर में हो सकती है, है? एल्यूमिनियम के रॉड के अंदर हो सकती है, वुड के अंदर हो सकती है, केरोसिन ऑयल, साउंड वेव कहीं भी हो सकती है, हम्म, वैक्यूम को छोड़ के किसी भी मीडियम में। तो एयर के लिए तो आपने डेल्टा पी नॉट फिक्स कर दिया भाई कि चलो 20 पास्कल के आसपास सर ने बता दिया होता होगा, बट इसका फॉर्मूला क्या है डेल्टा पी नॉट का? तो बेटा चौथी पॉइंट को ले लेते हैं, डेल्टा पी नॉट का फॉर्मूला। सो बेटा डेल्टा पी नॉट है ना, प्रेशर का जो एम्पलीट्यूड है, प्रेशर चेंज का, that is bulk modulus into K into A. Beta stands for bulk modulus, K stands for wave number and A stands for displacement amplitude. Clear है? यहां पे बता देता हूं मैं अलग-अलग, अ, वेरिएबल्स किसके लिए हैं। बीटा है आपका बल्क मॉडुलस, हर कोई जानता है बल्क मॉडुलस क्या होता है, modulus of elasticity, delta P upon minus delta V by V, याद होगा। के क्या है बेटा? के आपका वेव नंबर है। पिछले लेक्चर के बारे, बा-, पिछले लेक्चर में इसकी काफी बात हुई थी, टू पाई बाय लैम्डा होता है। और ए बेटा आपका डिस्प्लेसमेंट एम, ए क्या है? Displacement amplitude. इसके बाद तुमको प्रेशर वेव की कहीं जरूरत नहीं पड़नी, ये भी सुन लो। एग्जाम में यहीं तक सवाल आ सकता है। एक क्या बनेगा, ये बन सकता है कि डिस्प्लेसमेंट नोड पे प्रेशर का एंटी नोड होता है कि नहीं। जहां पे डिस्प्लेसमेंट जीरो है वहां पे प्रेशर चेंज क्या होगा, मैक्सिमम। जहां पे डिस्प्लेसमेंट मैक्सिमम है वहां प्रेशर चेंज क्या होगा, जीरो। दूसरा ये बन सकता है कि डिस्प्लेसमेंट वेव और प्रेशर वेव में क्या फेज डिफरेंस है। और बहुत अच्छा सवाल आएगा तो ये आपसे पूछ सकता है, अभी तक पूछा नहीं है कि प्रेशर वेव का मैग्नीट्यूड क्या होता है, एम्पलीट्यूड क्या होता है, बीटा के ए। क्लियर है एकदम? चलो क्लियर है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आ गई डेंसिटी वेव इक्वेशन। अब ये क्या है भाई, साउंड में प्रेशर भी वेरी करता है, डेंसिटी भी वेरी करती है, पर ये आसान है। अगर आप ध्यान से देखो तो कंप्रेशन में क्या होता है बेटा, कंप्रेशन में क्या होता है, प्रेशर भी मैक्सिमम होता है एंड डेंसिटी भी मैक्सिमम होती है ना। Rho stands for density, density के लिए मैंने रो यूज किया, डेंसिटी भी मैक्सिमम होती है, राइट। और बेटा रेयरफैक्शन में क्या होता है, रेयरफैक्शन में प्रेशर भी मिनिमम होता है और डेंसिटी भी मिनिमम होती है। यानी डेंसिटी प्रेशर तो एक ही फेज में है, जहां प्रेशर का मैक्सिमा वहां डेंसिटी का मैक्सिमा, जहां प्रेशर का मिनिमा रेयरफैक्शन में वहां डेंसिटी का मिनिमा, तो ये तो सेम फेज में है। तो अपन ये कह सकते हैं कि density wave and pressure wave are in same phase, दोनों का फेज सेम है बेटा, दोनों का फेज सेम है तो दोनों की इक्वेशन भी सिमिलर होगी, है ना, फेज तो सेम हो गया। सो डेल्टा रो नॉट, ये क्या हो गया, चेंज इन डेंसिटी, जैसे प्रेशर में चेंज था वैसे ही डेल्टा रो नॉट बेटा, जहां पे कंप्रेशन होगा वहां पे डेल्टा रो नॉट मैक्सिमम, जहां पे रेयरफैक्शन वहां पे delta rho naught minimum, change in density, है ना। Delta rho naught is equals to, यहां से डेल्टा रो नॉट नहीं है, डेल्टा रो लिखना पड़ेगा ना, जैसे delta P, delta rho is equals to delta rho naught, है ना, sine k x minus omega t minus pi by two. देखो यही प्रेशर की इक्वेशन थी, ध्यान से, delta P delta P naught sine k x minus omega t minus pi by two, sine k x minus omega t minus pi by two. Clear है? तो ये आपकी हो गई डेंसिटी वेव इक्वेशन। ये आज तक कभी नहीं पूछा गया है, फिर भी इसको आप समझ सकते हैं। क्लियर है? तो प्रेशर और डेंसिटी में दिक्कत तो है नहीं, जो प्रेशर की इक्वेशन थी delta P is equal delta P naught sine k x minus omega t minus pi by two, वही डेंसिटी की है, delta rho naught sine k x minus omega t minus pi by two. अब बेटा इसमें जो ये एम्पलीट्यूड है delta rho naught, maximum change, maximum change in density, maximum change in density बेटा ये कितना होता है, ये होता है rho into K into A. Rho stands for the density of the medium, K stands for wave number and A stands for displacement amplitude. Clear है आपको यहां तक? आगे बढ़ा जाए तो ये पार्ट आपका खत्म हुआ, थोड़ा सा जो कॉन्सेप्चुअल था, अब अपन आगे बढ़ते हैं। क्लियर है यहां तक? क्लियर है? आगे बढ़े हम लोग। इस पार्ट से एक सवाल आने के चांसेस ज्यादा नहीं। अब अपन आगे बढ़ेंगे, वहां से इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आने स्टार्ट होंगे, तो जो चाहे वो वहां पे बता सकता है, जैसे कल की क्लास में बताया था। खैर ऐसा नहीं लेक्चर स्टार्ट, ये समझना पड़ेगा साउंड वेव के लिए, वरना एक दो बड़े अच्छे सवाल आए बीच में फंस जाओगे अचानक से, है ना, कॉन्सेप्ट वहीं काम आते हैं। चले चलो, अगर साउंड वेव की इक्वेशन में कॉस आए तो लंदनी मथान, तो बेटा आप इंटेलिजेंट हो, वहां कॉस आएगा तो यहां कॉस में आप पाई बाई टू पीछे चले जाना, इतने तो आप इंटेलिजेंट हो ना। अगर उसकी कॉस की वेव होगी तो इसकी साइन की होगी, मतलब इसकी कॉस में minus pi by two. Phase difference बेटा समझो, अगर साउंड की वेव में कॉस है कोई दिक्कत नहीं है, डिस्प्लेसमेंट की वेव में क्या कंफ्यूज कर, डिस्प्लेसमेंट की इक्वेशन में कॉस है तो प्रेशर की इक्वेशन में भी कॉस रखो, लास्ट में माइनस पाई बाई कर दो, पाई बाई टू कर दो, फेज डिफरेंस करना है। चलो next, speed of sound wave. बेटा लॉन्गिट्यूडनल वेव की स्पीड की बात करते हैं पहले तो। तो लॉन्गिट्यूडनल वेव की स्पीड क्या होती है? स्पीड ऑफ लॉन्गिट्यूडनल वेव, तो लॉन्गिट्यूडनल वेव की स्पीड बेटा क्या होती है? V is equals to under root E बटे rho. E stands for coefficient of elasticity, ठीक है, and rho stands for density, ठीक है। ये होती है वेलोसिटी ऑफ लॉन्गिट्यूडनल वेव। अगर अपन बात करें तो वेलोसिटी ऑफ लॉन्गिट्यूडनल वेव सबसे ज्यादा बेटा सॉलिड में होगी, उसके बाद किस में होगी आपकी? सॉलिड के बाद आपकी लिक्विड्स में होगी, और लिक्विड्स के बाद किस में होगी बेटा? लिक्विड्स के बाद गैसेस में होगी। बेसिकली हम साउंड वेव की ही बात करते हैं, या लॉन्गिट्यूडनल हटा के, लॉन्गिट्यूडनल हटा के साउंड वेव कर देते हैं, स्पीड ऑफ साउंड वेव। तो क्या स्पीड है? अंडर रूट ई बटे rho, E coefficient of elasticity, rho density of medium. सबसे ज्यादा सॉलिड, लिक्विड, गैसेस। रीजन ये होता है बेटा क्योंकि सॉलिड्स की इलास्टिसिटी, कोफिशिएंट ऑफ इलास्टिसिटी बहुत हाई होता है, इस वजह से यहाँ डेंसिटी वाला फैक्टर काम नहीं करता है। तो डेंसिटी से मत सोचना कि सॉलिड की डेंसिटी सबसे ज्यादा तो स्पीड सबसे कम, हाँ डेंसिटी सबसे ज्यादा होती है पर इलास्टिसिटी बहुत ज्यादा होती है। तो ओवरऑल इलास्टिसिटी वाले फैक्टर से हमने ये डिसीजन लिया है, डेंसिटी से डिसीजन नहीं लिया है। सॉलिड्स की डेंसिटी सबसे मैक्सिमम होगी लिक्विड गैसेस में, बट डेंसिटी ज्यादा होने के बाद भी इलास्टिसिटी इतनी ज्यादा होती है कि ओवरऑल सॉलिड की इसमें, आ, साउंड की स्पीड ज्यादा होती है। बात करें बेटा लिक्विड्स एंड गैसेस में, इन लिक्विड्स एंड गैसेस बेटा एक बात बताओ, लिक्विड्स और गैसेस में कोफिशिएंट ऑफ इलास्टिसिटी को अपन क्या बोलते थे? बल्क मॉडुलस बोलते थे। तो कोफिशिएंट ऑफ इलास्टिसिटी क्या बन जाएगा? बल्क मॉडुलस बन जाएगा। बाकी फॉर्मूला सेम रहेगा, V is equals to under root E की जगह क्या बन जाएगा? बल्क मॉडुलस अपॉन रो। तो ये हो जाएगी आपकी लिक्विड्स या गैसेस में। अगर एयर वेयर में बात करेंगे तो V का फॉर्मूला क्या बन जाएगा? अंडर रूट बल्क मॉडुलस बटे रो बन जाएगा। अगर अपन बात करने लगे सॉलिड्स के अंदर, तो बेटा सॉलिड्स में कोफिशिएंट ऑफ, अ, इलास्टिसिटी क्या होता था? सॉलिड्स में होता था यंग्स मॉडुलस, याद है यंग्स मॉडुलस होता था। तो स्पीड क्या हो जाएगी? अंडर रूट यंग्स मॉडुलस बटे डेंसिटी। क्लियर है? ये हो गई speed of sound. Clear? Clear है सभी को? आगे बढ़ा जाए। चलो सवाल आ गया 1988, क्या है? Velocity of sound in any gas depends upon, बताएं बेटा, velocity of sound in any gas depends upon, तो बेटा गैस में किस पे डिपेंड करेगा? Under root bulk modulus upon density. Wavelength of sound only नहीं, density and elasticity, density and elasticity, intensity, amplitude. Clear? Density and elasticity of gas. Next बेटा, speed of sound in air according to Newton. अब यहां क्या था? Speed of sound in air सबसे पहले सर आइजैक न्यूटन ने फाइंड की थी एंड, uh, गलत फाइंड की थी, ठीक है, कुछ कैलकुलेशंस उनके गलत हो गए थे, थोड़ी मिस्टेक रह गई थी, बट उन्हीं को उसी फॉर्मूले को बेस बना के, उसी कहानी को बेस बना के इनके स्टूडेंट थे लाप्लास करेक्शन, तो लाप्लास ने इनको रेक्टिफाई कर दिया। गलती क्या है आइए समझ लेते हैं, इनकी समझ में क्या गलती थी। According to Newton sound travels in air isothermally. Newton ये बिलीव करते थे कि साउंड कैसे ट्रेवल करता है आइसोथर्मली, कि जब मैं कुछ बोलता हूं और वहां आवाज आप तक जाती है तो बीच में टेम्परेचर चेंज नहीं होता है। मॉलिक्यूल्स में देखो जब कंप्रेस होंगे तो टेम्परेचर बढ़ना चाहिए और रेयरफैक्शन में टेम्परेचर घटना चाहिए। देखने में ऐसा फील भी हो रहा है कि मॉलिक्यूल कंप्रेस हुए तो टेम्परेचर बढ़ेगा, है ना, ऐसे बिखरे तो टेम्परेचर घटेगा। बट न्यूटन ने ये माना कि साउंड ट्रेवल्स इन एयर, गलती नहीं थी, इसके पीछे बहुत लॉजिक्स है यार। अपन क्या पांच मिनट में न्यूटन को डिस्कस करेंगे, अपन क्या पांच मिनट में सर आइजैक न्यूटन को जज करेंगे, अपन क्या है, पैरों की धूल है इनकी, अपन कुछ नहीं आता इनके सामने, है ना। तो ये नहीं कह सकते कि गलत थे, इनको इतना नहीं समझ आ रहा, इन्होंने बहुत लॉजिक्स दिए इसके पीछे, है ना, अल्टीमेटली नहीं काम बनता है। According to Newton sound travels in air isothermally at constant temperature. तो बेटा कांस्टेंट टेम्परेचर पे जो बल्क मॉडुलस होता है, है ना, bulk modulus for isothermal process, Bulk modulus for isothermal process is equals to pressure of the gas, है ना। तो ये चीज यहाँ पे भी देखिए आपने, bulk modulus for isothermal process is equals to pressure of the gas. फिर स्पीड ऑफ साउंड क्या हो जाएगा, under root bulk modulus by rho, और बल्क मॉडुलस आइसोथर्मल प्रोसेस का किसके बराबर, प्रेशर का, तो पी बाई रो। न्यूटन भाई चिल बैक, चिल होके बैठ गए न्यूटन अंकल, बोले निकाल दी मैंने स्पीड ऑफ साउंड। तो सबने कहा भैया वैल्यू कितनी आई, हमने अच्छा वैल्यू भी निकाल ली। तो इन्होंने एक काम किया कि एयर में प्रेशर कितना होता है जनरली, 10 की पावर 5 पास्कल, 1 एटीएम। एयर की डेंसिटी कितनी होती है, ये गलत लिखी है डेंसिटी, एयर की डेंसिटी होती है 1.29 है ना, केजी पर मीटर क्यूब। तो एयर की डेंसिटी रखी इन्होंने, तो दोनों वैल्यूज रख के कैलकुलेशन की भाई, इनके अकॉर्डिंग साउंड कैसे ट्रेवल करता है, आइसोथर्मली ट्रेवल करता है, ठीक है। ये क्या बिलीव करते हैं, साउंड कैसे ट्रेवल करता है, आइसोथर्मली। तो आइसोथर्मल प्रोसेस के लिए बल्क मॉडुलस प्रेशर के बराबर, तो V under root B by, uh, rho, B की जगह पी बाई रो। फिर पी की वैल्यू रखी इन्होंने 10 की पावर 5 पास्कल, है ना, और रो की वैल्यू रखी 1.29 केजी पर मीटर क्यूब। और हुआ क्या, स्पीड ऑफ साउंड गलत आने लगा, एक्सपेरिमेंटल डेटा से मैच नहीं किया। कितना आया, 280 मीटर पर सेकेंड, और एक्सपेरिमेंटल डेटा कहता है 330, 332 के आसपास आना चाहिए। तो एक्सपेरिमेंट्स इनके आंसर से थोड़े ज्यादा दूर थे, हल्के फुल्के दूर होते तो कोई बात नहीं थी। एक्सपेरिमेंटली हमें क्या दिख रहा था कि स्पीड ऑफ साउंड कितनी आ रही है, 332 मीटर पर सेकेंड के अप्रॉक्स ले लेते हैं, क्योंकि टेम्परेचर पे डिपेंड करती है, ह्यूमिडिटी पे डिपेंड करती है, है ना। तो अप्रॉक्सीमेटली 332 के आसपास आ रही थी। तो ये तो गलत हो गया, है ना। तो इसमें थोड़ी सी मिस्टेक हो गई और मिस्टेक यहाँ पे हुई, है ना। According to Isaac Newton sound कैसे ट्रेवल करता है, आइसोथर्मली, टेम्परेचर ना ही गेन ना ही लॉस, है ना। और bulk modulus for isothermal process, देखो ये पढ़ा क्यों रहे हैं, हो सकता है एग्जाम में आ जाए, according to Isaac Newton which is the correct formula for velocity of sound, और आप याद करके गए हो सही वाला, पर वो तो एग्जामिनर पूछ रहा है ना कि अकॉर्डिंग टू आइजैक न्यूटन, तो उनके बेटा जनरल फॉर्मूला तो आप याद रखो, क्या है, V is equals to under root E बटे रो। ई क्या होती है, इलास्टिसिटी होती है। अब गैसेस में इलास्टिसिटी क्या होगी, बल्क मॉडुलस बटे रो। और आइसोथर्मल प्रोसेस में बल्क मॉडुलस किसके बराबर, प्रेशर के बराबर, तो अंडर रूट पी बटे रो, ठीक। फिर कौन करेक्ट किया इसको, इन्हीं के स्टूडेंट थे, लाप्लास करेक्शन, है ना, प्लास लेके आइए, ऐसा मत बोलिएगा, लाप्लास करेक्शन। तो ये आए, इन्होंने कुछ, इन्होंने लगा अच्छा यार आइसोथर्मली तो कुछ गलत सोच रहे होंगे सर जी, एक काम करते हैं एक बार एडियाबैटिक सोचते हैं, और एडियाबैटिक को लेके इन्होंने मॉडल बना दिया। तो इन्होंने क्या कहा, according to Laplace sound travels in air adiabatically. बेटा एडियाबैटिकली सब लोग समझते हैं ना, जिसमें कोई हीट चेंज नहीं हो रहा है। तो जब हम यहाँ से कुछ बोलते हैं और आवाज आप तक जाती है या ऑब्जर्वर तक जाती है, तो बीच में साउंड वेव ना ही सिस्टम से हीट, सराउंडिंग से हीट एब्जॉर्ब करता है, ना ही हीट रिलीज, एडियाबैटिक। और बेटा bulk modulus for adiabatic process क्या होता है, bulk modulus for adiabatic Bulk modulus for adiabatic होता है बेटा गामा इंटू पी। गामा वही है यार, क्या सीपी बाई सीवी। गामा क्या चीज होती है सर? गामा वही बेटा सीपी बाई सीवी है ना। या तो अपन गामा कैसे निकालते थे, one plus two by F. F क्या होता था? डिग्री ऑफ फ्रीडम होता था, ठीक। So bulk modulus for adiabatic process is gamma into P, इन्होंने भी यही समझा, ठीक है। फिर इन्होंने स्पीड ऑफ साउंड निकाला under root B by rho और बी की जगह गामा पी, तो यही डिफरेंस है। सर आइजैक न्यूटन ने क्या रखा था? सर आइजैक न्यूटन ने क्या रखा था? Under root P by rho रखा था, और इन्होंने क्या रखा? गामा पी बाई रो। तो ये गामा एक्स्ट्रा लेके आ गए, उनका देखो वैल्यू थोड़ा कम आ रहा था 280, इन्होंने गामा और जोड़ दिया, वैल्यू मैच कर गई, है ना। तो ये करेक्ट फॉर्मूला है, ये एक्सेप्टेड फॉर्मूला है, under root gamma P by rho. Isaac Newton sir क्या बोले थे? P by rho, clear. अच्छा, अब वैल्यूज रखते हैं बेटा। गामा फॉर एयर 1.4 बाई एयर में बेसिकली क्या है, नाइट्रोजन वगैरह है, डायाटॉमिक है, डायाटॉमिक का गामा 1.4 होता है ना। डायाटॉमिक की बात करें, डिग्री ऑफ फ्रीडम डायाटॉमिक का 5, तो गामा कितना हो जाएगा 1 प्लस टू बाई फाइव, पांच दो दो, सात बटे पांच, कितना हो गया फाइव वन जा five, twenty, one point four. Pressure in air फिर से 10 की पावर 5 पास्कल रखा, और डेंसिटी ऑफ एयर देखो फिर गलत लिखा है यहाँ पे 1.29 केजी पर मीटर क्यूब। ये सारी वैल्यूज रख के इनको speed of sound in air कितनी मिल गई जो हमें चाहिए थी, 332 मीटर पर सेकेंड। तो ये सही आंसर आ गया। तो this is the accepted formula for speed of sound in air, under root gamma P by rho. Clear है सभी को? Under root gamma P by rho. आगे बढ़ा जाए बच्चों, तो फाइनली आपको याद रखना है कि लाप्लास ने कहा था sound travels adiabatically not isothermally, और साउंड का फॉर्मूला क्या है, under root gamma P by rho है। चलो, in terms of absolute temperature, temperature के टर्म्स में भी बात करते हैं बेटा। तो अब तो हम लोग करेक्ट फॉर्मूले की बात करेंगे, है ना। एक बार आइजैक न्यूटन सर की देख लेते हैं। सो न्यूटन के अकॉर्डिंग क्या थी, न्यूटन सर के अकॉर्डिंग क्या थी, V is equals to under root P by rho, right. But Laplace के अकॉर्डिंग क्या थी, लाप्लास ने करेक्ट फॉर्मूला दिया है, इन्होंने बोला एडियाबैटिकली चलेंगे, क्या स्पीड दी, under root gamma P by rho. बेटा डेंसिटी ऑफ आइडियल गैस अपन ने पढ़ी थी, डेंसिटी ऑफ आइडियल गैस अपन ने पढ़ी थी, अगर आपको याद हो। डेंसिटी ऑफ गैस का फॉर्मूला आपने पढ़ा था मेरे साथ, क्या आया था, rho is equals to P M by R T, ये आया था बेटा, rho is equals to P M by R T. यहां से देखो पी बाई रो की वैल्यू क्या हो जाएगी, पी बाई रो की वैल्यू हो जाएगी आर टी बाई एम। तो आप यहां पर रिप्लेस कर सकते हो पी बाई रो को, V है ना। पी बाई रो की वैल्यू क्या हो गई, आर टी बाई एम। तो वी हो जाएगा under root gamma, P by rho की जगह आर टी बाई एम। तो ये हो गया speed of sound in terms of temperature. सभी को समझ में आ रहा है आर यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट होता है, आर की एसआई, अ, यूनिट में वैल्यू क्या होती है, 8.314 जूल पर मोल केल्विन, है ना, ये तो सबको पता होगा। टी भाई किसमें लेना है आपको, केल्विन में लेना होता है, एब्सोल्यूट टेम्परेचर। एम बेटा क्या होता है, मोलर मास होता है गैस का, और ध्यान देंगे कि मोलर मास को किसमें लेंगे, एसआई यूनिट में लेंगे आप, केजी में लेंगे, है ना। गामा सबको पता है बेटा, गामा क्या होता है, one plus two by F, degree of freedom पे डिपेंड करता है, है ना। गामा की वैल्यू ऐसे तो याद होगी आपको, मोनो की 1.67, डाया की 1.4 और ट्राया की 1.33। ये पूरी कहानी हो गई under root gamma R T by M. ठीक, चलो एक बच्चा पूछ रहा है टोटल कितने घंटे की क्लास है। बेटा मेरे ख्याल से ये आज, आज अभी 15 मिनट बोलूँगा तो तुम लोग मजाक उड़ाने लगोगे कि 15 मिनट की बोलते हैं। आज 15 मिनट की नहीं है, मैक्स टू मैक्स 16 मिनट की क्लास होगी, 16। यहां से 16 बच्चा होगा। आप कहोगे अभी तो 1 घंटा पढ़ा चुके हैं, 8 बजा है, 8:16, 8:20 ओवर हो जाएगा, ठीक, प्रॉमिस एकदम। तो ये हो गया under root gamma R T by M. सवाल किया जाए under root gamma R T by M. और सवाल करते हैं बेटा, सवाल क्या है, 1993 का सवाल है। क्या पूछा है, the temperature at which the speed of sound becomes double as what at 27 degree Celsius. पूछ रहा है velocity of sound at some temperature, the temperature at which the speed of sound becomes double as was at seven, uh, 27, speed of sound at 27 degree Celsius. तो बेटा V at T temperature क्या होगा, under root gamma R T by M, 2 times of under root gamma R. बेटा 27 डिग्री सेल्सियस को केल्विन में चेंज करेंगे कितना होगा, 300 बटे एम। तो under root gamma R, gamma R M, gamma R M cancel, root T, root T square किया टी हो गया, 2 का स्क्वायर 4 और ये रूट से बाहर आ गया 300, कितना हो गया 1200 केल्विन। तो 1200 केल्विन डिग्री सेल्सियस में आंसर है बेटा। इसमें से 273 माइनस कर दो, 1200 माइनस 273, 10 में से 3 गया 7, 9 में से 100 गया 2 और ये 11 में से 2 गया 927 डिग्री सेल्सियस। तो ये आंसर हो जाएगा आपका सी। आ गया सभी का माइनस 273, क्लियर। सी डी कैसे आ रहा है, 1200 ही आ रहा है ना ये।
Next, the ratio of the speed of sound in nitrogen gas to that in helium gas at 300 Kelvin is. The ratio of speed of sound in nitrogen gas to that in helium gas, ठीक है, एट 300 केल्विन। तो बेटा टेम्परेचर तो कांस्टेंट कर दिया, तो स्पीड ऑफ साउंड क्या होता है, under root gamma R T by M होता है बेटा। तो आपने टेम्परेचर तो बोल दिया कांस्टेंट करो दोनों में, दोनों में 300 लेना है, अच्छा, और आर कांस्टेंट है दोनों के लिए, तो यानी हमको देखना है under root gamma by M का रेशियो, राइट, क्योंकि टेम्परेचर दोनों के लिए 300, आर दोनों के लिए सेम। तो हम लोग लिख सकते हैं ऊपर under root gamma of nitrogen upon molecular mass of nitrogen upon gamma of helium upon molecular mass of helium, सही है। तो बेटा कितना हो जाएगा, under root gamma of nitrogen upon gamma of helium, और मॉलिक्यूलर मास उल्टा उल्टा हो जाएगा, under root molecular mass of helium upon molecular mass of nitrogen. खत्म करते हैं बेटा इसको। गामा ऑफ नाइट्रोजन, बेटा नाइट्रोजन डायाएटॉमिक है, है ना, गामा ऑफ नाइट्रोजन डायाएटॉमिक है, one plus two by F, diatomic लिए एफ पांच होता है, पांच है ना, पांच रखोगे तो पांच प्लस दो सात बटे पांच, यहां कर लें, नाइट्रोजन के लिए कितना हो जाएगा सात बटे पांच, सही है। हीलियम की बात करें, हीलियम मोनोएटॉमिक है बेटा, तो हीलियम के लिए डिग्री ऑफ फ्रीडम हो जाएगी तीन, तो तीन प्लस दो पांच बटे तीन। मॉलिक्यूलर मास की बात करें, अब देखो यहाँ पे केजी में रखने की जरूरत नहीं क्योंकि डिवाइड हो रहा है तो कट ही जाएगा, तो हीलियम का मॉलिक्यूलर मास चार, नाइट्रोजन का मॉलिक्यूलर मास अट्ठाईस हो जाएगा, ठीक है। फोर वन ज़ा फोर, फोर सेवन ज़ा ट्वेंटी एट, इस सेवन से ये सेवन कैंसिल हो जाएगा, तीन पहुंच जाएगा एकदम ऊपर, और पांच इंटू पांच तो अंडर रूट तीन अपॉन पच्चीस, तो बेटा रूट तीन रह जाएगा और पच्चीस रूट हो जाएगा पांच, यानी रूट थ्री बटे फाइव, ऑप्शन सी। सभी को आ गया होगा, है ना, सिंपल एकदम। चलो next, factors affecting speed of sound in air. एक चीज और मैं बता देता हूं, अगर डिग्री सेल्सियस में हो तो क्या करें, if temperature in degree Celsius, एक शॉर्टकट फॉर्मूला है degree Celsius and temperature is less than equal to 25 degree Celsius, तो आप एक फॉर्मूला और यूज कर सकते हो, वैसे अभी तक सवाल इस पे आया नहीं है, स्टिल आप यूज कर सकते हो। V at T degree Celsius is equals to V at 0 degree Celsius plus 0.61 into T। पर ये फॉर्मूला कब वैलिड है, जब टेम्परेचर 25 से छोटा, वरना कहोगे नहीं बताया एक फॉर्मूला, 25 छोटा हो तभी लगाते हैं, है ना। फॉर एग्जाम्पल आपसे पूछ लिया टेम्परेचर जब 10 डिग्री सेल्सियस है तब स्पीड ऑफ साउंड क्या होगा, given speed of sound जीरो डिग्री सेल्सियस पे 332 metre per second. Now you can do it, है ना। V at 10 degree Celsius is equals to V at 0, 332 plus 0.61 multiplied by T, T कितना है 10। Now you can solve. Clear है सभी को? V at 0 degree Celsius plus 0.61 into T. Clear सभी को? बहुत बढ़िया। Next, factors affecting speed of sound in air. किन किन फैक्टर से स्पीड ऑफ साउंड पे फर्क पड़ता है? इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर सभी को दिख रहा है बेटा। स्पीड ऑफ साउंड का फॉर्मूला क्या है? Under root gamma R T बटे एम। तो दिख रहा है V is proportional to root T, तो इसमें तो कोई कंफ्यूजन ही नहीं है। V is proportional to root T, सही बात है। दूसरा क्या है इफेक्ट, अब इसमें क्या ही बताऊं और कुछ तो बचा भी नहीं इसमें। V is proportional to root T और क्या। नेक्स्ट आगे बढ़े, नेक्स्ट इफेक्ट ऑफ प्रेशर। तो बेटा प्रेशर का कोई इफेक्ट नहीं होता अगर टेम्परेचर कांस्टेंट है। If temperature is constant, if temperature is constant no effect of pressure. अगर टेम्परेचर कांस्टेंट रहेगा तो प्रेशर चेंज करने से कोई फर्क नहीं पड़ता है, है ना। भले ही आपको फॉर्मूले में दिखता हो कि फॉर्मूला है अंडर रूट गामा पी बटे रो, पर बेटा होता क्या, अगर टेम्परेचर कांस्टेंट है तो पी बटे रो का रेशियो कांस्टेंट रहता है। ये देखो under root gamma R T by M. बेटा अगर टेम्परेचर कांस्टेंट तो मोलर मास तो कांस्टेंट होता ही है, गामा कांस्टेंट आर कांस्टेंट, तो वी चेंज कैसे होगा? बात समझ रहे हो? अगर आपको लगता है प्रेशर बढ़ाने से स्पीड ऑफ साउंड बढ़ जाएगा, नहीं, आप प्रेशर बढ़ाओगे मॉलिक्यूल्स पास आएंगे, डेंसिटी भी बढ़ जाएगी। तो ऊपर भी मान लो डबल हुआ, नीचे भी डबल हुआ, two two cancel, no change in speed of sound. Speed of sound बेटा किस पे डिपेंड करता है? टेम्परेचर पे। अगर टेम्परेचर कांस्टेंट है तो गामा तो कांस्टेंट होता ही है गैस का, आर तो कांस्टेंट ही रहेगा, मोलर मास कांस्टेंट, तो स्पीड चेंज नहीं। आपको लगा आपने प्रेशर बढ़ा दिया, डबल कर दिया, तो बेटा प्रेशर को आप जब डबल करोगे तो डेंसिटी भी डबल हो जाएगी और कोई फर्क नहीं पड़ेगा। नेक्स्ट बेटा इफेक्ट ऑफ ह्यूमिडिटी, हाँ इसका फर्क पड़ता है। ह्यूमिडिटी का फर्क क्या पड़ता है बेटा? डेंसिटी ऑफ ह्यूमिड एयर या moist air, density of moist air is less than density of dry air. ठीक है, जिस एयर के अंदर मॉइस्चर हो उसकी डेंसिटी कम होती है। अब सुनने में अजीब लग रहा है, मॉइस्चर मतलब पानी, पानी की डेंसिटी तो ज्यादा होगी, नहीं, मॉइस्चर मतलब वाटर वेपर, और वाटर वेपर की डेंसिटी एयर से कम होती है। तो density of moist air is less than density of dry air. आप सभी को पता है speed of sound is inversely proportional to root of density. तो अगर मॉइस्ट एयर की डेंसिटी कम है तो स्पीड ऑफ साउंड ज्यादा होगी, डेंसिटी कम तो स्पीड ऑफ साउंड ज्यादा। तो speed of sound is more in moist air as compare to dry air.
ठीक है, तो रेनी डे के दिन क्या होगा, रेनी डे के बाद, रेनी डे के दिन नहीं, रेनी डे के बाद क्या होगा, आवाज ज्यादा तेजी से ट्रैवल करेगी, क्योंकि क्या है, एयर में मॉइस्चर है। क्लियर है? मॉइस्ट एयर की डेंसिटी क्या होती है, ड्राई एयर से कम होती है। इसका रीजन ये है, moist air contains water molecule नहीं होते बेटा, वाटर वेपर मॉलिक्यूल्स होते हैं, water vapour which is lighter than air. ठीक है, ये मत सोचना मॉइस्ट एयर में वाटर है और वाटर तो भारी है, मॉइस्ट एयर में वाटर वेपर है, और वाटर वेपर कैसे होते हैं, हल्के होते हैं एयर के मॉलिक्यूल से, ना, वाटर वेपर्स, वाटर थोड़ी ना होता है मॉइस्ट एयर में, पानी थोड़ी ना होता है, वाटर वेपर होते हैं, और वाटर वेपर की डेंसिटी एयर से कम होती है। So density of moisture is less than density of dry air, और बेटा डेंसिटी कम होगी तो स्पीड ज्यादा होगी। क्लियर हो गया ये? चलो नेक्स्ट, अब हम लोग आ गए ऑर्गन पाइप पे। पीपड़ी बजाएँगे, P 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 P. Sir शादी कर लेते हैं सर पीपड़ी के साथ। शादी करने के लिए पीपड़ी की जरूरत नहीं होती है, जिनकी जरूरत होती है वो तुम्हारे पास है नहीं। <laughs> सर, सर सुबह से शाम सर को यही रियलाइज करा रहा है मुझको। रियलाइज कराने की जरूरत क्या है, मुँह तो धोने जाते होगे ना एक बार, तो दिखता ही होगा, यही दिया है भगवान ने, इसी से काम चलाना है अब, है ना, जो है सो यही है सर, और क्या ही है। एक बच्चा कह रहा है sir you need to marry, वाह बहुत बढ़िया, ऐसे किसी ने नहीं बोला था अभी तक। लोग बोलते थे सर शादी कर लीजिए, आज ये पहली बार है यू नीड टू मैरी। कल पता चलेगा क्या होगा, यूट्यूब पे शादी की वीडियो पड़ी है, मुझे पता ही नहीं है, शादी भी हो गई कहीं, अलख सर मैरिंग, नचा भी देंगे गोल गोल, उसके बाद कोर्ट से नोटिस आ जाएगा शादी हो गई भाई आपकी। अरे सर हम कहाँ थे, अरे वीडियो देखा ना, अरे सर वो तो फर्जी भी, अरे नहीं यूट्यूब पे है, सही वीडियो है, मैंने देखा है गोल गोल घूमते, उसमें लिखा था अलख सर मैरिड, और ऐसे हँसते हुए आप बने भी थे, तो हो गई शादी, डन। सर किससे हुई है, बस ये सब मत पूछो, हो गई खत्म। ठीक है चलो आगे बढ़ते हैं, ऑर्गन पाइप पे चलते हैं। कह रहा है सर बेइज्जती मत करो बेटा, सच्चाई बताने को बेइज्जती कहते हैं। रवि कुमार कह रहा है अभी जाओ Ravi, go to washroom and just wash your face, everything will be in front of you. ठीक है, अभी कहाँ शक्ल सही लगती होगी, पढ़ाई लिखाई करते हो शक्ल वैसी रहती है ऐसे टेढ़ी सी। अपनी मैं तुमको इलेवन ट्वेल्थ की फोटो दिखाते हैं ऐसे टेढ़ी सी एकदम, है। खैर अभी भी हमारी सुधर नहीं पाई है, है ना, but you know I go to Starbucks so everything is fine, okay, you know we travel in Mercedes and we go to Starbucks and I have latte over there, you know, we have latte, so you know we can meet people. चले पढ़ाएं आगे, ठीक है। I go to desk, we go and desk, है ना, and we go and desk and we enjoy what, what is, वो क्या बोलते हैं, एक तो वर्ड नहीं आते हैं मेरे को, छोड़ो पढ़ाते यार जो आता है। ऑर्गन पाइप, बेटा ऑर्गन पाइप क्या होता है? पीपड़ी होती है, आओ देखते हैं ऑर्गन पाइप की कहानी। ऑर्गन पाइप क्या है? Is a pipe which is made up of metal, wood and sometimes with glass. किससे बना होता है बेटा? मेटल से बना होता है, कई बार वुड से बना होता है, कई बार ग्लास से बना होता है। तुमको फर्क नहीं पड़ता इस बात से किससे बना है, तुम ये देखो जो तुम्हारे मतलब का है। Open organ pipe, closed organ pipe, आपको इतना ही याद रखना है बेटा। ओपन ऑर्गन पाइप दोनों एंड से खुला होगा, क्लोज्ड ऑर्गन पाइप दोनों एंड से बंद नहीं होगा, एक एंड से बंद होगा, ठीक है। Open organ pipe both ends are open, दोनों एंड ओपन होंगे, एंड क्लोज्ड ऑर्गन पाइप में वन एंड इज क्लोज। तो ये याद रखना कि क्लोज में एक ही एंड बंद होगा। चलो क्लोज्ड ऑर्गन पाइप, पहले क्लोज्ड ऑर्गन पाइप की बात करते हैं बेटा। अब सुनो, जो बेटा क्लोज्ड एंड होता है वो होता है डिस्प्लेसमेंट नोड, और जो ओपन एंड होता है वो होता है डिस्प्लेसमेंट एंटी नोड, ठीक है। तो यहां पे बेटा हमेशा क्या बनता है, क्लोज्ड एंड पे हमेशा नोड बनता है, और इस एंड पे क्या बनता है बेटा, इस एंड पे हमेशा एंटी नोड बनता है, ये याद रखना। क्लोज्ड एंड पे हमेशा डिस्प्लेसमेंट का नोड, ओपन एंड पे डिस्प्लेसमेंट का एंटी नोड। अब कोई प्रेशर का पूछे तो उल्टा हो जाएगा, ये भी क्लियर है अपन, है ना। क्लोज्ड एंड पे प्रेशर का एंटी नोड हो जाएगा और यहां पे प्रेशर का नोड हो जाएगा। यहां पे डेल्टा पी क्या होगा, जीरो, यहां डेल्टा पी मैक्सिमम। और एस की बात करें डिस्प्लेसमेंट की, तो यहां पे एस जीरो और यहां पे एस मैक्सिमम। क्लियर है, है ना। यहां पर बात करें तो एस कैसा होगा, मैक्सिमम, और डेल्टा पी कैसा होगा, जीरो। यहां पर बात करें तो एस कैसा होगा, जीरो, और डेल्टा पी कैसा होगा, maximum. Displacement node, pressure anti node, displacement anti node, pressure node. Clear है ये बात, क्लियर है। बबीता से शादी कर लो, बबीता की कुंडली में भी दोष निकल आया है, तो हम लोग जाएंगे अभी, है ना, दोष को मुक्त करवाएंगे, है ना। जाके हम लोग एक कुत्ता जिसका कान आधा कटा होगा उसको हम लोग रोटी खिलाएंगे, और उसके बाद आई थिंक शादी हो सकती है। तो अब हम लोग ऐसा कुत्ता ढूंढना है अगर आपके घर के पास हो जिसका कान कटा हो, है ना, तो आप हमें मेल कर सकते हैं, ठीक है, बड़ी ज़रूरत है इस टाइम। चले आगे बढ़े।
फंडामेंटल टोन या फर्स्ट हार्मोनिक। फंडामेंटल टोन क्या होगी बेटा? यहां पे बनेगा एंटी नोड, यहां बनेगा नोड। बेटा एंटी नोड में क्या होगा? ऐसा, और नोड में कैसा होगा? ऐसा। यही तो होता है ना एंटी नोड, और ये हो गया नोड। मान लेते हैं बेटा इसकी लेंथ एल है। एक एंटी नोड और नोड के बीच में कितना डिस्टेंस होता है ये आप सब बता सकते हो। नोड और एंटी नोड के बीच में कितना डिस्टेंस होता है? लैम्डा बाई फोर है ना, लेमडा बाई फोर। तो नोड और एंटी नोड के बीच में लेमडा बाई फोर। तो बेटा लेमडा बाई फोर एल के बराबर हो जाएगा, लेमडा फोर एल के बराबर हो जाएगा। बेटा फ्रीक्वेंसी हो जाएगी वी बटे लेमडा, और लेमडा है four L, so F is equals to V बटे फोर एल। और ये फंडामेंटल टोन है, प्रिंसिपल टोन है, और ये फर्स्ट हार्मोनिक भी है। फंडामेंटल टोन है, प्रिंसिपल टोन है, और ये फर्स्ट हार्मोनिक भी है। फर्स्ट हार्मोनिक अपन किसकी बात करें? क्लोज्ड ऑर्गन पाइप की, जो एक एंड से क्लोज्ड है, एक एंड से ओपन है। F is equals to V बटे फोर एल, इसको एफ वन भी बोल सकते हैं क्योंकि फर्स्ट हार्मोनिक बोला है, वी बटे फोर एल। चलो नेक्स्ट देखो अब कुछ होने वाला है यहाँ पे, वी बटे four L. Next first overtone. तो बेटा पहली ओवरटोन कैसे बनेगी? यहां पे कितना सेगमेंट है? एक सेगमेंट है, तो फर्स्ट ओवरटोन में दो सेगमेंट आ जाएंगे इस तरह के। आओ देखते हैं कैसे होगा फर्स्ट ओवरटोन, आप खुद ही बताओ कैसा होगा। यहां एंटी नोड बनाना है और यहां नोड बनाना है, इतना तो कंफर्म है। अब बेटा आपको इसके ऊपर एक टोन और डालनी है, तो एक टोन और मतलब बीच में एक नोड और आएगा, बीच में एक नोड और आएगा, और एक नोड और आया तो भैया फिर बीच में एक नोड और आएगा, ये बन गया बेटा, ऐसा कुछ बनेगा, है ना। बेटा लेमडा क्या बनेगा इस बार? लेमडा कितना हो जाएगा? एंटी नोड, और ये क्या है? नोड, और ये नोड है। अच्छा अब क्या किया जाए? तो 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 नोड और नोड के बीच में डिस्टेंस लैम्डा बाई टू। अगर अपन ऐसे देखें कि यहां बीच में एक एंटी नोड और होगा तो ज्यादा आसान है। Lambda by four, lambda by four, lambda by four, कितनी बार? तीन बार, यानी तीन लेमडा बाई फोर। बोलो ऐसी तो बनेगी ना फर्स्ट ओवरटोन, बना पा रहे हो कि नहीं? फर्स्ट ओवरटोन देखो ये फंडामेंटल थी, फर्स्ट ओवरटोन में ऐसी तो बनेगा। फर्स्ट ओवरटोन कैसे बनेगा? यहां बनाना है एंटी नोड, यहां बनाना है नोड, तो यूं यूं यूं, ये बन गया, है ना। ओके, ये लेंथ एल है। ओके, अच्छा ये एंटी नोड और ये क्या है, नोड नोड, तो इनके बीच में एक एंटी नोड और होगा ना, lambda by four, lambda by four, lambda by four, तो बेटा कितना हो गया, थ्री लेमडा बाई फोर, और थ्री लेमडा बाई फोर किसके बराबर, एल के बराबर। यहां से लेमडा कितना हो गया, फोर एल बाई थ्री हो गया। बेटा फ्रीक्वेंसी कितनी हो जाएगी, वी बटे लेमडा। अब लेमडा क्या है, फोर एल बाई थ्री, जरा रखो यार, ये क्या हुआ, ये तो सेकंड हार्मोनिक नहीं है, ध्यान से देखो एफ क्या आ रहा है आपका, three V by four L. क्या ये सेकंड हार्मोनिक है, क्या ये सेकंड हार्मोनिक है, क्या लग रहा है आपको, आप बताएं, क्या ये सेकंड हार्मोनिक है, क्या आपको ये सेकंड हार्मोनिक लग रही है? Very bad, very bad. I don't like hatred against any religion, against any country, against any community. Grow up यार, grow up, grow up, grow up, come on, come on, come on, we can grow up. अपन तो अगली जनरेशन, अपन भी यही सब करेंगे क्या? हाँ बेटा, क्या ये आपको लग रहा है ये सेकंड हार्मोनिक है? मुझे तो नहीं लग रहा है ये सेकंड। भाई हार्मोनिक का मतलब होता है उसका मल्टीपल हो, है ना, तो क्या ये इसका टू वाला मल्टीपल है वी बटे फोर एल का? नहीं, ये तो थ्री वाला है। यानी दिक्कत क्या हो गई कि फर्स्ट ओवरटोन में एफ, फर्स्ट ओवरटोन में आपको सीधा क्या मिला, थ्री एफ वन, यानी कौन सा हार्मोनिक मिला बेटा आपको, थर्ड हार्मोनिक। सेकंड हार्मोनिक गायब है। क्लोज्ड ऑर्गन पाइप में सेकंड हार्मोनिक गायब है, फर्स्ट के बाद सीधा थर्ड हार्मोनिक आता है। अच्छा, सेकंड ओवरटोन, सेकंड ओवरटोन बेटा अब क्या करेंगे, गोलू गोलू अंदर और बढ़ाना पड़ेगा, सेकंड ओवरटोन है ना, तो एक यहां पे नोड हो जाएगी, एक और नोड बना लेंगे। चलो ऐसे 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 ऐसे, ये हो जाएगा, है ना, समझ में आया? सेकंड ओवरटोन, पिछली बार क्या किया, बीच में एक नोड थी, इसके पहले एक भी नोड नहीं थी, एक आई, अब दो ले आएंगे, गोलू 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 गोलू, ठीक है, ये बना लिया बेटा हम लोग ने। लेंथ कितनी होगी, एल। बेटा ये वेवलेंथ कितनी होगी, दिमाग लगाओ, एक एंटी नोड यहां होगा, एक एंटी नोड यहां है, एक एंटी नोड यहां, lambda by four, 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 है ना, lambda by four, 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 कितनी बार बेटा, पांच बार, पांच लेमडा बाई फोर, तो पांच लेमडा बाई फोर किसके बराबर हो गया, एल के। लेमडा किसके बराबर, फोर एल बटे फाइव के। बेटा फ्रीक्वेंसी इस बार आपको दिख रही है कितनी आने वाली है, वी बटे लेमडा, लेमडा कितना है, फोर एल बटे फाइव, अरे ये तो पांचवा मल्टीपल आ गया सीधा।
मतलब बेटा सेकेंड ओवरटोन किसके इक्वल है? फिफ्थ हार्मोनिक के, फिफ्थ हार्मोनिक के। फर्स्ट हार्मोनिक है yes, second harmonic no, third yes, fourth no, fifth yes. Odd harmonics मिलते हैं क्लोज्ड ऑर्गन पाइप में, सिर्फ ऑड हार्मोनिक्स मिलते हैं। सेकंड गायब है, फोर्थ गायब है, सिक्स्थ भी गायब होगा, इसके बाद सेवेंथ हार्मोनिक मिलेगा। ऑड हार्मोनिक्स मिलते हैं। क्लियर? थर्ड ओवरटोन है, आप कर सकते हैं, खटाक से खींचते हैं इसको। एंटी नोड, नोड, पिछली बार आपने बीच में कितने नोड बनाए थे? दो, इस बार तीन बना लो। ये two lambda by four, two lambda by four, two lambda by four, two lambda by four, यानी सॉरी लैम्डा बाई फोर, ये two times lambda by four, two times lambda, ठीक है ना, ये लैम्डा बाई टू, यानी two lambda by four, two lambda by four, two ले छह, एक सात, सेवन लैम्डा बाई फोर। क्लियर है? तो सेवन लैम्डा बाई फोर एल के बराबर, तो लेमडा फोर एल बटे सेवन के बराबर। फ्रीक्वेंसी सबको समझ में आ गया? फ्रीक्वेंसी क्या होगी? वी बटे लेमडा, और लेमडा क्या है? फोर एल बटे सेवन, तो फ्रीक्वेंसी कितनी आ गई है? सेवन वी बटे फोर एल, यानी थर्ड हार्मोनिक से आपको क्या मिला? थर्ड सॉरी थर्ड ओवरटोन से आपको क्या मिला? हार्मोनिक नहीं, थर्ड ओवरटोन से आपको क्या मिला? सेवन एफ वन, यानी आपके पास सेवेंथ हार्मोनिक है। कहने का मतलब इवन हार्मोनिक मिसिंग है। सभी लोग समझ गए? सभी को समझ में आ गया क्या मिसिंग है? इवन हार्मोनिक मिसिंग है, है ना। अभी हमको ये समझ में आ गया even harmonics are missing, odd harmonics हैं, इवन हार्मोनिक मिसिंग है। Harmonics in closed organ pipe, अगर हार्मोनिक्स की बात करें बेटा हम लोग, तो हम लोग सबसे पहले देख रहे हैं फंडामेंटल या फर्स्ट हार्मोनिक एफ वन कितना है? वी बटे फोर एल। इसके बाद बेटा हम लोग को मिलता है फर्स्ट ओवरटोन, कितना आ रहा था? Three times of F one. इसके बाद बेटा हमें मिला सेकेंड ओवरटोन, कहां पे गए? Five times of F one. इसके बाद थर्ड ओवरटोन कितना हुआ? सेवन टाइम्स ऑफ एफ वन। यानी ऑड हार्मोनिक्स मिल रहे हैं, इवन हार्मोनिक मिसिंग है। अगर हम बात करें तो हमें one is to three is to five is to seven मिल रहे हैं, इवन हार्मोनिक्स मिसिंग है।
ठीक है, अगर मैं एनथ ओवरटोन की बात करूं, अगर मैं एनथ, ये थर्ड हो गया, एफ एनथ ओवरटोन, बताएं बच्चों, फर्स्ट में क्या है थर्ड, सेकंड में क्या है फाइव, थर्ड में क्या है सेवन, यानी टू थ्री जा सिक्स प्लस वन, टू टू जा फोर प्लस वन, टू वन जा टू प्लस वन, यानी two N plus one into F one. Clear? Two one जा टू प्लस वन, टू टू जा फोर प्लस वन, टू थ्री जा सिक्स प्लस वन। एनथ ओवरटोन क्या हो जाएगा? Two N plus one into F one. और एफ वन याद रखेंगे कितना है, वी बटे फोर एल, क्लोज ऑर्गन पाइप में वी बटे four L. Clear? Two N minus one, two two, two one जा टू माइनस वन, नहीं बेटा, टू टू जा फोर माइनस वन, नहीं, मैं मैच नहीं कर रहा ना बेटा ना, प्लस वन गलत हो जाएगा। ठीक है, ये बात हो गई अपनी। और सवाल कर लेते हैं। दो सौ चौ-, दो हजार चौदह क्या है, क्या है? The number of possible natural oscillations of air column in the pipe closed at one end of length 835 centimeter whose frequency lie below 1250 hertz are. क्या है? The number of possible natural oscillations, बेटा natural oscillations जो अपन पढ़ रहे हैं, possible natural oscillation, natural oscillation मतलब fundamental, first harmonic, second या जो भी है इसके अंदर, first overtone, second overtone of air column, ठीक है, air column तो हो ही गया, in the pipe closed at one end, बेटा ये क्या हो गया, closed organ pipe, in the pipe closed at one end of length 85 centimeter, length कितनी है अपने पास, 85 सेंटीमीटर है, whose frequency lie below this, velocity of sound कितना दे रखा है अपने को, 340 मीटर पर सेकेंड। तो बेटा इसकी फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी कितनी होगी, एफ वन कितना होगा, वी बटे फोर एल हो जाएगा, 340 अपॉन चार इंटू एट्टी फाइव सेंटीमीटर है, डिवाइड बाई हंड्रेड, ये कर लिया अपन ने, कितना हो जाएगा बेटा ये, फाइव वन ज़ा फाइव, थर्टी फाइव सेवन थर्टी फाइव, फाइव टू ज़ा टेन, जीरो, सेवनटीन ज़ा सेवनटीन, टू ज़ा थर्टी फोर, जीरो, फोर वन ज़ा फोर, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, कितना हो गया हंड्रेड हर्ट्ज। तो ये मिला बेटा हंड्रेड। इसके बाद अगला क्या मिलेगा, थ्री एफ, उसके बाद है ना अपन को क्या मिलता है यहाँ पे, एफ मिलता है, फिर थ्री एफ मिलता है, फिर फाइव एफ मिलता है, फिर सेवन एफ मिलेगा, फिर नाइन एफ मिलेगा, फिर इलेवन एफ, इतने में काम हो जाएगा। ये देखो 100 हर्ट्ज, इसके बाद 300, इसके बाद 500, इसके बाद 700, इसके बाद 900, इसके बाद 1100, इसके बाद तेरह हो जाएगा 1300, जो कि अलाउड नहीं है। ये पूछ रहा है number of possible which whose frequencies lie below 1250 hertz, है ना, एक 1250 हर्ट्ज के नीचे। तो ये तो यार यही हो गई 100, 300, कितनी, 1 2 3 4 5 6, C is the correct option. बोलो आगे सभी को, आ गया सभी को? हर्ष सिंह बोल रहे हैं ये तो बोर्ड लेवल है। अब बेटा जो NEET में आ रहा है 2014 का सवाल वो करा रहा हूं। अब ये बोर्ड लेवल हो, अब ये NEET लेवल हो, अब ये जेई लेवल हो, है ना, छपरी लेवल हो, निब्बा लेवल हो, निब्बी लेवल हो, ये तो लेवल तो पता नहीं मुझको, जो है पेपर में वो है। चलो आगे बढ़ते हैं, है ना। नेक्स्ट 2017, the two nearest harmonics of a tube closed at one end and open at other end. देखो क्लोज्ड ऑर्गन पाइप की बात हो रही है। Of a tube closed at one end and open at other end are 220 hertz and 260 hertz. What is the fundamental frequency of the system? अच्छा, क्या बोला है, जो दो नियरेस्ट हार्मोनिक हैं, टू नियरेस्ट हार्मोनिक्स, वो क्या है बेटा, 220 हर्ट्ज और क्या है 260 हर्ट्ज। बेटा एक बात बताओ, एक बात बताओ, ठीक है, दो नियरेस्ट हार्मोनिक है बेटा, अगर ये एनथ हार्मोनिक है तो इसके बाद क्या n plus one th harmonic exist करेगा? नहीं करेगा, n प्लस टू करेगा। फर्स्ट के बाद थर्ड है, थर्ड के बाद फिफ्थ है, फिफ्थ के बाद सेवेंथ है, सेवेंथ के बाद नाइन्थ है, नाइन्थ के बाद इलेवेंथ है। अगर मैं इसको एनथ हार्मोनिक मान लूं तो क्या ये n प्लस वन एथ हार्मोनिक होगा? ये क्या होगा बोलो? इतना दिमाग हर किसी का चल रहा है। अगर मैं 220 हर्ट्ज को एनथ हार्मोनिक मानूं तो 260 क्या n प्लस वन एथ होगा? फर्स्ट के बाद सेकंड आ रहा है क्या? फर्स्ट के बाद थर्ड, थर्ड के बाद फिफ्थ, फिफ्थ के बाद सेवेंथ, सेवेंथ के बाद नाइन्थ, प्लस टू करके आ रहा है, क्योंकि किसकी बात की है? क्लोज्ड ऑर्गन पाइप की बात की है, राइट राइट। तो अगर इसको मैं एनथ हार्मोनिक माना तो N F one is equals to 220 hertz. अगर ये एनथ हार्मोनिक है तो एन एफ वन, और ये n प्लस टू एथ हार्मोनिक है तो n plus two into F one is equals to 260। अपने को क्या चाहिए बेटा? एन की वैल्यू चाहिए। What is the fundamental frequency of the system? Fundamental मैंने एफ वन मान ली, N F one, nth harmonic, N F one दो सौ बीस, और एन, ये भाई क्या बोला, नियरेस्ट है, तो इसके बाद नियरेस्ट क्या होगा? N plus two th harmonic होगा। N plus two th harmonic की फ्रीक्वेंसी क्या होगी? N plus two times of F one, है ना। अपने को बेटा क्या चाहिए? एफ वन चाहिए। एक काम करते हैं, इसको एक्सपेंड करते हैं, N F one plus two F one is equals to दो सौ साठ। बेटा एन एफ वन की वैल्यू 220 है, चिपका दिया।
यहां से बेटा टू एफ वन कितना हो जाएगा, 260 माइनस 220 कितना हो गया, 40। एफ वन की वैल्यू कितनी हो गई, 20 हर्ट्ज। क्लियर? क्लियर? अब देखो यहां एक बात और आएगी बच्चा, क्या आएगी? अच्छा ये दोनों क्लोजेस्ट हार्मोनिक हैं, 220 और 260, ये दोनों क्लोजेस्ट हार्मोनिक है। जरा इनका रेशियो देख लेते हैं, है ना। एक और मेथड देखो, मेंटोस मेथड कह सकते हो। चलो 220 260, अगर मैं रेशियो देखूं, 0 0 कैंसिल हो गया, टू वन जा टू, टू वन जा टू, टू वन जा टू, इलेवन इज टू थर्टीन, यानी ये इलेवेंथ हार्मोनिक हो गया, ये थर्टींथ हार्मोनिक। भाई one is to three is to five is to seven is to nine is to eleven is to thirteen, मैंने दोनों का रेशियो देख लिया। ग्यारहवें के बाद कौन सा हार्मोनिक आना चाहिए, तेरहवां आना चाहिए, आया भी है। इनका रेशियो क्या है, eleven is to thirteen, one is to three is to five is to seven is to nine is to eleven is to thirteen, ग्यारह इज टू तेरह, यानी ये इलेवेंथ हार्मोनिक है, ये थर्टींथ हार्मोनिक है। अगर ये इलेवेंथ हार्मोनिक है तो eleven F one is equals to दो सौ बीस, F one is equals to eleven to जा ट्वेंटी टू, बीस हर्ट्ज। क्लियर? एक अजमल हुसैन ज्ञान दे रहे हैं कि इसको एन प्लस वन और इसको एन प्लस थ्री ले सकते हैं। बिल्कुल बेटा ले सकते हो, बिल्कुल ले सकते हो। आप इसको एन प्लस सेवन और इसको एन प्लस नाइन ले सकते हो, राइट। आप इसको एन प्लस सेवन का स्क्वायर और यहाँ पे एन प्लस सेवन का स्क्वायर प्लस टू ले सकते हो। अरे यार जितना टफ करना हो कर लो, मना ही थोड़ी ना है। ये खत्म। 220 और 260 बगल बगल की है, मैंने 220 इज टू 260 जीरो से भाई बोला है नेक्स्ट है, नेक्स्ट है तो रेशियो एक के बाद एक कुछ आना चाहिए। वन इज टू थ्री हो सकता है, थ्री इज टू फाइव हो सकता है, फाइव इज टू सेवन हो सकता है, सेवन इज टू नाइन हो सकता है, nine is to eleven, eleven is to thirteen, thirteen is to fourteen, ऐसे ही कुछ रेशियो आएगा क्योंकि अगल बगल है, बोल रखा है नियरेस्ट, नियरेस्ट। तो क्या हो गया, टू वन टू टू इलेवन इज टू थर्टीन, इसका मतलब ये इलेवेंथ हार्मोनिक है, तेरह हार्मोनिक, और इलेवेंथ हार्मोनिक है यानी eleven F one is equal to दो सौ बीस, तो एफ वन कितना हो गया, twenty. Clear? Next, resonance in air column, जरा इसको समझो बेटा, रेजोनेंस एयर कॉलम क्या है। मान लो अपन ने क्या किया, इसमें एक ट्यूब और आएगा, हाँ, मान लो अपन ने क्या किया, इस ट्यूब में पानी भर लिया, अपन ने इस ट्यूब में पानी भर लिया और अपन ने इस को, इस टोंग को हमने क्या किया, ट्यूनिंग फॉर्क को इसको ऐसे बुंग, ट्यूनिंग फॉर्क को ऐसे बुंग, और इसमें से धीमे धीमे पानी निकालना स्टार्ट किया, धीमे धीमे पानी निकालना स्टार्ट किया, धीमे धीमे पानी निकालना स्टार्ट किया, इसमें से धीमे धीमे पानी निकालना स्टार्ट किया। इस लेवल पे आके आपको क्या दिखा? आपको दिखा इसका फर्स्ट मोड ऑफ वाइब्रेशन। यहां पे एंटी नोड, यहां पे नोड, भाई ये क्लोज्ड एंड है, देखो ये ना क्लोज्ड ऑर्गन पाइप बन गया। एयर कॉलम क्या है बेटा? What is air column? Air column is closed organ pipe. तो आपने क्या किया था, आपने इसमें पहले पानी भर लिया, ठीक है। अब आपने इसको ऐसे मारा डिंग, आप पानी धीमे धीमे खाली कर रहे हो। एक जगह क्या हुआ, बहुत तेज आवाज आई, डुम। तेज आवाज का मतलब होता है रेजोनेंस हो गया। रेजोनेंस का मतलब यह होता है कि जो इसकी फ्रीक्वेंसी है वही फ्रीक्वेंसी आपके एयर कॉलम की थी, दोनों मैच कर गई और आपको एक तेज आवाज आई, है ना। रेजोनेंस कब होता है? जब किसी एक्सटर्नल सोर्स की फ्रीक्वेंसी मैच कर जाती है नेचुरल फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑब्जेक्ट से, नेचुरल फ्रीक्वेंसी से। इसकी नेचुरल फ्रीक्वेंसी क्या है बेटा? Fundamental, first overtone, second overtone, third overtone, जितने भी ओवरटोन है सब नेचुरल फ्रीक्वेंसी के अंदर है। इसकी नेचुरल फ्रीक्वेंसीज हैं, इसकी नेचुरल फ्रीक्वेंसी नहीं है, इसकी नेचुरल फ्रीक्वेंसीज हैं, ठीक है। तो हमने इसको मारा टन और पानी खाली कर रहे हैं, टन दुम, ये क्या हुआ? रेजोनेंस हो गया। जो इसकी फ्रीक्वेंसी थी वही एयर कॉलम की फ्रीक्वेंसी। तो इसका पहला मोड ऑफ वाइब्रेशन क्या हो सकता है बेटा? यहां पे क्या बनेगा? क्लोज्ड एंड है, यहां क्या बनना? नोड, और यहां क्या बनेगा? एंटी नोड बनेगा। ये हो सकता है, ठीक। इस लेंथ को अपन बोल देते हैं एल वन, और ये डिस्टेंस कितना हो जाएगा बेटा, सभी लोग बताएं, लेमडा बाई फोर हो जाएगा, राइट। एल वन और ये कितना हो जाएगा? लेमडा बाई फोर हो जाएगा। अच्छा, फिर क्या हुआ? हमने कहा अच्छा बहुत बढ़िया, हमने पानी और खाली किया, यहां तक खाली हो चुका था, हमने पानी और खाली किया, यहां तक खाली हो चुका था, हमने पानी और खाली किया, और खाली करने पे फिर से एक बार लाउड साउंड सुनाई पड़ा, एक बार फिर से लाउड साउंड सुनाई पड़ा। कैसे पड़ा होगा? इसकी दूसरी नेचुरल फ्रीक्वेंसी आ गई होगी, फर्स्ट ओवरटोन वाली आ गई होगी, वो इससे मैच कर गई। भाई ये तो वाइब्रेट कर रहा है अपनी फ्रीक्वेंसी एफ से, पहली बार सुनाई पड़ा क्योंकि इसकी पहली नेचुरल फ्रीक्वेंसी दिखी, प्रिंसिपल टोन। दूसरी बार इसकी फर्स्ट ओवरटोन मैच कर गई होगी बेटा, तो यहां पे होगा नोड, यहां पे होगा बोलो एंटी नोड, और बीच में एक नोड और आ जाएगा इस बार, राइट।
ये ये कितनी लेंथ हो गई इस बार? लेंथ तो ज्यादा दिख ही रही है बेटा, है ना, इससे तो ज्यादा हो गई, तो लेंथ हो गई एल टू। और बेटा ये कितना होगा वेवलेंथ के टर्म्स में? ये एंटी नोड से नोड लैम्डा बाई फोर, यहाँ पे एक और एंटी नोड ले लो, lambda by four, lambda by four, lambda by four, कितना हो गया? Three lambda by four, lambda by four, lambda by four, lambda three lambda by four. फिर हमने फिर से पानी खाली करना स्टार्ट किया और फिर से एक बार लाउड साउंड सुनाई पड़ा। अब कहां पड़ेगा? सेकेंड ओवरटोन में, है ना, सेकेंड ओवरटोन में। तो इस बार सेकेंड ओवरटोन, है ना, यहां बना नोड, यहां बनेगा एंटी नोड और बीच में दो नोड बन जाएंगे, ये है ना, राइट। लेंथ बेटा और बढ़ गई है, सभी को दिख रहा है, एल थ्री हो गई। और अगर लैम्डा के टर्म्स में बात करें तो बेटा कितनी हो जाएगी ये? Lambda by four, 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 five lambda by four, एक दो तीन चार पांच, ठीक है। तो ये जो डिफरेंट डिफरेंट लेंथ हैं जो रेजोनेंस करा रही हैं, जिस पे लाउड साउंड आ रहा है, पहली लेंथ क्या है बेटा? लैम्डा बाई फोर, दूसरी क्या है? थ्री लैम्डा बाई फोर, तीसरी क्या है? फाइव लैम्डा बाई फोर, है ना। Is the same as closed end pipe, right. पहली आ रही लैम्डा बाई फोर पे, दूसरी थ्री लैम्डा बाई फोर पे और तीसरी फाइव लैम्डा बाई फोर पे, राइट। तो अगर हम बात करें बेटा तो एल वन है आपकी लैम्डा बाई फोर, एल टू आपकी आ रही है थ्री लैम्डा बाई फोर और एल थ्री आपकी आ रही है फाइव लैम्डा बाई फोर। ये किसकी लेंथ है बेटा? एयर कॉलम की लेंथ है, वाटर की लेंथ नहीं है। कई बार क्वेश्चन कंफ्यूज करने के लिए वाटर की लेंथ दे देता है, है ना, याद रखना बेटा, ये किसकी लेंथ है? एयर कॉलम की। कई बार वो वाटर की लेंथ दे देगा, तब क्या करोगे? टोटल ट्यूब की लेंथ में से वाटर की लेंथ माइनस करके एयर कॉलम, है ना। आप यहां से एल फोर भी नहीं बता ही सकते हो मेरे ख्याल से, है ना। सो ऑन, एल फोर आपका कितना हो जाएगा? Seven lambda by four and dash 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 dash, है ना। एनथ पे अगर आप देखोगे तो कितना हो जाएगा? Two four eight minus one, two N minus, चलो एन का नहीं निकालते, यहीं पे छोड़ देते हैं, L four L five and so on. Overall मैं क्या बताना चाह रहा हूं, ओवरऑल मैं आपको ये बताना चाह रहा हूं कि L one is to L two is to L three is to L four का क्या रेशियो है? One is to three is to five is to seven, यही रेशियो है एयर कॉलम की लेंथ का। क्लियर है सभी को? चलो सवाल करते हैं। दो हज़ार सोलह क्या सवाल है? An air column closed at one end and open at other, closed air column हो गया, resonates with a tuning fork when the smallest length of the air column is fifty centimeter. The next larger length of the air column resonating with the same tuning fork. तो बेटा क्या बोल रहा है? An air column है ना, closed at one end, Smallest length of the column is 50, तो स्मॉलेस्ट लेंथ मतलब ये वाली कहानी होगी। ये बोल रहा है कितना है, एल वन पचास। नेक्स्ट लेंथ कितनी होगी बेटा, एल टू कितना होगा, थ्री टाइम्स ऑफ एल वन, तो कितना हो जाएगा पचास इंटू तीन, कितना हो जाएगा डेढ़ सौ। बोलो सभी को आ गया, one is to three is to five, है ना, क्लियर। आगे बढ़ा जाए, क्वेश्चन नंबर सेवन, दो हजार अट्ठारह। जरा ध्यान से देखना, अच्छा सवाल है थोड़ा सा ये, दो हजार अट्ठारह। चलें सभी लोग ट्राई करें इसको। क्या है, A tuning fork is used to produce resonance in a glass tube. अच्छा अपन ने देख लिया है तो A tuning fork is used to produce resonance in a glass tube. The length of the air column in this tube can be adjusted by a variable piston. आप length of air column को चेंज कर सकते हो, ठीक है। The length of the air column in this tube can be adjusted by a variable piston. Length of air column को अपन वेरी कर सकते हैं। At room temperature two successive, देखो सवाल आ गया यहाँ पे, at room temperature two successive resonances are produced at 20 centimeter and 23 centimeter, 73 centimeter of column length. दो सक्सेसिव रेजोनेंस मिल रहे हैं, एक 20 पे एक 73 पे। If the frequency of the tuning fork is इतना, the velocity of sound in air at 27 degree Celsius. सवाल ये पूछ लिया इन्होंने। अच्छा ध्यान से देखो क्या बोल रहे हैं ये, ये बोल रहे हैं आ, कि two successive resonance are produced at, तो एक रेजोनेंस आपका कहां पे हुआ है 20 सेंटीमीटर पे, और इसके जस्ट अगले वाला मोड ऑफ वाइब्रेशन, इसके just next mode of vibration कहां पे है, 73 सेंटीमीटर पे है। और फ्रीक्वेंसी बता रखी है ट्यूनिंग फॉर्क की, और पूछा क्या है आपसे, स्पीड ऑफ साउंड पूछा है। तो बेटा स्पीड ऑफ साउंड क्या होगा, F into lambda, V is equals to F lambda, पिछले लेक्चर में आपने देखा था, V is equals to F lambda, पिछले लेक्चर में आप देख चुके हो। तो बेटा मेरे को F तो पता है, है ना, F तो नोन है, लैम्डा नहीं पता, लैम्डा पता चल जाए तो V पता चल जाएगा। अब इस इंफॉर्मेशन से लैम्डा निकालना। अब मेरी बात ध्यान से सुनो, मेरी बात ध्यान से सुनो। L one is to L two is to L three is to L four क्या रेशियो था बेटा, one is to three is to five is to seven, ऐसी कुछ रेशियो था, राइट। अगर अपन देखें कि क्या रेशियो है, अगर अपन देखें क्या रेशियो है, L one is to L two is to L three, है ना, इज टू डैश डैश, क्या रेशियो है, one is to three is to five is to seven, कुछ ऐसा ही रेशियो है, राइट।
कुछ यही रेशियो है। और एल वन कितना था, लैम्डा बाई फोर, अगर याद करो तो आप, और ये कितना थ्री लैम्डा बाई फोर, ये कितना फाइव लैम्डा बाई फोर, ये कितना सेवन लैम्डा बाई फोर, राइट, ये तो है lambda by four, three lambda by five, lambda by four, seven lambda by four, है ना, कुछ ऐसा रेशियो चल रहा था, राइट। तो अगर अपन आ-, यहाँ आके कहीं देखें तो एन लैम्डा बाई फोर अगर कोई एक पर्टिकुलर लेंथ है तो इसके नेक्स्ट लेंथ बेटा कितनी होगी बताएँ। अगर हम मान लेते हैं कि ये एन लैम्डा बाई फोर है तो इसकी नेक्स्ट लेंथ कितनी होगी बेटा? देखो पहली लेंथ लैम्डा बाई फोर, दूसरी थ्री लैम्डा बाई फोर, तीसरी पांच लैम्डा बाई फोर, फिर चौथी सात लैम्डा बाई फोर, फिर कोई होगी जो एन लैम्डा बाई फोर। तो इसके नेक्स्ट वाली कितनी होगी बेटा? N plus two lambda by four, right. अगर ये वाला एन लैम्डा बाई फोर है, है ना, इसके और इसके में क्या फर्क होगा बेटा? इसके और इसके में क्या फर्क होगा? इसके और इसके में एक पूरे सेगमेंट का फर्क होगा, है ना, एक पूरे सेगमेंट। मान लो ये ऐसा कुछ है, जस्ट सपोज कर लो ये ऐसा है, तो इसमें कितने होंगे? इस, ऐसा है तो इसमें यही तो होगा, इसमें एक दो तीन, सॉरी, अगर एक दूसरे से नेक्स्ट है बेटा, अरे कहां गया, एक दूसरे से नेक्स्ट है तो कितना ही डिफरेंस होगा, यही तो होगा, इससे एक ज्यादा, राइट। तो ये कितना हो गया, आ, दो दो चार एक पांच लैम्डा बाई फोर, ये कितना हो गया, दो दो चार दो छह एक सात, सात लैम्डा बाई फोर, ये फाइव लैम्डा बाई फोर, तो ये सेवन लैम्डा, भाई एक नेक्स्ट में एक ही तो बढ़ेगा सेगमेंट। हाँ क्या बोल रहा है, कैसे हैं, टू सक्सेसिव, सक्सेसिव में कितना बढ़ेगा, एक ही तो सेगमेंट बढ़ेगा। तो अगर ये जैसे इसको ले लिया मैंने दो दो चार एक पांच, पांच लैम्डा बाई फोर, तो ये कितना हो जाएगा सात, एन प्लस टू, है ना। सो अगर एन लैम्डा बाई फोर बीस के बराबर, तो N plus two lambda by four तिहत्तर के बराबर। तो अगर एन लैम्डा बाई फोर बीस के बराबर, तो N plus two lambda by four किसके बराबर, तिहत्तर के बराबर, है ना। अपने को क्या चाहिए, एन चाहिए क्या, अपने को लैम्डा की वैल्यू चाहिए। तो एक काम करते हैं, इसको एक्सपैंड कर लेते हैं बेटा, N lambda by four plus two lambda by four is equals to seventy three लिख सकते हैं, N lambda by four two lambda by four, N lambda by four की वैल्यू बीस है बेटा, ये उधर जाके माइनस हो जाएगा फिफ्टी थ्री, ये हो गया lambda by two, two two जा फोर, ट्वेंटी उधर माइनस हो गया, seventy three minus twenty fifty three, lambda हो गया एक सौ छह सेंटीमीटर। बेटा अब स्पीड ऑफ साउंड आप खटाक से निकाल सकते हो, v is equals to F lambda. F कितना गिवन है बेटा जी आपको, हम्म, सॉरी एफ कितना गिवन है 320, सो 320 इंटू लैम्डा कितना है 106 सेंटीमीटर, क्योंकि ये सेंटीमीटर में लेंथ थी, सो 106 बटे 100 कर दो, ये 0 से 0 कैंसिल, मल्टीप्लाई करके देख लो बेटा कितना हो जाएगा, 32 इंटू सिक्स, सिक्स टू ज़ा एटीन, और कर लेते हैं एक सौ छः इंटू बत्तीस, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, वन टू वन ज़ा थ्री, सिक्स ज़ा एटीन, वन और ये थ्री, तो दो नौ तीन तीन, थ्री थ्री नाइन टू बटे टेन। क्लियर है? अब लग रहा हो यार कितना कॉम्प्लेक्स है सर ये, ये कितना कॉम्प्लेक्स सवाल था। Speed of sound from resonance tube, खत्म खत्म। V is equal to two F L two minus L one, और एल टू एल वन क्या होगा? सक्सेसिव लेंथ्स होंगी। खत्म खत्म, अप्लाई करो। V is equal to two F L two minus L one, ये सक्सेसिव रेजोनेंस लेंथ, एफ की वैल्यू 320, कहां लगाओगे बेटा? रेजोनेंस ट्यूब में स्पीड ऑफ साउंड निकालने का तरीका होता है, ठीक है। हम्म, एल टू कितना है अपना 73, एल वन कितना है 20, और बेटा ये सेंटीमीटर में है, है ना, ये सेंटीमीटर में लेंथ थी ना, तो मीटर में तो कन्वर्ट करोगे ही, कितना हो जाएगा 53, हो गया खत्म, वही तो है पूरा, टू थ्री ज़ा सिक्स, टू फाइव ज़ा टेन, सेम आएगा आंसर।
क्लियर है? सक्सेसिव लेंथ लेते हैं, successive length, two F L two minus L one, successive length. और नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर 8, उड़ीसा 2019 का, 2019 का सवाल है डियर फ्रेंड। चलो देखते हैं। A tuning fork with frequency 800 hertz produce resonance in a resonance column with upper end open and lower end closed by water surface. पूरी कहानी वही है जो हमें चाहिए। A tuning fork with frequency 800 hertz produces resonance in a resonance column tube with upper end open and lower end closed by water surface. Successive resonance are observed at lengths 9.75, 31.25, 52.75. The speed of sound in air is. Mentos से कर सकते हैं इसको अपन, सीधा मेंटोस लगा सकते हैं, मेंटोस मेथड लगाएँगे अपन, क्या हो जाएगा, V is equals to two F L two minus L one. L two L one क्या होती है, successive resonance length. Successive resonance length में ये दोनों भी ले सकते हो, ये दोनों भी ले सकते हो, इसको इसको मत लेना, ये सक्सेसिव नहीं हुई, एक के बाद एक। तो ये दोनों वैल्यूज भी चूज कर सकते हो, ये दोनों भी चूज कर सकते हो। टू इंटू एफ कितना है बेटा जी, 800, L two minus L one, इसमें से ये माइनस कर लिया जाए या इसमें से, जो इसमें से ये माइनस कर लेता हूँ, 31.25 माइनस 9.75, किसमें, सेंटीमीटर में, तो ये 100 से डिवाइड भी होगा, ठीक है, 100 से डिवाइड हुआ, डबल जीरो डबल जीरो कैंसिल हो गया। टू इंटू एट इंटू पाँच में से 5 गया 0, 12 में से 7 गया 5, जाएगा 10, 10 में से 9 गया 1, और ये हो जाएगा 2, 21.50, टू इंटू twenty one point five zero, so two five ज़ा टेन बन गया हासिल, टू वन ज़ा टू वन थ्री, टू टू ज़ा फोर, फोर्टी थ्री पॉइंट जीरो इंटू एट, एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर, एट फोर ज़ा थर्टी टू और टू थ्री फोर्टी फोर, खत्म। क्लियर? क्लियर? अब इसको आप मेथड से भी कर सकते हो, कोई मना ही नहीं, इसको आप कॉन्सेप्ट से भी कर सकते हो, कॉन्सेप्ट से भी सही आएगा बेटा। अगर एन लैम्डा बाई फोर को हम 9.75 लें तो n plus two lambda by four किसके बराबर होगा, 31.25 के, and n plus four lambda by four किसके बराबर हो जाएगा बेटा, 52.75 के। आप यहां से लैम्डा निकाल लो, एफ आपको पता है, यू कैन फाइंड वी। क्लियर है? चलो नेक्स्ट, अब अपन आ गए ओपन ऑर्गन पाइप। अभी क्लोज्ड ऑर्गन पाइप था, अब ओपन ऑर्गन पाइप। एक बार ऑर्गन पाइप हो जाए तब आपको ब्रेक दूँगा, ठीक है, थोड़ी देर और पढ़ लो।
ऑर्गन पाइप करके ब्रेक लेंगे, फिर आके अपन बीट्स और डॉपलर इफेक्ट कर लेंगे, ठीक है। ओपन ऑर्गन पाइप बेटा कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ भी क्या बनेगा, एंटी नोड, यहाँ भी क्या बनेगा, एंटी नोड। और किसका एंटी नोड है बेटा, ये डिस्प्लेसमेंट का, है ना। सभी को समझ में आ रहा है कि ओपन एंड पे क्या बनता है, बार बार बताने की जरूरत ही नहीं मेरे ख्याल से। डिस्प्लेसमेंट का एंटी नोड और प्रेशर का नोड एंड वाइस वर्सा, ठीक है। क्लोज एंड पे समझ ही गए, अब तो क्लोज एंड है भी नहीं आखिर, ठीक है। चलो फंडामेंटल टोन, तो बेटा फंडामेंटल टोन में यहाँ भी एंटी नोड होगा, यहाँ भी एंटी नोड होगा। अब बेटा दोनों एंटी नोड कैसे हो सकते हैं, बीच में कहीं नोड होगा तभी तो दो एंटी नोड कैसे बन सकते हैं ऐसे खुले खुले। तो यहाँ बीच में एक नोड ले लिया मैंने, राइट। ये लेंथ हो गई एल। अब बेटा ये कितना होगा, लैम्डा बाई फोर, ये कितना होगा, लैम्डा बाई फोर, तो ये कितना हो गया, two lambda by four, right, है ना। So two lambda by four बराबर एल, यहां से लैम्डा कितना हो गया, four L by two, right, या टू एल बोल सकते हैं सीधा। बेटा फ्रीक्वेंसी कितनी हो जाएगी, वी बटे लैम्डा, सो वी बटे टू एल। तो ये हो गई बेटा इसकी फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी या फर्स्ट हार्मोनिक कितनी, वी बटे टू एल। तो ओपन में वी बटे टू एल आता है, क्लोज्ड में वी बटे फोर एल आता है। अब ये बात यहीं की यहीं याद हो जाए तो बेटर है। क्लोज में क्या आता है, वी बटे फोर एल, और ओपन में क्या आता है, वी बटे टू एल फंडामेंटल। कैसे याद रखेंगे सर, बड़ा आसान है, देखो बड़ा आसान है। ओपन में क्या आता है, वी बटे क्या आ रहा है, टू एल, और क्लोज्ड में क्या आ रहा है, वी बटे फोर एल फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी। बेटा ओपन ऑक्सीजन, ओपन देखो ऑक्सीजन, ऑक्सीजन की बेटा कितने बॉन्ड बनाता है, डबल बॉन्ड बनाता है, तो ओ के डबल बॉन्ड, इसकी वैलेंसी कितनी हो गई, टू, तो यहाँ टू लगा दिया। क्लोज्ड कार्बन से स्टार्ट हो रहा है, बेटा कार्बन कितने बॉन्ड बनाता है, चार बॉन्ड बनाता है, तो नीचे फोर एल आ गया। याद रहेगा, वरना हमेशा कंफ्यूज रहोगे, ठीक है। ओपन, ओपन में क्या, वी बटे टू एल, तो ओपन ओ से स्टार्ट हुआ, ऑक्सीजन के कितने बॉन्ड बनाता है, दो बॉन्ड, वैलेंसी टू है तो टू एल लगा दिया, केमिस्ट्री जोड़ दी थोड़ी सी। क्लोज की बात करें बेटा, सी से स्टार्ट हुआ, कार्बन की वैलेंसी चार है तो नीचे चार एल लगा दिया, क्लियर, ठीक है। तो वी बटे टू एल इसकी फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी है। आगे बढ़े, ठीक है, चलो अब आया फर्स्ट ओवरटोन। जरा फर्स्ट ओवरटोन देखते हैं। यहां पे एंटी नोड, यहां पे एंटी नोड। पहली बार यहां पे एक ही नोड था, अब दो नोड लाने पड़ेंगे, तो एक नोड ये ले लिया मैंने, एक नोड ये ले लिया मैंने, ठीक है, दो नोड तो लाने ही पड़ेंगे भाई।
ठीक है, टर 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 टर, ये बनेगी कहानी। लेंथ हो गई एल बेटा, lambda by four, lambda by four और ये दो लैम्डा बाई फोर, यानी चार लैम्डा बाई फोर मुझे दिखाई पड़ रहे हैं। मेरे को तो चार लैम्डा बाई फोर दिखाई पड़ रहे हैं। Lambda by four, lambda by four, lambda by four, lambda by four, तो मेरे को दिख गए चार लैम्डा बाई फोर। चार लैम्डा बाई फोर बराबर एल, तो लैम्डा किसके बराबर हो गया? एल के बराबर हो गया। फ्रीक्वेंसी कितनी होगी बेटा? वी बटे लैम्डा, लैम्डा एल के बराबर, तो वी बटे एल है। ऊपर नीचे टू से मल्टीप्लाई कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। टू वी बटे टू एल, वी बटे टू एल बेटा क्या थी? फर्स्ट हार्मोनिक, तो ये कितनी हो जाएगी? सेकेंड हार्मोनिक, है ना। तो बेटा यहाँ पे आप देख रहे हो first overtone is equals to second harmonic, तो यहाँ पे आपको सेकेंड हार्मोनिक मिलती है। ओपन इज ओपन, ओपन में सब है, इवन भी है ऑड भी है। क्लोज थोड़ा कंजूस था, वो सिर्फ क्या देता था? ऑड हार्मोनिक्स देता था। ओपन में सब है बेटा, इवन हार्मोनिक भी मिलेगी और ऑड हार्मोनिक भी मिलेगी, पर क्लोज में सिर्फ क्या मिलती है आपको? क्लोज में क्या मिलती है? सिर्फ ऑड हार्मोनिक। तो two F, first overtone is two F one, जो एक्सपेक्टेड होता है हमें। चलो सेकंड ओवरटोन भी चेक कर लेते हैं एक बार। यहाँ पे एंटी नोड, यहाँ पे एंटी नोड। अब बीच में कितने नोड आ जाएँगे बेटा? यहाँ दो थे, यहाँ तीन लाने पड़ जाएँगे, एक दो तीन, ठीक है। ये ऐसा बनेगा, lambda by four, two lambda by four, two lambda by four, lambda by four, दो दो चार एक पांच, तो पांच लैम्डा बाई फोर मेरे को दिख रहे हैं। गलत है क्या कुछ? दो दो चार एक पांच एक छह दिख रहे हैं, बल्कि सॉरी छह लैम्डा बाई फोर है ना, तो six lambda by four I can see. Six lambda by four is equals to L, lambda is equals to four L by six, right. Two से कट जाएगा टू एल बाई थ्री। तो बेटा यहां से F is equals to V बटे lambda, lambda is two L by three. ध्यान से देखो बेटा F क्या आ गया, थ्री टाइम्स ऑफ V बटे टू एल, और V बटे टू एल क्या है बेटा? ओपन की फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी है। सो F सेकेंड ओवरटोन कितना हो गया? Three times of F one. First overtone क्या था? Two F one, second overtone three F one, third overtone four F one. इसमें ऑड हार्मोनिक भी है और इवन हार्मोनिक भी है।
ठीक है, odd and even harmonics both present. Harmonics in open organ pipe, तो बेटा इसमें तो सभी हैं। फंडामेंटल की बात करें हम, फर्स्ट हार्मोनिक, ठीक है, एफ वन अपना कितना है, वी बटे टू एल, ये अब आपको याद रखना है, याद रहेगा। ओपन में क्या है, टू एल है, ऐसे याद रखोगे, ओपन में टू, ऑक्सीजन की वैलेंसी टू होती है, क्लोज में चार, कार्बन की वैलेंसी चार होती है। दूसरी बात बेटा यहां पे एफ फर्स्ट ओवरटोन कितना है, सेकेंड हार्मोनिक है। एफ सेकेंड ओवरटोन क्या है, थर्ड हार्मोनिक हो जाएगा, है ना। एफ थर्ड ओवरटोन क्या हो जाएगा, फोर्थ हार्मोनिक हो जाएगा, यानी एफ एनथ ओवरटोन बेटा क्या हो जाएगा, एन प्लस वन एथ हार्मोनिक हो जाएगा। क्लियर है? First overtone is second harmonic, second overtone is third harmonic, third over fourth harmonic, nth क्या हो जाएगा, N plus one into F one. दो हजार तेरह, if we study the vibration of a pipe open and, ये आप खुद से बताएं मुझे, आप बताइए, मैं नहीं हेल्प करूंगा। देखो इतनी देर पढ़ाया आपको कुछ समझ में आया कि नहीं। If we study the vibration of a pipe open at both ends, then which of the following statement is not true? इसमें से क्या सही नहीं है, है ना। Open, if we study the open at both ends, open end will be anti-node. हाँ सही बात है, ओपन एंड पे क्या होता है, एंटी नोड होता है। इज नॉट ट्रू, बेटा ध्यान से क्वेश्चन पढ़ लो, ये तो सही है, open end is anti node. Odd harmonics of the fundamental frequencies will be generated, बताओ ये गलत है कि सही है? बी, बेटा ऑड तो जनरेट होंगी, मनाही थोड़ी ना है, ऑड भी होगी इवन भी होगी, गलत कैसे हुआ? ये थोड़ी ना लिखा है ओनली ऑड, ऑड जनरेट होंगी, यस होंगी, कई बच्चे बी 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 बोल रहे हैं, यहां ओनली ऑड लिखा है क्या? ऑड तो बनेगी ना, ऑड भी मिलेगी इवन भी मिलेगी। ये कह रहे हैं ऑड मिलेगी, हम कह रहे हैं हाँ मिलेगी। ओनली ऑड आर जनरेटेड लिखा होता तो गलत होता, ये तो करेक्ट है, ये भी करेक्ट है। बात समझे? नेक्स्ट, आज आप खुश क्यों नहीं हो? मैं बहुत खुश हूं आज। अलग अलग माहौल होता है, टीचर भी एक इंसान होता है, उसके भी जीवन होते हैं, अलग अलग माहौल होता है, रोज पढ़ाने का अलग अलग तरह का मन करने लगता है, है ना। आज थोड़ा सा मध्यम मध्यम वाला मीठा मीठा वाला पढ़ा रहे हैं, किसी दिन उछलते हुए पढ़ाते हैं, है ना, किसी दिन डांट के पढ़ाते हैं। अल्टीमेट टाइम क्या होता है, पढ़ाना। चलो, all harmonics of the fundamental frequencies will be generated, सही बात है, सारे हार्मोनिक्स जनरेट होते हैं, फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ, सही है। नेक्स्ट क्या है, pressure change will be maximum at both ends.
प्रेशर चेंज, यहाँ पे डेल्टा पी कैसा होगा बेटा? Pressure change will be maximum. बेटा यहाँ पे क्या बनता है? यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट का एंटीनोड बनता है। इसका मतलब यहाँ प्रेशर का डिस्प्लेसमेंट का एंटीनोड बनता है, इसका मतलब यहाँ प्रेशर का नोड बनेगा, यानी यहाँ पे डेल्टा पी क्या होगा? Zero. Pressure change will be maximum at both ends. ये बेटा फॉल्स हो गया, बाकी सब ट्रू था। क्लियर हुआ बात? तो आंसर होगा आपका डी। बी वाला देख के तुरंत मार के भाग आते हैं, बोल रहा है ऑड हार्मोनिक्स ऑफ दी, हाँ भाई ऑड जनरेट होगी, इवन भी होगी, ओनली ऑड लिखता तो गलत होता है ना। चलो नेक्स्ट, समरी ऑर्गन पाइप, और समराइज करते हैं फिर सवाल करके आपको ब्रेक देता हूं पहला बढ़िया सा समरी ऑर्गन पाइप। चलो इस तरफ ले लेते हैं क्लोज्ड, इस तरफ ले लेते हैं ओपन, एक तरफ क्लोज्ड एक तरफ ओपन। तो क्लोज्ड की बात करें बेटा, फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी सी यानी फोर एल, तो वी बटे फोर एल। ओवरटोन की बात करें बेटा, फर्स्ट ओवरटोन सीधा कहां पहुंच जाते हैं, three times of F one, clear है ना। सेकेंड ओवरटोन कहां पहुंच जाएंगे, फाइव टाइम्स ऑफ एफ वन, है ना। थर्ड ओवरटोन पे ये कहां पहुंच जाएंगे, सेवन टाइम्स ऑफ एफ वन, है ना। और एनथ ओवरटोन पे बेटा ये कहां पहुंच जाएंगे, बोलो, N plus, sorry two N plus one, N plus two लिख दिया मैंने, two N plus one into F one, right. Open की बात करें बेटा, ओपन में फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी क्या है, ओ टू, सो वी बटे टू एल, ठीक है। फर्स्ट ओवरटोन की बात करें तो सेकंड हार्मोनिक, है ना। सेकंड ओवरटोन की बात करें तो थर्ड हार्मोनिक, एकदम सिस्टम से चल रहा है ये। थर्ड ओवरटोन की बात करें तो फोर्थ हार्मोनिक, एकदम सिस्टम से। और एनथ ओवरटोन की बात करें तो <clears throat> ये क्या है, N plus one th harmonic. ये क्या होते हैं, two N plus one th harmonic. Clear है, ये two N plus one th और वो एनथ। क्लियर है, आगे बढ़ा जाए। चलो सवाल 2015, अब दोनों पाइप को इन्वॉल्व करेंगे हम लोग, ठीक है। क्या है, the fundamental frequency of a closed organ pipe of length 20 centimetre is equal to the second overtone of an organ pipe open on both ends. क्या बोल रहा है, the fundamental frequency of closed organ pipe, है ना, F one of closed organ pipe is equal to the second overtone of open, of open organ pipe, the length of the organ pipe open at both ends, इसकी लेंथ नहीं पता बेटा। F1 ऑफ क्लोज्ड, क्लोज्ड की 1 कितनी होती है, क्लोज्ड मतलब कार्बन मतलब 4, तो ये हो जाएगी V बटे फोर एल, और यहाँ पे C लिख दे रहा हूं क्लोज्ड की length. Second overtone of open, बेटा ओपन तो खुला है, ओपन तो खुला है, उसमें सब अलाउड है। सेकेंड ओवरटोन मतलब थर्ड हार्मोनिक, सो 3, अच्छा, और ओपन में बेसिक 3 टाइम्स ऑफ इसकी basic frequency, 3 F one of open, right, 3 F one of open. और एफ वन ऑफ ओपन क्या होगा बेटा, V बटे टू एल, ऑक्सीजन के डबल बॉन्ड, सो V बटे four L C is equal to 3 V बटे टू एल ओपन। यहां से V V कैंसिल हो जाएगा, 1 upon four into length of closed is equal to 3 upon two into length of open. Two one जा टू, टू टू जा फोर। अपने को क्या दी है, क्लोज्ड की लेंथ दे रखी है 20 centimetre, so 1 upon two into twenty is equal to 3 upon length of open. तो लेंथ ऑफ ओपन हो जाएगा 40 इंटू तीन, एक सौ बीस सेंटीमीटर। सभी का करेक्ट आया है सी, क्लियर? हाँ, ब्रेक दूंगा, 15 मिनट का दे दूंगा, ठीक है, बट यहां एक, एक पार्ट खत्म करके जाते हैं ना, अभी एकदम बढ़िया टच फ्रेश बना हुआ है, फिर मजा नहीं आएगा। चलो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। और अगला पार्ट अपने आप में इंडिपेंडेंट है, बीट्स पढ़ेंगे पूरी और डॉपलर इफेक्ट पढ़ेंगे, मजा आ जाएगा आपको। 2018 देखो लगातार सवाल आ रहे हैं यहाँ के, 2018 में क्या आया, दोनों को मिलाया। बेसिक सवाल, the fundamental frequency in an open organ pipe, क्या बोल रहा है, फंडामेंटल यानी F1 किसका, ओपन का। The fundamental frequency in an open organ pipe, fundamental मतलब F1 है ना, is equal to the third harmonic of a closed organ pipe. क्या लिख रहा है, is equal to the third overtone नहीं बेटा, ओवरटोन नहीं, third harmonic of closed, third overtone नहीं बोला, थर्ड हार्मोनिक बोला बेटा। ओपन का F1, ओपन मतलब 2, V upon 2 length of open. Third harmonic बेटा, थर्ड हार्मोनिक लिखा तो थ्री एफ वन। जब ओवरटोन लिखे तब सोचो भी, हार्मोनिक का मतलब तो फंडामेंटल के कितने टाइम्स, थर्ड हार्मोनिक मतलब 3 टाइम्स ऑफ F1 ऑफ क्लोज्ड। खत्म बेटा, V upon 2 length of open, 3 times of F1 of close, close का F1 कितना होता है, 4 आता है, है ना, क्लोज कार्बन 4 वैलेंसी, 4 लेंथ क्लोज्ड, V V बेटा कैंसिल हो जाएगा, 1 upon 2 into length of open, V V cancel, 3 upon 4 into length of closed. किसकी लेंथ दे रखी है, if the length of the closed organ pipe is 20, close की लेंथ दी है 20 मेरे को, टू वन जा टू, टू टू जा फोर, 1 upon length of open, 3 upon 2 into length of closed is 20। Length of open कितनी हो जाएगी बेटा, इधर गया इधर गया, चालीस बटे तीन, थ्री वन ज़ा थ्री, टेन, थ्री थ्री ज़ा nine, ten, thirteen point three centimetre, thirteen point three centimetre. तो thirteen point two will be the correct option. Clear है? चले आगे बढ़े। इसी में गलतियां होती हैं, इसको ध्यान से करना है एकदम। चलो नेक्स्ट करें। इसीलिए मैं कह रहा हूं practice sheet, practice sheet is must. Practice sheet में आपको सवाल मिलेंगे इसके और सारे, और उनको प्रैक्टिस कर करके ही आप स्ट्रांग बनोगे। चलो सवाल करते हैं। 2016 क्या है? The second overtone of an open organ pipe, F second overtone of open organ pipe has the same frequency as the first overtone of a closed pipe. चलो भैया पहले तो इसको सॉल्व करना पड़ेगा। सेकेंड ओवरटोन ओपन, ओपन में क्या है बेटा? ओपन इज ओपन, ऐसे याद रखना है, याद ऐसे ही रखना है। ओपन इज ओपन, खुला है, उसमें इवन भी है ऑड भी है। सेकेंड ओवरटोन थर्ड हार्मोनिक, तो थ्री एफ वन ओपन। अब बेटा क्लोज्ड, क्लोज्ड में क्या कहानी है? सिर्फ ऑड हार्मोनिक्स होती है, है ना। तो फर्स्ट ओवरटोन यानी तीसरे पे पहुंच जाएंगे भाई, फंडामेंटल होता है F one, first overtone two N plus one. अब देखो फॉर्मूला मेरे को भी पता है, शायद तुम्हें याद रहे ना रहे, पर दिमाग में ये याद रहे क्लोज के अंदर क्या होता है यार, क्लोज के अंदर सिर्फ odd harmonic, first overtone third harmonic. So ये three F one of closed, बेटा थ्री थ्री कैंसिल हो गया। एफ वन ओपन का होता है वी बटे ओ मतलब ऑक्सीजन, टू लेंथ ओपन है ना, ऑक्सीजन के लिए डबल बॉन्ड, थ्री थ्री कैंसिल हो गया, F one of closed V बटे क्लोज कार्बन, कार्बन की चार valency, four length of closed, V V cancel. अपने को क्या दिया है? क्लोज्ड पाइप की लेंथ एल दे रखी है, ये लेंथ पता है अपने को, V V cancel, one upon two into length of open is equals to one upon four into length of closed L. Length of open निकालना है, टू वन जा टू, टू टू जा four, length of open is equals to two L आ रहा है यार मेरा, तो आपका भी टू एल आ रहा है क्या? सभी का टू एल, मतलब करेक्ट है हम सब, बहुत बढ़िया, क्लियर है। तो इस तरह से स्टेप बाय इसको याद रखना, वरना ऑर्गन पाइप ना दिमाग से निकल जाता है। वेरी इजी, क्लियर है। अपन बीट से पहुंच गए, अब अपन ब्रेक ले सकते हैं। बारह मिनट का ब्रेक लेते हैं यार, बारह मिनट बहुत होते हैं ना, बेवजह लेक्चर की लेंथ बढ़ती है, बाद में बच्चा देखने आता है डर जाता है, सोचता है सात घंटे लेक्चर, अब उसको पता ही नहीं सात घंटे लेक्चर में तो ब्रेक है यार आधा घंटा तो।
इसके बाद बेटा हम लोग क्या करेंगे, इसके बाद हम लोग बीट्स करेंगे और बीट्स के बाद हम लोग करेंगे डॉपलर इफेक्ट। और एग्जॉस्टिव सवाल कराने वाला हूं यहाँ पे, कुछ बचेगा नहीं इसमें से, पूरा खत्म करा देंगे, ठीक है। तो मिलते हैं बारह मिनट के बाद।
वेलकम एवरीवन। अब हम लोग पढ़ेंगे बीट्स और उसके बाद पढ़ेंगे हम लोग डॉपलर इफेक्ट। ठीक है, दोनों बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं नीट के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें। ठीक है, सवाल बहुत होते हैं यहाँ से और यहाँ के सवाल सॉल्व करते हैं। अपन स्टार्ट करते हैं बीट से। ठीक है, so let's start from beats. बेटा बीट्स क्या होता है, स्टार्ट करते हैं बीट से, इसके बाद डॉपलर इफेक्ट देखना है। बेटा बीट्स क्या होता है, इंटरफेरेंस ही होता है। ठीक है, किसका interference? Of sound waves. Sir interference तो कल भी पढ़ा था हम लोगों ने, कंस्ट्रक्टिव, डिस्ट्रक्टिव, उसके बाद क्या पढ़ा था? स्टैंडिंग वेव। स्टैंडिंग वेव भी तो इंटरफेरेंस से ही आई थी, अगर याद करो। स्टेशनरी वेव कैसे आई थी? Interference of two waves travelling in opposite direction, ये कंडीशन थी अगर याद हो तो। स्टेशनरी वेव की ये कंडीशन थी कि दो वेव्स कैसी हों, ट्रैवलिंग इन अपोजिट डायरेक्शन, और सेम मीडियम में होती थी, स्पीड सेम, और फ्रीक्वेंसी सेम होती थी, और वेवलेंथ सेम होती थी, है ना, और क्या सेम होता था, एम्पलीट्यूड सेम होता था। ये सारी कंडीशन हमने लगा रखी थी स्टेशनरी वेव के बनने के लिए। आज हम लोग बीट्स करेंगे। बीट्स भी एक इंटरफेरेंस है साउंड वेव्स का ही। ठीक है, अब किस तरह का इंटरफेरेंस होता है ये देखते हैं। बीट्स, द सुपरपोजिशन, सुपरपोजिशन मतलब इंटरफेरेंस है ना, द सुपरपोजिशन मतलब दो वेव्स हो गई, सुपरपोज करेंगी, सुपर इंपोज करेंगी। The superposition of two sound waves having small difference in frequency. दो साउंड वेव्स हों और उनमें क्या हो बेटा, स्मॉल डिफरेंस इन फ्रीक्वेंसी हो, है ना, छोटा डिफरेंस हो फ्रीक्वेंसी में, is called beats of two sound waves. और बेटा ये दो साउंड वेव कैसी होनी चाहिए, ट्रैवलिंग इन सेम डायरेक्शन, इसमें ये डिफरेंस है, है ना। जब हम बात करते हैं स्टेशनरी वेव की या स्टैंडिंग वेव की, तब हम बोलते हैं दो वेव कैसे ट्रेवल कर रही हो, अपोजिट डायरेक्शन में। और यहां पे कैसे ट्रेवल होना चाहिए बेटा, बीट्स के अंदर ट्रैवलिंग इन सेम डायरेक्शन, ये डिफरेंस हो गया, ट्रैवलिंग इन सेम डायरेक्शन। ठीक है, चलो ये देखो आ गया स्टैंडिंग वेव्स और बीट्स में डिफरेंस क्या है। दोनों ही किससे बनते हैं बेटा, स्टैंडिंग वेव की बात करें चाहे बीट्स की बात करें, दोनों किससे बनते हैं, इंटरफेरेंस से।
दोनों ही किससे बनते हैं? इंटरफेरेंस से बनते हैं। स्टैंडिंग वेव में क्या होता है, जो दो वेव इंटरफेयर करती हैं, दोनों की फ्रीक्वेंसी सेम होती है, ओमेगा सेम हो जाता है, वी सेम होता है, लैम्डा सेम होता है, एम्पलीट्यूड सेम होता है, है ना। यहां पे क्या है बेटा, frequency is slightly different. Beats के अंदर दो वेव्स की फ्रीक्वेंसी में थोड़ा सा डिफरेंस होना चाहिए। दूसरी बात यहां पे क्या होता था स्टैंडिंग में, ट्रैवलिंग इन ऑपोजिट डायरेक्शन होती थी। याद करो, एक वेव इधर से आती थी, एक वेव इधर से आती थी, ट्रैवलिंग इन अपोजिट डायरेक्शन। और यहां क्या है बेटा, ट्रैवलिंग इन सेम डायरेक्शन। तो इस तरह से बीट्स और स्टेशनरी वेव को अपने दिमाग में आप सेपरेट करो, एग्जाम में तो कर ही लोगे, दिमाग में भी सेपरेट करो। स्टैंडिंग वेव भी इंटरफेरेंस से बनती हैं, दो waves travelling in opposite direction, frequency same होनी चाहिए। Beats, two waves travelling in same direction और फ्रीक्वेंसी में थोड़ा सा डिफरेंस। फ्रीक्वेंसी डिफरेंट नहीं बोलना कि फ्रीक्वेंसी डिफरेंट है, फ्रीक्वेंसी इज स्लाइटली डिफरेंट, छोटा सा डिफरेंस होगा। आइए देखते हैं बीट्स क्या होती हैं। ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन ऑफ बीट्स, आइए समझते हैं ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन क्या है। ये पहली वेव है y1, ये दूसरी वेव है y2। इनकी फ्रीक्वेंसी में थोड़ा सा फर्क है, ज्यादा फर्क नहीं होता, थोड़ा सा फर्क होता है, स्मॉल डिफरेंस है ना। दो हर्ट्ज का डिफरेंस है, चार हर्ट्ज का डिफरेंस है, दस हर्ट्ज का डिफरेंस है, बस हो गया, ठीक है। दो हर्ट्ज, तीन हर्ट्ज, पांच हर्ट्ज, चार हर्ट्ज, छह हर्ट्ज, आठ हर्ट्ज, दस हर्ट्ज, है ना, छोटा सा डिफरेंस है। अब देखो y1 और y2 को मैंने चलाया, सुपर इंपोज किया, कहीं बीच में ऐसी जगह आई जहां y1 का क्या है, पॉजिटिव मैक्सिमा, y2 का क्या है, नेगेटिव मैक्सिमा। Y1 का पॉजिटिव मैक्सिमा, y2 का नेगेटिव मैक्सिमा, दोनों सुपर इंपोज किए। एक तरफ ये कह रहा है ऊपर चलो पार्टिकल से, और ये कह रहा है पार्टिकल से नीचे चलो, मतलब एक कह ऊपर नीचे क्या, साउंड वेव्स तो आगे पीछे, ये कह रहा है पार्टिकल से आगे चलो और ये कह रहा है पार्टिकल से पीछे चलो। कैसा इंटरफेरेंस है बेटा ये? जब ये बोल रहा है पार्टिकल से ऊपर, ऊपर मतलब आगे, और ये कह रहा है पार्टिकल से नीचे, नीचे मतलब पीछे, ये कौन सा इंटरफेरेंस है? डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस। तो बेटा देखो यहां पे रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड जीरो दिखा दिया है, पर जरूरी नहीं जीरो हो। जीरो तो तब होगा जब दोनों का एम्पलीट्यूड सेम हो। बीट्स में ये कंडीशन नहीं होती है कि दोनों वेव्स का एम्पलीट्यूड हंड्रेड परसेंट सेम हो, अप्रोक्सीमेटली बराबर भी चलेगा, थोड़ा बहुत डिफरेंस भी चलेगा, ठीक है। कोई कंडीशन नहीं लगी है किताबों में, कहीं कंडीशन नहीं है कि एम्पलीट्यूड सेम होना चाहिए। सेम होता है तो बीट्स बहुत बढ़िया हो जाएगी। अगर एम्पलीट्यूड जितना बराबर होगा दो वेव का, बीट्स वाह क्या मधुर बीट सुनाई पड़ेगी। बीट मतलब क्या होता है? एम्बुलेंस, टीणू नीणू टीणू टीणू टीणू। अगर एम्पलीट्यूड में इतना डिफरेंस नहीं होगा तो कैसे सुनाई पड़ेगा? टीणू टीणू शार्प बीट तब सुनाई पड़ेगी जब एम्पलीट्यूड करीब करीब बराबर हो जाए, बट ऐसी कहीं कंडीशन नहीं है। तो मैंने बोला भाई इसने ऊपर उठाया, इसने नीचे, दोनों में कौन सा इंटरफेरेंस हुआ? डिस्ट्रक्टिव। तो यहाँ पे हो गया बेटा डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस, ठीक है, ठीक है। यहाँ पे क्या बन जाएगा बेटा? मिनिमा। क्या बन जाएगा? मिनिमा। यहाँ के मैं एम्पलीट्यूड की बात करूँ तो यहाँ पे बेटा ए रिजल्टेंट कितना होगा? A one minus A two हो जाएगा, राइट। ए रिजल्टेंट मिनिमा पे A one minus A two, अगर ए वन ए टू बराबर है तो ए रिजल्टेंट जीरो, टी टू खत्म, टी टू खत्म, है ना, यहाँ पे खत्म होने लगेगा। फिर कोई एक जगह ऐसी भी आई बेटा, यहाँ पे जब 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 ये भी कह रहे हैं ऊपर चलो, ये भी कह रहे हैं ऊपर चलो, ऐसी भी एक जगह आई, ठीक है ना, एक प्लेस ऐसी भी आई जब ये भी बोल रहे हैं ऊपर चलना है, ये भी कह रहे हैं ऊपर चलना है, तो बेटा इनके बीच में तब कैसा इंटरफेरेंस हो गया, इस जगह पे कैसा इंटरफेरेंस हो गया? कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस ना, इस पॉइंट पे कैसा हो गया? कंस्ट्रक्टिव हो गया। मतलब बेटा यहाँ पे क्या मिला मेरे को? मैक्सिमा मिला, है ना। इसको बहुत फील लेके आपको पढ़ना है तो आप पुराने लेक्चर यूट्यूब पे देख सकते हैं, यहाँ तो थोड़ा तेज चलेंगे हम लोग, आपको पता है अपन NEET के लिए ओरिएंटेड क्रैश कोर्स चला रहे हैं तो उसी के स्पीड से चलेंगे। अदरवाइज आपको इन डिटेल पूरी फील चाहिए तो आप यूट्यूब पे पुराने लेक्चर देख सकते हैं, बीट्स physics wallah क्लास 11th करके। आगे बढ़ते हैं। अब बेटा यहाँ पे रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड क्या होगा? मैक्सिमा पे A one plus A two हो जाएगा, ठीक। यहाँ से आपको इतनी चीज जाननी थी। पहली बात, दोनों वेव्स की फ्रीक्वेंसी क्या हो, थोड़ा सा डिफरेंस हो, एम्पलीट्यूड में डिफरेंस हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है। जहाँ पे डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होगा वहाँ पे मिनिमा आएगा, amplitude A one minus A two, और जहाँ पे कंस्ट्रक्टिव वहाँ पे maxima amplitude A one plus A two. अब देखो नंबर ऑफ बीट्स या बीट फ्रीक्वेंसी, है ना, नंबर ऑफ बीट्स या बीट फ्रीक्वेंसी। तो बेटा बीट फ्रीक्वेंसी का मतलब क्या होता है? बीट फ्रीक्वेंसी का मतलब होता है number of beats per second. कई लोग सोच रहे होंगे सर नंबर ऑफ बीट्स का मतलब क्या है? एक बीट क्या होती है? एक मैक्सिमा एक मिनिमा मिलके बनाते हैं एक बीट, है ना। वन बीट, बीट मतलब डुम डुम, is equals to one maxima plus one minima. So what is beat frequency? Number of beats per second. एक सेकेंड में कितने मैक्सिमा और कितने मिनिमा। इसको आप ये भी बोल सकते हो number of maximas, number of maximas per second. भाई एक सेकेंड में अगर चार मैक्सिमा हुए तो चार मिनिमा भी होंगे, चार मैक्सिमा, चार मिनिमा, चार बीट हो जाएगी। इसको आप ये भी लिख सकते हो number of minimas per second. एक सेकेंड में मान लो तीन मिनिमा है, अगर तीन मिनिमा होंगे तो बेटा तीन मैक्सिमा भी बनेंगे और तीन बीट्स भी बनेगी। तो ये हो गई बीट की कहानी। कई बार सवाल आता है time period of beat, rare होता है बट पढ़ लेते हैं। टाइम पीरियड ऑफ बीट, ठीक है। अच्छा पहले इसका फॉर्मूला तो बता दूं आपको पहले मैं। Beat frequency, number of beats per second, number of maxima per second, number of minima per second. बेटा फॉर्मूला होता है मॉड में F two minus F one. जो स्लाइट डिफरेंस इन फ्रीक्वेंसी है वही डिफरेंस आपको निकालना है, and that is the beat frequency, that is the number of beats per second. आपसे सवाल पूछ ले what are the number of maximas per second, what are the number of minimas per second, F two minus F one, mod के अंदर पॉजिटिव वैल्यू आएगी। एक कई बार ये भी पूछ लेता है, रेयर है फिर भी, time period of beat, time period of beat. बेटा टाइम पीरियड ऑफ बीट क्या होगा? ये बीट की फ्रीक्वेंसी है, ये क्या F two minus F one, this is beat frequency, number of beats per second, beat की फ्रीक्वेंसी। तो बीट का टाइम पीरियड क्या होगा? टाइम पीरियड क्या होता है? One upon frequency, simple. Beat की फ्रीक्वेंसी ये है, तो बीट का टाइम पीरियड क्या होगा? Time period is one upon frequency. सवाल करेंगे अपने आप समझ में आएगा। चलो 2006 क्या सवाल है? टू, क्या सवाल है? Two vibrating tuning forks produce progressive waves given by waves given by y1 is equals to 4 sin 500 pi t and y2 is equals to 2 sin 506 pi t. Number of beats produced per minute. Number of beats produced per minute. Per second निकाल लेते हैं, पर मिनट अपने आप आ जाएगी। तो पहले तो F1 F2 निकालेंगे बेटा। ध्यान से देखिए ये क्या होगा, A sin omega t होगा बेटा ये, और ये भी A sin omega t, उसको ओमेगा 1 बोल सकते हो, इसको ओमेगा 2। ओमेगा 1 कितना है? A sin omega t, omega 1 हो गया 500 पाई। बेटा ओमेगा क्या होता है? 2 पाई एफ, यहां से पाई पाई कैंसिल, एफ वन हो गया 500 डिवाइड बाई 2, 250। इधर से बेटा ओमेगा 2 हो जाएगा 506 pi, 2 pi F two is equals to 506 pi, pi pi मर गया, एफ टू कितना हो गया टू टू जा फोर, टेन, टू फाइव जा ten, two three six. F one F two मिल गया बेटा आपको। अब number of beats per second, बीट फ्रीक्वेंसी या number of beats per second बेटा कितना होगा, mod F two minus F one कितना हो जाएगा, दो सौ तिरपन माइनस ढाई सौ कितना आ गया, तीन। पर आपसे क्या पूछा है, number of beats per minute. तो बेटा एक सेकेंड में तीन बीट बन रही है, तो एक मिनट में कितनी बढ़ेगी, एक सेकेंड में तीन बन रही है तो एक मिनट में, एक मिनट में साठ सेकेंड होते हैं, तो तीन इंटू साठ कितनी हो गई, एक सौ अस्सी बीट्स। आ गया सभी का वन एट्टी। चलो नेक्स्ट दो हज़ार छह क्या है, two sound waves with wavelength पांच metre and five point five metre respectively, each propagates in a gas with velocity इतना, we expect the following number of beats per second. तो दो साउंड वेव हैं बेटा, वेवलेंथ अलग अलग है और वेलोसिटी तीन सौ तीस है। तो बेटा v is equals to F lambda होता है, F is equals to V बटे लैम्डा हो जाएगा। पहले वाले की फ्रीक्वेंसी निकाल लेते हैं, एफ वन वी बटे लैम्डा वन, v कितना है तीन सौ तीस, वेवलेंथ कितनी है पांच, फाइव सिक्स थर्टी, फाइव सिक्स thirty. F two is equals to V बटे लैम्डा टू, स्पीड तीन सौ तीस, दूसरे वाले की वेवलेंथ क्या है फाइव पॉइंट फाइव है, पॉइंट हटाया जीरो, इलेवन फाइव ज़ा फिफ्टी फाइव, इलेवन थ्री ज़ा थर्टी थ्री, जीरो जीरो साठ। क्या पूछा है, number of beats per second. तो बेटा number of beats per second क्या हो जाएगी, F two minus F one का मॉड, तो साठ माइनस सासठ छाछठ का मॉड छह आ जाएगा आंसर, है ना, डिफरेंस चाहिए होता है। क्लियर सभी को, छह। आगे बढ़ा जाए, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर पंद्रह, दो हजार बारह। दो हजार बारह का सवाल है, ध्यान दें सभी लोग क्या पूछा है। Two source of sound placed close to each other are emitting progressive waves given by y1 is equals to four sin omega one t, y2 is equals to five sin omega two t. An observer located near these two sources of sound will hear four beats per second with intensity ratio पच्चीस is to सोलह between waxing and waning. Waxing मतलब मैक्सिमा, वेनिंग मतलब मिनिमा, ठीक है। eight beats per second with intensity ratio पच्चीस is to सोलह between waxing and waning. Waxing मतलब मैक्सिमा, वेनिंग मतलब मिनिमा। एट बीट, एट बीट, पहले तो बीट निकालनी पड़ेगी। तो बेटा यहां से देखो four sine six hundred pi t, तो ओमेगा वन कितना है छह सौ pi, four sine omega t, ये कितना होता है टू पाई एफ वन, छह सौ pi, pi pi cancel, F one की वैल्यू हो गई तीन सौ। सिमिलरली बेटा वहां देखो ओमेगा टू कितना दे रखा है छह सौ आठ पाई, तो टू पाई एफ टू, 608 pi, pi pi cancel, F two कितना हो गया 304। तो बेटा बीट्स तो साफ साफ पता चल रही है, beats per second, beats per second कितनी हो जाएगी, ये माइनस ये कितनी आई 4, तो 4 beats per second will be the answer. ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, ये दोनों नहीं हो सकते, 8 बीट्स पर सेकेंड बोल रहे हैं। फिर क्या बोला है, विथ इंटेंसिटी रेशियो पच्चीस इस टू सोलह या इंटेंसिटी रेशियो इक्यासी is to one between waxing and waning. तो बेटा वैक्सिंग मतलब मैक्सिमा, वेनिंग मतलब मिनिमा। तो अपने को इंटेंसिटी रेशियो चाहिए किसका, I maxima upon I minima. बेटा बड़ा आसान है, इंटेंसिटी क्या होती है, प्रोपोर्शनल टू ए का स्क्वायर, तो ए मैक्सिमा अपॉन ए, बोलो सही है। इंटेंसिटी क्या होती है, ए का स्क्वायर होती है। कई लोग पच्चीस इस टू सोलह बोल रहे हैं, आओ चेक करते हैं, आओ चेक कर लेते हैं, ए बता रहे हैं सभी लोग, ठीक है। बेटा इंटेंसिटी रेशियो भी तो पूछा है, देखो ये दोनों में 4 बीट्स हैं। इंटेंसिटी रेशियो क्या हो जाएगा, I max upon I min, कल पढ़ाया था मैंने। इंटेंसिटी क्या होती है सभी को पता है, ये तो सबको पता है, intensity is proportional to amplitude का स्क्वायर। बेटा मैक्सिमा में एम्पलीट्यूड कितना होगा, A one plus A two, ये ए वन है ये ए टू है, यानी 4 प्लस 5। और मिनिमा में क्या होगा, A one minus A two, पांच माइनस चार कर लो का स्क्वायर, तो 4 प्लस 5 9 का स्क्वायर 81, पांच माइनस चार एक का स्क्वायर एक, eighty one is to one. तो सभी लोग का गलत हो गया, मैक्सिमम लोग का आंसर इज डी। बहुत से लोग ये बता रहे हैं ए में क्या गलती समझ में आया, ये गलती है। साथ में आपसे इंटेंसिटी रेशियो भी तो पूछा है, इंटेंसिटी रेशियो क्या होगा, I max upon I min, intensity is proportional to A का स्क्वायर, ए मैक्स का स्क्वायर अपॉन ए मिन का स्क्वायर। ए मैक्स क्या होगा, A one plus A two, तो चार प्लस पांच नौ, और ए मिन क्या होगा, A one minus A two, पांच माइनस चार। क्लियर? चलो नेक्स्ट, 1994 का सवाल है। देखो आपके लिए खुदाई से ढूंढ के लाए हैं, हड़प्पा सिविलाइजेशन का सवाल क्या है। A source of frequency nu gives 5 beats per second when sounded with a source of frequency 200 hertz. The second harmonic of frequency 2 nu of source gives 10 beats per second when sounded with a frequency of 420 hertz. The value of nu is, ये V नहीं है, nu है। A source of frequency nu gives 5 beats per second when sounded with a source of frequency. दो सोर्स हैं अपने पास, एक काम करते हैं यहाँ पे अपन ले लेते हैं सोर्स 1 और यहाँ ले लेते हैं source 2। A source of frequency nu gives 5 beats per second when sounded with a source of frequency 200 hertz. यहाँ पे ले लेते हैं बीट्स। चलो, a source of frequency nu gives 5 beats per second When sounded with the source of frequency 200 hertz. अब बेटा ध्यान से देखो, एक की फ्रीक्वेंसी 200 है, बीट्स 5 है, तो न्यू की वैल्यू क्या-क्या हो सकती है, यहीं से सोचना स्टार्ट करते हैं। न्यू की वैल्यू क्या-क्या हो सकती है, 205 हो सकती है या 195 हो सकती है, क्योंकि इनके डिफरेंस से ही तो बीट्स आता है। इसकी फ्रीक्वेंसी 200 बोली है और बीट्स 5 है, या 205 या 195। आगे बढ़ते हैं, the second harmonic of frequency 2 nu, अब ये 2 न्यू पे आ गए, गिव्स 10 बीट्स पर सेकेंड, बीट्स 10 हो गई हैं। When sounded with the source of frequency 420 hertz, ये कितना है 420। बेटा इसकी फ्रीक्वेंसी 420, बीट्स हैं 10, तो दूसरे की फ्रीक्वेंसी क्या होगी 410 या 430। तो फिर दो ऑप्शन मिले 410। अब देखो बेटा कौन सा डेटा मैच कर रहा है, 205 का डबल, ये 2 न्यू होना चाहिए, इसका डबल होना चाहिए, सेकेंड हार्मोनिक बोला भी हुआ है, द सेकेंड हार्मोनिक यहां पे लिखा है, है ना। तो बेटा इसका ये डबल होना चाहिए, तो 195 का डबल तो ये है नहीं, 195 तो नहीं हो सकता, तो यहां से 195 कैंसिल, 205 सही है और इसका डबल 410। सवाल क्या है, the value of nu is 205 hertz. Clear? समीप पहाड़ी, तुम्हारा नाम मैं सोच के आया था, ये पूछ रहा है क्लास लाइव है कि रिकॉर्डेड, ये लाइव है और ये मैंने प्लान किया था क्योंकि रिकॉर्डेड है, बट समीप पहाड़ी मुझे पता था कमेंट करेगा। चलें आगे बढ़े, 2013 क्या पूछा है 2013 में, A source of unknown frequency gives 4 beats per second when sounded with a source of known frequency 250 hertz. तो फिर से वही कहानी है बेटा, एक सोर्स 1, एक सोर्स 2 और यहां पे बीट्स लिख लिया मैंने। A source of unknown frequency gives 4 beats per second when sounded with a source of unknown source of known frequency 250 hertz. ये अननोन है। A source of unknown frequency gives 4 beat per second when sounded with a source of known frequency 250। तो बेटा ये कितना हो सकता है, अगर ये 250 है और बीट्स 4 है तो यहाँ पे दो ऑप्शन अवेलेबल है मेरे पास, ये हो सकता है 254 या 246, है ना, 4 का डिफरेंस होना चाहिए। फिर the second harmonic of the source of unknown frequency gives 5 beats per second, फिर 5 बीट्स पर सेकेंड हो गई। When sounded with the source of frequency 513 hertz, बेटा 513 के साथ 5 बीट, दो ऑप्शन है, या तो 508 ले लो या तो 518 ले लो, तभी तो 5 बीट मिलेगी। अब बेटा क्या है, ध्यान से देखो, द सेकेंड हार्मोनिक मतलब ये वाली इसकी डबल भी होनी चाहिए। बेटा 246 का डबल तो मुझे दिखाई नहीं पड़ रहा, 254 का डबल है 508, ये दिख रहा है, तो ये सही हो गया। द अननोन फ्रीक्वेंसी इज कितनी हो जाएगी बेटा, 254 हर्ट्ज। बोलो क्लियर?
एक बच्चा कह रहा है सर एक्सप्लेन वंस मोर, इस बच्चे की बात मानी जाए कि नहीं? एस वाई जे सी ए बारह, ये प्लेन का नाम है कि लड़के का नाम है बेटा? Explain once more, S Y J C dash A dash बारह, ये एक प्लेन का नाम है। मैं इसको फिर से एक्सप्लेन करने वाला हूं, ठीक है। मैं अपनी तरफ से मेहनत करूंगा, तुम अपनी तरफ से करोगे, हम दोनों मिलके मचाएंगे। एक एक बच्चे को पढ़ाना मेरा एम है, हम दोनों मिलके मेहनत करेंगे बेटा, ठीक है। तो आप अपनी तरफ से मेहनत ये करोगे कि अपने कर्सर पे हाथ रखोगे, जो लाइन होती है नीचे जिसमें वीडियो का आगे पीछे, आप उसको थोड़ा सा पीछे करोगे और जादू देखोगे, मैं फिर से समझा रहा हूं सेम क्वेश्चन, जादू हो जाएगा वहां, जादू। क्लियर है? चलो फिर से समझाता हूं, मिल जाऊंगा मैं सेम सवाल। चलो आगे बढ़ा जाए। नेक्स्ट अट्ठारह दो हजार दस क्या है? A tuning fork of frequency 512 hertz makes 4 beats per second with the vibrating string of a piano. The beat frequency decreases to 2 beats per second when tension in the piano string is slightly increased. The frequency of the piano string before increasing the tension was. यहाँ पे क्या क्या है? एक ट्यूनिंग फॉर्क है, एक मैंने फॉर्क ले लिया, और क्या है? Makes 4 beats per second with the vibrating string of a piano. एक पियानो है मेरे पास और यहां मेरे पास बीट्स हैं। स्टार्ट करते हैं। A tuning fork of frequency 512 hertz makes 4 beats per second, 4 beats बन रही है with the vibrating string of a piano. अब बेटा 512 इसकी फ्रीक्वेंसी, इसकी 4 बीट्स, तो पियानो की फ्रीक्वेंसी क्या-क्या हो सकती है? 516 हो सकती है और 508 भी हो सकती है। सही बात है, दोनों हो सकती है भाई। इसकी फ्रीक्वेंसी 512 और 4 बीट्स हैं, 4 बीट्स है मतलब ये कितना होगा, या तो 516 माइनस 512 4, या 508 हो, 512 माइनस 508 4। क्लियर है? यही दोनों हो सकती हैं, है ना। या तो 516 हो या तो 508 हो, तभी तो बीट्स 4 आएंगे। आगे बढ़ते हैं। The beat frequency decreases to 2 beats per second. Beats कितनी हो गई बेटा? 2 beats per second. When the tension in the piano string is slightly increased, the frequency of the piano string before increasing the tension. अब बेटा फॉक की बात की फ्रीक्वेंसी नहीं बताई, मतलब सेम रहेगी, है ना। A tuning fork of frequency 512 hertz make 4 beats per second with the vibrating string of a piano. The beat frequency decreases to 2 beats per second when the tension in the piano. तो भाई इसको तो चेंज ही नहीं किया, इसमें कुछ किया है, क्या किया है इसमें? ये खेल खेला है। When the tension in the piano string is slightly increased. अच्छा, अब बेटा 2 बीट्स बन रही हैं, मतलब या तो ये कितना होगा 514 या कितना हो 510। ये तो 512 है, 2 बीट्स बना रहा है, तो या तो इससे 2 ज्यादा या तो इससे 2 कम। क्लियर?
अब देखो डेटा को जरा ध्यान दो, क्या बोला है, when the tension in the piano string is slightly increased. बेटा अगर आप टेंशन को इंक्रीज करोगे सो वेलोसिटी इंक्रीज करेगी, v is equals to, याद है भाई waves on a stretched string की velocity under root T by mu. और बेटा फ्रीक्वेंसी क्या होती है, v बटे लैम्डा होती है, v बटे लैम्डा होती है, right, v is equals to v बटे लैम्डा। और v क्या है बेटा आपका, अंडर रूट। तो अगर आप टेंशन इंक्रीज करोगे तो फ्रीक्वेंसी बढ़नी चाहिए, राइट। अगर आप टेंशन इंक्रीज करोगे और स्लाइटली इंक्रीज है बेटा, ये भी ध्यान देना, इस वर्ड पे ध्यान देना, tension in the piano string is slightly increased, आपने टेंशन को थोड़ा सा बढ़ाया है तो फ्रीक्वेंसी भी थोड़ी सी बढ़नी चाहिए। अब देखो 516 से तो कोई नहीं बढ़ सकती, दोनों छोटी हैं तो ये तो हो ही नहीं सकता, ये तो हो ही नहीं सकता 516, है ना। टेंशन बढ़ाने पे फ्रीक्वेंसी इंक्रीज करेगी, है ना, टेंशन बढ़ाने पे वेलोसिटी इंक्रीज करेगी, F is equals to V by lambda, तो फ्रीक्वेंसी भी इंक्रीज करेगी। ये तो हो ही नहीं सकता 516, क्योंकि इससे दोनों छोटे हो जा रहे हैं। 508 होने के चांस हैं, ये सही है। और बेटा इससे बड़ा पता है 510 होगा, याद रखना, 508 से 514 नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि ये वर्ड यूज किया इन्होंने स्लाइटली इंक्रीज्ड, थोड़ा सा, तो 508 सही और 508 से 510 हुए। क्या पूछा है, the frequency of piano string before increasing the tension, यानी स्टार्टिंग में 508, आफ्टर इंक्रीजिंग द टेंशन तो 514 मत बताना, 510 ही होगा। कहोगे सर बढ़ी तो है फ्रीक्वेंसी, तो 508 से 5 इतनी नहीं बढ़ेगी, स्लाइटली। अगर वो पूछता आफ्टर इंक्रीजिंग तो 510 और बिफोर इंक्रीजिंग 508। क्लियर सभी को? क्लियर? नेक्स्ट देखें, चल 2020। In a guitar two strings A and B made of same material are slightly out of tune and produce beats of frequency 6 hertz. तो एक अपने पास A है, एक अपने पास B है और यहां बन रही हैं बीट्स। 2020 का सवाल है, कई लोग ने पेपर में देखा होगा। Two strings A and B of same material are slightly out of tune and produce beats of frequency 6 hertz. Beats कितनी बन रही है? 6। When tension in B slightly decreased, when tension in B slightly decreased, the beat frequency increases to 7 hertz. बाद में बीट कितनी हो गई? 7 हो गई। If the frequency of A is 530, A की फ्रीक्वेंसी दे रखी है, if the frequency of A is 530, ये मेरे को पता है, If the frequency of A is 530, the original frequency of B will be, बेटा A की फ्रीक्वेंसी दे रखी थी, अब ये 530 है, बीट्स बन रही है 6, तो B की फ्रीक्वेंसी कितनी होगी, या तो इससे 6 ज्यादा या 6 कम, तो दो ऑप्शन है, 536 या 524। यहां ये 530 है, वो 7 है, तो B की फ्रीक्वेंसी या तो इससे 7 ज्यादा या 7 कम, तो 537 या 523। अब देखो क्या कह रहा है, when tension in B is slightly decreased, इस बार डिक्रीज की है tension, when tension in B is slightly decreased, तो बेटा टेंशन को जब आप डिक्रीज करोगे तो क्या होगा, टेंशन डिक्रीज करोगे V डिक्रीज करेगा, एंड F is V बटे लैम्डा, V डिक्रीज करेगा फ्रीक्वेंसी डिक्रीज, यानी यहां से यहां फ्रीक्वेंसी कम होनी चाहिए। 536 से कम दोनों है, सॉरी ये वाला है, बट 536 सही नहीं है, क्योंकि क्या लिखा है यहां पे, ये वर्ड ध्यान दो, when tension in B is slightly decreased, तो फ्रीक्वेंसी थोड़ी सी कम होनी चाहिए। तो 536 से आप बोलो 523 नहीं, हाँ 524 से 523 समझ में आता है, स्लाइटली डिक्रीज, तो ये सही है। The original frequency of B will be 524 hertz. Clear है? इसमें कई लोग सोचेंगे कि यार 536 से भी तो डिक्रीज है 523, तो 536 क्यों नहीं हो सकता, सी क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि 536 से 523 बहुत ज्यादा डिक्रीज है और यहां वर्ड यूज हुआ है स्लाइटली डिक्रीज्ड, तो इस चीज का आप ध्यान रखेंगे। क्लियर है? ये वाला क्यों गलत हुआ समझ में आया? डिक्रीज तो ये भी है, फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी डिक्रीज करनी है, टेंशन कम हुआ, फ्रीक्वेंसी डिक्रीज, डिक्रीज तो ये भी है, पर ये सही नहीं है। ठीक, इस तरह से बच्चों ट्यूनिंग फॉर्क के भी सवाल होते हैं जो यहाँ पे आपको नहीं मिले क्योंकि NEET में नहीं आए थे, मैं भी नहीं ले पाया, आप उसको भी लिख लो साइड में। अगर आपको कहता है कि आपके पास ट्यूनिंग फॉर्क है और उसके अंदर दो चीज बताता है बेटा, पहला बोलता है आपने उसकी वैक्सिंग की या उसकी लोडिंग की, तो लोडिंग करने से क्या होता है, फॉर्क के ऊपर वेट बढ़ जाता है, वैक्स लगा दी उसके ऊपर, मोम लगा दी है ना, या कुछ लोड कर दिया, वेट बढ़ जाता है, तो उसकी नंबर ऑफ फ्रीक्वेंसी कम हो जाती है ना, वेट बढ़ गया भाई, उतने बार भाई हल्का सा ज्यादा तेजी से वाइब्रेट कर रहा था, ज्यादा नंबर ऑफ वाइब्रेशंस, उसको आपने लोड कर दिया फॉर्क के ऊपर, आपने वैक्स, तो उसकी फ्रीक्वेंसी डिक्रीज कर जाती है। तो जब भी वैक्सिंग या लोडिंग करोगे सो फ्रीक्वेंसी विल डिक्रीज, ठीक है। और दूसरा आपका क्या होता है, दूसरा अनलोडिंग हो गई या स्क्रैप कर दिया उसको, तो स्क्रैप करने से क्या होता है, कुछ वेट कम हो जाता है, फ्रीक्वेंसी बढ़ जाती है। तो इस तरह के सवाल भी आ सकते हैं ट्यूनिंग फॉर्क वाले कि दो ट्यूनिंग फॉर्क हैं ए और बी, अभी चार बीट्स दे रहे हैं, फिर बाद में छह बीट्स दे रहे हैं, ए की फ्रीक्वेंसी चार सौ है, बी का हमने लोडिंग किया है, लोडिंग किया है तो फ्रीक्वेंसी कम होगी। तो इस तरह की भी लॉजिक आ सकती है। तो ये भी आपको कहां मिलेगा, Practice Sheet में मिल जाएगा। यहां पे बेटा आपका बीट्स टॉपिक खत्म हुआ। अब अपन आते हैं डॉपलर्स इफेक्ट। तो डॉपलर्स इफेक्ट क्या होता है सभी को पता है। डॉपलर्स इफेक्ट मतलब जब सोर्स और ऑब्जर्वर के बीच में रिलेटिव मोशन होता है तो साउंड की एक्चुअल फ्रीक्वेंसी नहीं सुनाई पड़ती, कुछ एपरेंट फ्रीक्वेंसी सुनाई पड़ती है, राइट। इसी को बोलते हैं डॉपलर इफेक्ट, कि जब सोर्स और ऑब्जर्वर के बीच में क्या हो, रिलेटिव मोशन हो, तब आपको सेम फ्रीक्वेंसी सुनाई नहीं पड़ती, आपको सुनाई पड़ती है एपेरेंट फ्रीक्वेंसी। बट ये बात गलत है, ऐसा हमेशा हो जरूरी नहीं, हो सकता हो सोर्स और ऑब्जर्वर के बीच में रिलेटिव मोशन हो और तब भी आपको साउंड की रियल फ्रीक्वेंसी, ओरिजिनल फ्रीक्वेंसी सुनाई पड़ रही हो। हो सकता हो ऑब्जर्वर और सोर्स के बीच में रिलेटिव मोशन हो रहा हो, फिर भी ऑब्जर्वर को ओरिजिनल फ्रीक्वेंसी सुनाई पड़ सकती है। So may be heard, may not be heard. Relative motion होना गारंटी नहीं है कि फ्रीक्वेंसी चेंज होगी। धीमे धीमे देखते हैं Doppler's effect. When there is relative motion between, क्या है, relative motion between source and observer, या तो सोर्स चले या तो ऑब्जर्वर चले या दोनों चले। The frequency of sound heard by observer is different from actual frequency of sound source. The frequency of, the frequency of sound heard by observer is different from actual frequency of sound source. This phenomena is called Doppler's effect. The frequency which is different from actual frequency of sound source is called apparent frequency, is called apparent frequency. ठीक है, जैसे मान लो यहां पे, यहां पे मान लो एक आपके पास साउंड का सोर्स है, ठीक है, भोंपू है, यहां से एफ फ्रीक्वेंसी का साउंड निकल रहा है और यहां आपके पास कोई ऑब्जर्वर है, ठीक है, और ऑब्जर्वर मान लो दौड़ने लगा किसी वेलोसिटी से, तो इन दोनों के बीच में क्या हो गया, रिलेटिव मोशन हो गया। अब ये फ्रीक्वेंसी ऑब्जर्वर को सुनाई पड़ेगी एफ डैश, दूसरी फ्रीक्वेंसी है ना, इसको एफ नहीं सुनाई पड़ेगी, इसको इस साउंड की फ्रीक्वेंसी एफ नहीं, क्या सुनाई पड़ेगी, एफ डैश सुनाई पड़ेगी। इसी को बोलते हैं अपैरेंट फ्रीक्वेंसी। क्लियर है? चलो, एपरेंट फ्रीक्वेंसी का एक फॉर्मूला है ना, ये नहीं देखेंगे when source is moving, when observer is moving, when observer is going away from the source, observer is coming towards the source, source is going away from the observer, source is going towards the observer, source and observer moving to each other, source and observer moving away, कुछ नहीं, एक फॉर्मूला, एक फॉर्मूला, चलो मान लो बेटा यहाँ पे आपके पास सोर्स है और सोर्स में से साउंड निकल रहा है, उसकी फ्रीक्वेंसी एफ है। सोर्स आपका मूव कर रहा है with V S, velocity of source. यहां मान लो आपके पास एक ऑब्जर्वर है, ऑब्जर्वर भी आपका मूव कर रहा है वेलोसिटी ऑफ ऑब्जर्वर से। यहां से फ्रीक्वेंसी एफ निकली, ऑब्जर्वर को फ्रीक्वेंसी एफ डैश सुनाई पड़ी, apparent frequency F dash. F dash, F dash is equals to velocity of sound minus velocity of observer upon velocity of sound minus velocity of source multiplied by original frequency F. F dash क्या है? Apparent frequency. V क्या है? Velocity of sound, ठीक है, और VO क्या है? Velocity of observer. VS क्या है? Velocity of source. इसमें बेटा एक साइन कन्वेंशन का भी ध्यान देना है आपको। साइन कन्वेंशन क्या है कि आपका सोर्स से लेके ऑब्जर्वर, आपका सोर्स से ऑब्जर्वर का जो डायरेक्शन है, this is your positive direction. तो जो भी वेलोसिटी इस डायरेक्शन में होगी वो पॉजिटिव, और जो भी वेलोसिटी इस डायरेक्शन के ऑपोजिट होगी वो negative. And velocity of sound is always positive. इसमें नहीं कुछ देखना, इसके बारे में नहीं, इन दोनों का साइन चेक करना पड़ेगा आपको। सोर्स से ऑब्जर्वर का डायरेक्शन क्या है? पॉजिटिव है। जो भी वेलोसिटी इस डायरेक्शन में होगी पॉजिटिव होगी, और जो भी इसके अपोजिट नेगेटिव। इस फॉर्मूले को एक बार नोट कर लो, सारे क्वेश्चन इसी फॉर्मूले से अपन हिला देंगे, बस इस फॉर्मूले को एक बार नोट कर लीजिए आप। देख लिया, F dash is equals to V minus velocity of observer upon V minus velocity of source into F, and which direction is positive? Source to observer. चलो क्वेश्चन करते हैं। The frequency of a whistle is 300 hertz. It's approaching towards an observer with a speed 1 by 3 the speed of sound. The frequency of sound as heard by the observer. तो यहाँ मेरे पास एक विसल है, विसल को मैं ऐसे बना लेता हूं सोर्स, और इसकी फ्रीक्वेंसी कितनी है? 300 हर्ट्ज है। फिर क्या बोला है? It's approaching towards an observer with the speed 1 by 3 the speed of sound. अपन एक काम करते हैं, v हो गई स्पीड ऑफ साउंड, तो it's approaching towards an observer with a speed one by three speed of sound. तो बेटा ये किस स्पीड से चल रहा है? We by थ्री स्पीड से चल रहा है टुवर्ड्स एन ऑब्जर्वर। यहां ऑब्जर्वर बना लिया बेटा, towards an observer. The frequency of sound as heard by the observer, बेटा इसको एफ डैश सुनाई पड़ेगा। यहां बेटा ये हो गया आपका पॉजिटिव डायरेक्शन, राइट, सोर्स से ऑब्जर्वर का होता है डायरेक्शन पॉजिटिव। अब बेटा यहां formula F dash is equals to V minus velocity of observer upon V minus velocity of source into F. चलिए बेटा फॉर्मूले में वैल्यू रखते हैं। F dash is equals to V minus velocity of observer zero है, ऑब्जर्वर रुका हुआ है, कहीं लिखा नहीं कि ऑब्जर्वर चल रहा है, zero. V minus velocity of source, बेटा वेलोसिटी ऑफ सोर्स कैसी है? पॉजिटिव है क्योंकि पॉजिटिव डायरेक्शन में है, कितनी है? V by three into frequency कितनी है? तीन सौ। बेटा ये नीचे कितना हो जाएगा? Three V minus V, two V by three, तो V upon two V by three, V V cancel into तीन सौ, ये तीन ऊपर चला जाएगा, तीन बटे दो इंटू तीन सौ, थ्री थ्री जा नाइन, नौ सौ बटे दो, साढ़े चार सौ। आया क्या किसी का? ए सी कैसे आ रहा है? चार सौ आ रहा है आप लोग का, कहीं तो गलती की होगी। कई लोग का सी आ रहा है, इसको पॉजिटिव रख के आएगा क्या? Plus V by three V four V by three, three ऊपर गया, फोर, नौ सौ बटे चार, नहीं तब भी नहीं आ रहा है। कैसे आ रहा है सी? पता नहीं, कुछ गलती से आ रहा है। सी में तो कुछ ऐसा मेरे को लॉजिक भी नहीं दिख रहा जिससे आप सी ला पाओगे। क्लियर? चलो नेक्स्ट, दो हज़ार सत्रह क्या है? Two cars moving in opposite directions approach each other with a speed of बाईस metre per second and sixteen point five metre per second. दो कार है हमारे पास, ठीक है, two cars approaching each other with a speed of बाईस मीटर पर सेकेंड, बेटा ये चल रही है बाईस मीटर पर सेकेंड से, एंड सिक्सटीन पॉइंट फाइव ये चल रही है सिक्सटीन पॉइंट फाइव मीटर पर सेकेंड से, अप्रोचिंग ईच अदर, ठीक है। The driver of the first car blows a horn, अच्छा तो ये बन गया सोर्स बेटा, क्योंकि ये हॉर्न ब्लो कर रहा है तो ये सोर्स बन जाएगा। The driver of the first car, ये फर्स्ट कार हो गई, ये सेकंड कार हो गई, राइट, है ना, फर्स्ट कार बाईस और सेकंड कार सोलह point five. The driver of the first car blows a horn having a frequency of चार सौ हर्ट्ज, तो यहां से फ्रीक्वेंसी निकली है कितनी, चार सौ हर्ट्ज की, यहां सुनाई पड़ेगी एफ डैश, है ना।
The frequency heard by the driver of the second car, तो ये एफ डैश हो गया। इसका मतलब यहां है ऑब्जर्वर, ये है सोर्स, ये हो गया अपना पॉजिटिव डायरेक्शन। क्या पूछा है? The frequency heard by the driver of the second car, तो इसके अंदर आपका ऑब्जर्वर है। F dash is equals to V minus V of observer, V minus V of source into F. बेटा वी क्या होता है? स्पीड ऑफ साउंड, और वो हमेशा पॉजिटिव, उसमें कुछ सोचना नहीं। कितना है? 340। So F dash is equals to 340 minus velocity of observer. अब देखो ऑब्जर्वर चल रहा है नेगेटिव डायरेक्शन में, ऑब्जर्वर चल रहा है नेगेटिव डायरेक्शन में, source to observer positive negative, तो ये कितना होगा बेटा? माइनस सिक्सटीन पॉइंट फाइव, समझे? ऑब्जर्वर चल रहा है नेगेटिव में, तो इसकी स्पीड वीओ क्या रखोगे? माइनस सिक्सटीन पॉइंट फाइव है ना, विथ साइन। नीचे बेटा आ जाओ, v minus velocity of source 340 minus velocity of source, source चल रहा है पॉजिटिव डायरेक्शन में, तो इसको एज इट इज रख दो 22, इनटू फ्रीक्वेंसी कितनी है 400। बस बेटा अब कैलकुलेशन है इसके बाद तो F dash is equals to minus minus plus हो गया 340 प्लस 16.5, तो ये हो गया 356.5। नीचे बेटा 340 माइनस 22, 340 माइनस 20, 320, 318 इंटू 400, पॉइंट हटा, यहाँ जीरो लगा, जीरो से जीरो कटा। अब बताओ 2 से काटू, टू वन ज़ा टू, इलेवन, टू फाइव ज़ा टेन, एटीन, टू नाइन ज़ा एटीन, टू ट्वेंटी ज़ा वन फिफ्टी नाइन, इसको वन सिक्सटी मान लें अप्रॉक्सीमेटली। आंसर देखो जरा, 361, 350, 411, दूरी तो है, तो तीन फाइव सिक्स फाइव अपॉन एक सौ साठ इंटू बीस, जीरो जीरो कैंसिल, टू एट ज़ा सिक्सटीन, एट फोर ज़ा थर्टी टू, थर्टी सिक्स, एट फोर ज़ा थर्टी टू, फोर्टी फाइव, एट फाइव ज़ा फोर्टी, थर्टी, एट थ्री ज़ा four forty five point three, four forty eight is the closest answer. Clear? D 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 three sixty one आ रहा है कई लोग का। नहीं बेटा, जब दोनों पास आते हैं तो फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी, घट तो सकती ही नहीं। जब 400 गिवन है तो 400 से बढ़ेगी, है ना। कुछ बेसिक रूल भी समझ लो, सोर्स और ऑब्जर्वर अगर पास आ रहे हैं तो फ्रीक्वेंसी हमेशा बढ़ती है। कैसे याद रखेंगे सर? ट्रेन सोचो, जब हम लोग प्लेटफॉर्म पे बैठे होते हैं, ट्रेन अपने पास आती है, जब ट्रेन उधर से आती है तो क्या होता है, मान लो आप बैठे हो प्लेटफॉर्म पे, फ्रीक्वेंसी बढ़ जाती है। आप खड़े हो रोड पे, कार पास कर रही है, आप कार उधर से आ रही है, जब पास आती है ना चीज तो फ्रीक्वेंसी बढ़ती है, और जब दूर जाती है तो फ्रीक्वेंसी घटती है। तो जब भी सोर्स और ऑब्जर्वर पास आएँगे ना, हमेशा फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी। थोड़ा तो कॉन्सेप्ट भी आप याद रखो, जब भी सोर्स एंड ऑब्जर्वर क्लोज होंगे बेटा, ना, क्लोजर मूव करेंगे तो हमेशा बेटा फ्रीक्वेंसी क्या करेगी, इंक्रीज करेगी। यहाँ पे देखो पास आ रहे थे ना, तो 400 से तो ज्यादा ही आंसर होगा। आप पहले इंस्टेंट में कह सकते हो कि ये और ये तो आंसर हो ही नहीं सकता, 400 से ज्यादा ही आंसर आएगा। क्लियर हुआ? क्लियर? क्लियर? चलो 2016 क्या है? A siren emitting a sound. अच्छा क्लिफ वाले सवाल देखो, इको वाले सवाल में क्या करना है। मान लो ये कार है बेटा, ठीक है, और ये कार मान लो यू मूव कर रही है विथ वेलोसिटी यू, और सामने आपके पास कोई क्लिफ है, ठीक है, और मान लो यहां कोई ऑब्जर्वर है, मान लो कार में लगा है सायरन, ठीक है, और यहां से साउंड वेव निकल रही है विथ फ्रीक्वेंसी एफ। पिछला वाला सवाल सबको क्लियर है, सबका आ गया है, पिछला वाला सबका आ गया है, बस खत्म पे, ये कुछ बचा नहीं अब तो। पिछला वाला सबका आ गया, ये सबको समझ में आ गया कैसे खेला गया है। क्या आप लोग को ये समझ में आ गया साइन कन्वेंशन? तो ही मैं आगे बढ़ूं, थोड़ा सा एक लेवल ऊपर जा रहे हैं अपन इको वाले सवाल पे। अगर ये क्लियर हो तो इको वाले सवाल आपको करा दूं मैं। क्लिफ, माउंटेन, ऑब्जेक्ट, वॉल, कुछ भी समझ सकते हो। ये क्लियर है ना साइन कन्वेंशन, क्यों नेगेटिव रखा, क्यों पॉजिटिव रखा, क्लियर है, ठीक है, तब तो आसान है। अब देखो अगर क्लिफ दे देता है, कोई माउंटेन दे देता है, कोई ऑब्जेक्ट दे देता है जिससे रिफ्लेक्शन होना है, जिससे क्या होना है, जिससे रिफ्लेक्शन होना है। अगर ऐसा कोई केस आ जाता है बच्चों, अगर ऐसा कोई केस आ जाता है तो आपको क्या करना है। देखो साउंड यहां से निकला एफ फ्रीक्वेंसी का, ये यहां जाएगा, लड़ेगा, लड़के वापस आएगा। तो जब ऑब्जर्वर देखेगा तो ऑब्जर्वर को क्या दिखेगा, ऐसा लगेगा, देखो ये जाके यू स्पीड से लड़ा और वापस आया, तो ऑब्जर्वर को ऐसा लगेगा कि ये सोर्स, पहली बात इस ऑब्जर्वर को देखो, इस ऑब्जर्वर को वैसे दो साउंड सुनाई पड़ेंगे, एक तो इस कार से, एक इको से। हम इको वाले की बात कर रहे हैं। ऑब्जर्वर को क्या सुनाई पड़ेंगे, two sounds, one from car and one after reflection.
है ना, वन डायरेक्टली फ्रॉम कार, एक तो सीधा सीधा कार से उसको सायरन सुनाई पड़ सकता है, दूसरा रिफ्लेक्शन के बाद। तो अभी हम इसकी बात कर रहे हैं, हम अभी इसकी बात कर रहे हैं। तो ऑब्जर्वर को क्या लगेगा कि साउंड कहां से आ रहा है, साउंड यहां टकराएगा, इससे वापस आएगा, तो ऑब्जर्वर को ये अपना सोर्स दिखाई पड़ने लगेगा, समझ रहे हो? ऑब्जर्वर को ये क्या दिखने लगेगा, सोर्स दिखाई पड़ने लगेगा। तो होगा क्या, ऑब्जर्वर के लिए ये क्या बन गया, सोर्स। देख ऑब्जर्वर के पास दो साउंड आएंगे, एक तो कार से सीधा सीधा उसको सुनाई पड़ेगा, भाई बगल से कार जा रही है उसका हॉर्न, और दूसरा वहां से लड़कर जो आवाज आ रही है, जो दूसरी वाली आवाज आ रही है इको, जो रिफ्लेक्ट होके आ रही है, तो ऑब्जर्वर को ये सोर्स लगेगा। और कार जितनी तेजी से सोर्स की तरफ जा रही है, ऐसा लगेगा सोर्स इस तरफ भाग रहा है। जब ऑब्जर्वर क्लिफ की तरफ देख रहा है तो उसे साउंड क्लिफ से आ रहा है, तो उसको ऐसा फील होगा, कार तो गई ना, कार, ये देखो दो साउंड सुन रहा है, एक कार से एक क्लिफ से लड़ने के बाद। इस पे एक अच्छा सवाल बनता है कि बीट्स बताइए। एक सवाल, एक कार से सीधा सीधा आ रही है आवाज और एक कहां से आ रही है, क्लिफ से आ रही है, इन दोनों की बीट फ्रीक्वेंसी पूछ लेता है, अभी तक पूछा नहीं नीट में, अच्छा सवाल बन सकता है इस पे। खैर, तो एक कार से आवाज आ रही है, एक सामने से आ रही है, हम्म? कार वाली छोड़ो, सामने वाली सोचो। तो सामने वाली ऑब्जर्वर को ऐसा लगता है कि कार जा रही है क्लिफ की तरफ, तो आवाज और तेज इधर आएगा लड़के। तो ऑब्जर्वर क्या सोचता है कि कार की स्पीड इसको दे देते हैं, भाई ऑब्जर्वर के लिए तो यही सोर्स है, एक सोर्स हो गया कार, एक सोर्स हो गया क्लिफ। तो कार जिस स्पीड से इसकी तरफ जा रही है, सोर्स को वही स्पीड दे देता है, अपनी तरफ बुला लेता है। एक सवाल करेंगे तुरंत फील आ जाएगा। एक सवाल 2016, अभी तुरंत फील आएगा आपको। चलो, a siren emitting a sound of frequency 800 hertz move away from an observer towards a cliff at a speed of 15 meter per second. चलो, a siren emitting a sound of frequency 800 hertz, एक सायरन है जो किस फ्रीक्वेंसी का साउंड एमिट कर रहा है, 800। अरे दो तीन सवाल करोगे तुरंत आ जाएगा। Moves away from an observer, ये रहा observer, moves away from observer, observer से दूर जा रहा है at a speed of 15 metre per second. Then the frequency of sound that the observer hears in the echo reflected from the cliff. A siren emitting a sound of frequency 800 hertz moves away from an observer towards a cliff. ये किधर जा रहा है?
फिर से पढ़ो। A siren emitting a sound of frequency 800 hertz moves away from an observer towards a cliff at a speed of 15 meter per second. Then the frequency of sound that the observer hears in the echo, ये वाला ऑब्जर्वर को दो साउंड सुनाई पड़ेंगे, एक तो सीधा, एक इको के बाद। अभी कौन सा पूछ रहा है? इको के बाद वाला। Then the frequency of sound that the observer hears in the echo reflected from the cliff is. तो बेटा जब ऑब्जर्वर देखेगा तो ऑब्जर्वर के लिए तो यही क्लिफ क्या बन जाएगी, क्लिफ क्या बन जाएगी इसके लिए, सोर्स बन जाएगा। और ऑब्जर्वर को क्या लगेगा कि ये साउंड कौन इमिट कर रहा है, ये इमिट कर रहा है, है? और ऑब्जर्वर इसकी वेलोसिटी पलट के इस पे चिपकाएगा, कार इसकी तरफ जाएगी या सायरन इसकी तरफ, तो इसको लगेगा सोर्स इसकी तरफ आ रहा है। सोर्स से ऑब्जर्वर ये डायरेक्शन हो गया पॉजिटिव। अब बेटा यहां से फ्रीक्वेंसी 800 निकल रही है, ऑब्जर्वर को एफ डैश सुनाई पड़ रही है। ऑब्जर्वर की स्पीड जीरो है, v speed of sound, observer की स्पीड जीरो नीचे, minus velocity of source. Source किस डायरेक्शन में चल रहा है? पॉजिटिव, क्योंकि अब ये सोर्स है, ये ऑब्जर्वर। सोर्स किस डायरेक्शन में चल रहा है? पॉजिटिव डायरेक्शन में। फ्रीक्वेंसी कितनी है? 800। फिफ्टीन टू ज़ा थर्टी, फिफ्टीन टू ज़ा, सॉरी, फिफ्टीन वन ज़ा फिफ्टीन, फिफ्टीन टू ज़ा थर्टी, थर्टी, फिफ्टीन टू ज़ा थर्टी, इक्कीस है, इसको अप्रोक्सीमेटली बीस कर लूं तो जीरो जीरो कैंसिल, टू वन ज़ा टू, टू फोर ज़ा फोर्टी, फोर टू ज़ा एट, फोर टू ज़ा एट, आठ सौ अस्सी हर्ट्ज के आसपास। Eight eighty five will be the correct answer, B. Clear हुआ? बी।
क्लियर? यस क्लियर। एक बार फिर से देख लो चाहो तो। क्या है? A siren emitting a sound, siren है बेटा, emitting a sound of frequency 800 hertz, side ले लेते हैं और यहां a siren emitting a sound, ये सायरन ले लिया मैंने, emitting a sound of frequency 800 hertz moves away from an observer, तो मैंने यहां ऑब्जर्वर बना लिया। सायरन किधर मूव कर रहा है? Moves away from observer at a speed of 15 metre per second towards a cliff, यहां पे क्लिफ है। Then the frequency of sound that the observer hears in the echo reflected from the cliff. दो फ्रीक्वेंसी सुनाई पड़ेंगी बेटा इसको, एक तो कार से सीधा सीधा सायरन सीधा सीधा, और एक इको वाली। तो अभी इको वाली पूछ रहा है, तो बेटा इको वाली के लिए क्या करेंगे आप? सायरन को तो गायब कर दो, ये रहा ऑब्जर्वर, और इसको सोर्स कौन लगेगा? क्लिफ, ये हो गया सोर्स। भाई इको वाला से पूछ रहा है, है ना। अब इसको लगेगा ये साउंड गया यहां टकराया वापस आया, तो इसको लगेगा यहां से कितनी फ्रीक्वेंसी निकल रही है, 800 हर्ट्ज। और ये किस स्पीड से भाई, ये जाएगा इसकी तरफ तो ऐसा नहीं लगेगा ये इधर आ रहा, ये डायरेक्शन हो गया पॉजिटिव, सोर्स टू ऑब्जर्वर, खत्म। अब इसको फ्रीक्वेंसी सुनाई पड़ेगी एफ डैश, वी कितना है 330 minus velocity of observer 0 upon 330 minus velocity of source. Velocity of source कैसी है बेटा? पॉजिटिव, क्योंकि पॉजिटिव डायरेक्शन में है, है ना, source to observer direction positive direction है, तो जैसे था वैसे ही रख दिया, इंटू 800। अब इसको आप कैलकुलेट कर लेना, this will come out to be 885 hertz, ना। 880 आ रहा था मेरा अप्रोक्सीमेटली, है ना। 330 अपॉन 315 इंटू 800, 15 टू ज़ा थर्टी, फिफ्टीन वन ज़ा फिफ्टीन, फिफ्टीन ज़ा थर्टी, फिफ्टीन टू ज़ा थर्टी। फिर मैंने कहा इसको अप्रोक्सीमेटली 20 मान लेते हैं, टू वन ज़ा टू, टू इलेवन ज़ा ट्वेंटी टू, इलेवन इंटू एट, आठ सौ अस्सी हर्ट्ज। क्लियर? और कितना बचा है? बहुत छोटा सा।
The driver of a car traveling with a speed of 30 meter per second towards a hill sounds a horn of frequency 600 hertz. If the velocity of sound in air is itna, the frequency of reflected sound heard by the driver. अब इसमें क्या है? ऑब्जर्वर कार के अंदर है। The driver of a car, अब ड्राइवर का ध्यान देना है, ये है अंदर। The driver of a car traveling with a speed of 30 meter per second towards a hill, towards a hill sounds a horn of frequency 600 hertz. फिर क्या हुआ? If the velocity of sound in air is इतना, the frequency of reflected sound as heard by the driver. अब यार ये खुद ही ऑब्जर्वर है, ये खुद ही सोर्स है, ऐसा थोड़ी ना होगा। साउंड यहाँ से गया, इससे टकराया, फिर यही ड्राइवर को सुनना है, इसी को ऑब्जर्वर बनना है। कहानी आगे देखते हैं। क्या कार रुकेगी? नहीं, कार तो चलती रहेगी, कार तो चलती रहेगी। किस स्पीड से? 30 मीटर पर सेकंड से। ये कौन सा साउंड सुन रहा है? कार में बैठा व्यक्ति, कार में बैठा व्यक्ति कौन सा साउंड सुन रहा है? जो रिफ्लेक्ट होके आया है ना। ये तो बोला if the velocity of sound in air, the frequency of reflected sound as heard by driver. Driver खुद ही सुनेगा, ये खुद ही सुनेगा साउंड, है ना। तो भाई इसने साउंड निकाला, वहाँ से लड़कर इधर आया, तो अभी ये क्या बन चुका है? ऑब्जर्वर। और जो साउंड गया वो इससे टकरा के आ रहा है, तो ये क्या बन गया? क्या बोला है? The frequency of reflected sound. तो बेटा साउंड तो गया, अब इससे टकरा के आएगा और ये सुनेगा, तो ये तो क्या बन गया? सोर्स। किस फ्रीक्वेंसी का है? 600 हर्ट्ज। और ये किस स्पीड से चल रहा होगा? जब ये ऐसे चल रहा है, देखेगा इसको लगेगा हिल्स की तरफ आ रहा है, भाई साउंड वहाँ गया, टकरा के आ रहा है, और ये उसी की तरफ भाग रहे हैं। तो एफ डैश जगह है क्या एक पेज और?
V कितना है? 330। अब वेलोसिटी ऑफ ऑब्जर्वर कैसा होगा इस बार बेटा? पॉजिटिव डायरेक्शन ये होगा, सोर्स से ऑब्जर्वर। असल में सोर्स तो कौन बन चुका है? हिल। अब तो ये सोर्स बन चुका है, साउंड गया लड़कर इससे आ रहा है, ड्राइवर ऐसे बढ़ रहा है, देख रहा है अच्छा रे मेरी तरफ साउंड आ रहा है, है ना? ये सोर्स, ये positive. So velocity of observer कैसा है? नेगेटिव है पॉजिटिव डायरेक्शन के अगेंस्ट, तो ये कितना हो जाएगा? माइनस ऑफ माइनस थर्टी, नीचे 330 माइनस वेलोसिटी ऑफ सोर्स कैसा है? पॉजिटिव है, मल्टीप्लाइड बाई एफ, एफ कितना है? 600। 330 प्लस 30 360, 330 माइनस 30 300 इंटू 600, डबल जीरो डबल जीरो कैंसिल, थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, कितना हो जाएगा? थ्री जा सिक्स, सिक्स जा ट्वेल्व, सात सौ बीस हर्ट्ज। एक और करेंगे ऐसा सवाल। नेक्स्ट 2012 क्या है? A train moving at a speed of 200 meter, 220 meter per second towards a stationary object emits a sound of frequency 1000 hertz. Some of the sound reaching the object gets reflected back to the train as echo. The frequency of the echo as detected by the driver of the train is. चलिए क्या इस बार ट्रेन आ गई? ट्रेन है। A train moving at a speed of 220 meter per second towards a stationary object, ये ऑब्जेक्ट है, emits a sound of frequency 1000 hertz. Some of the sound reaching the object gets reflected back to the train as echo. The frequency of, देखो, some of the sound reaching the object gets reflected back to the train as echo. The frequency of the echo as detected by the driver of the train is. तो ट्रेन के अंदर एक ड्राइवर है, ये सुनेगा अब, यानी ये क्या बन गया? ऑब्जर्वर बन गया। ये सुनेगा अब, तो बेटा ये क्या बन जाएगा? ऑब्जर्वर बन जाएगा। और ये बन गया सोर्स। साउंड निकला, अब ड्राइवर को क्या लगेगा? यहां से आ रहा है।
और ये किस स्पीड से आता हुआ दिखेगा? ये हो जाएगा positive direction, right. So F dash velocity of observer जरा देखो नेगेटिव हो जाएगी और वेलोसिटी ऑफ सोर्स पॉजिटिव हो जाएगी, मल्टीप्लाइड बाय फ्रीक्वेंसी, इसको 10 की पावर 3 भी बोल सकते हैं, है ना। 330 प्लस 220, 300, 200, 500 और 30 20 50, 550। नीचे बेटा माइनस होगा ना, यहाँ प्लस लगा दिया, गलत कर दिया। V माइनस वी एस, तो वी एस क्या होगा? प्लस, हाँ, 330 माइनस 220 तो 0, 3 में से 2 गया एक थे, 110, 5 इंटू हजार, पांच हजार, पांच हजार, सी। क्लियर? देखो ऐसे क्वेश्चन का एक शॉर्टकट भी है। अगर इको वाले सवाल में सोर्स और ऑब्जर्वर एक ही व्यक्ति हो, सोर्स और ऑब्जर्वर एक ही व्यक्ति हो, फॉर एग्जाम्पल कार वाले की बात की हम लोग ने, यहीं से साउंड निकला, इसी को सुनना है। या अपन ने ट्रेन की बात की, वहाँ भी सेम कहानी थी, यहीं से साउंड निकला, यू स्पीड से चल रहे, इन्हीं को वापस सुनना है। अगर इको वाला सवाल ऐसा दिख रहा हो जिसमें कार हो, ट्रेन हो, वही साउंड निकाल रहा हो और वही साउंड को सुन रहा हो, वही निकाल रहा हो और वही सुन रहा हो, ऐसे केस में बेटा सीधा आप मेंटोस मेथड अप्लाई कर सकते हो। F dash is equals to V plus U.
क्वेश्चन 22 चेक करने को बोल रहा है, कहाँ कैलकुलेशन में गलती है, कहाँ पे मिस्टेक है? 838 आएगा। हाँ ठीक है, कैलकुलेशन मिस्टेक था, सही है, ठीक है, 830 सही बात है, कैलकुलेशन मिस्टेक था भाई। देखो यार दोस्त, जो मिस्टेक हुई थी अप्रॉक्सीमेशन में हो गई थी यार दोस्त, जो मिस्टेक हुई थी वो अप्रॉक्सीमेशन में हो गई थी। क्लियर है? चलो तो वापस आते हैं, क्या होता है मेंटोज मेथड। आप क्या कर सकते हो, अगर कार के अंदर या ट्रेन के अंदर ही ऑब्जर्वर बैठा है और उसी कार या ट्रेन से ही साउंड निकल रहा है, तो आप v plus u upon v minus u into f कर सकते हो। क्लियर?
क्लियर? चलो, है ना, आप यहाँ पे सीधा सीधा आंसर निकाल सकते हो। क्या अगर कार या ट्रेन के अंदर बंदा बैठा हो, यहीं से साउंड निकल रहा हो, लड़के वापस यहीं आ रहा हो, तो सीधा v plus u upon v minus u into f, खत्म। इस पे लगाओ, the velocity of sound the frequency of electric sound heard by the driver is, driver की स्पीड क्या है बेटा 330, तो f dash is equals to v plus u, v कितना है 330 plus u upon 330 minus u into f कितना है 600। देखो खत्म हो गया सीधा, 360 अपॉन 300 इंटू 600, पहुँच गया सीधा वहीं पे, है ना। यहाँ पे आओ, f dash is equals to v plus u, v कितना है 330, u कितना है 220 upon v minus u into f, f कितना है बेटा दस, आ, एक हजार, तो कितना हो गया 10 की पावर 3। देखो खत्म, सीधा वही एक्सप्रेशन पहुँच गए। बात समझ में आई? तो अगर कार या ट्रेन के अंदर ही व्यक्ति है और उसी को सुनना है तो सीधा f dash is equals to v plus u upon v minus u into 10 की पावर 3। मेंटोज मेथड से खेल खत्म। अरे क्या ब्रेक लोगे, 4 सवाल बचा है, मारेंगे अब। क्लियर है? V plus u upon v minus u into f. चलो, source and observer are moving in a direction making an angle with the line joining them. अब क्या है? Source and observer are moving in a direction making an angle with the line joining them. अभी क्या था, सोर्स ऑब्जर्वर की तरफ, ऑब्जर्वर सोर्स की तरफ, दोनों एक दूसरे की तरफ, एक दूसरे से दूर। अब क्या है कि यहाँ मान लो सोर्स है, यहाँ मान लो ऑब्जर्वर है, ये इनको ज्वाइन करती हुई लाइन है। अब मान लो सोर्स ऐसे मूव कर रहा है, ऑब्जर्वर ऐसे मूव कर रहा है, ऐसा भी तो हो सकता है। When source and observer are moving in a direction making an angle with the line joining them. मान लो ये मूव कर रहा है एट एंगल अल्फा, ये मूव कर रहा है एट एंगल बीटा, है ना, थीटा वन थीटा टू भी ले सकते हैं। ये मूव कर रहा है एट एंगल थीटा वन, ये मूव कर रहा है एट एंगल थीटा टू। मान लो ऐसी कहानी आ जाए, when source and observer are moving in a direction making an angle with the line joining them, ऐसे, तब क्या करेंगे बेटा, तब आप क्या यूज करेंगे, use components of velocities in the, use components of velocities along the line joining source and observer.
आप वेलोसिटीज के वो कंपोनेंट यूज करिए जो along the line, along the line joining source and observer हो। जैसे इसका कंपोनेंट इधर कितना आ जाएगा बेटा, वीएस कॉस थीटा 1। इसका कंपोनेंट इधर कितना आ जाएगा, वीओ कॉस थीटा 2। आपको ये कंपोनेंट यूज करना है। बाकी तो क्लैरिटी है ये कि ये डायरेक्शन कैसा होगा, positive. Now you can proceed. यहां से मान लो फ्रीक्वेंसी निकल रही है एफ, इनको सुनाई पड़ रही है F dash, F dash is equals to V minus, क्या होता था, V minus velocity of observer. Negative positive का खेल आप समझ सकते हो। F dash is equals to V minus, अब ऑब्जर्वर किधर चल रहा है, नेगेटिव डायरेक्शन में, so minus V O cos theta 2 upon V minus, source किधर चल रहा है, पॉजिटिव डायरेक्शन में, V S cos theta 1 multiplied by F. बोलो समझ में आया? आपको वेलोसिटीज का वो कंपोनेंट लेना है along the line joining, use components of velocities along the line joining source and observer. VO का along the line joining VO cos theta 2, VS का VS cos theta 1। इसके बाद ये नॉर्मल क्वेश्चन बन गया। ये आपकी VS हो गई, ये आपकी V naught हो गई, बाकी तो फिर साइन वाइन तो देखना ही पड़ेगा, है ना। ये किधर जा रहा है, टुवर्ड्स ऑब्जर्वर जा रहा है, सॉरी ये किधर जा रहा है, पॉजिटिव डायरेक्शन में, तो एज इट इज रख दिया। ये किधर जा रहा है, नेगेटिव डायरेक्शन में, तो माइनस लगा के रख दिया। सवाल करें, साउंड का बेटा कोई डायरेक्शन नहीं होता, वी हमेशा पॉजिटिव होता है, V is always positive. Retest 2015 क्या है, 2015 का सवाल। A source of sound S emitting waves of frequency 100 hertz and an observer O are located at some distance from each other. The source is moving with a speed of 19.4 meter per second at an angle of 60 degree with the source observer line. The observer is at rest. The apparent frequency observed by the observer. बताएं बच्चों, सोर्स यूं मूव कर रहा है, ये ऑब्जर्वर है, ये एंगल 60 डिग्री है, ऑब्जर्वर रेस्ट पे है। बेटा ये डायरेक्शन पॉजिटिव हो जाएगा सोर्स से ऑब्जर्वर वाला। कितनी फ्रीक्वेंसी की है, यहां से फ्रीक्वेंसी निकल रही है 100 हर्ट्ज, इनको सुनाई पड़ेगी एफ डैश, ठीक है। सो इसका इधर कंपोनेंट कितना आ जाएगा, V S cos 60, right, V S cos 60। तो अपन एफ डैश निकाल सकते हैं। F dash is equals to V minus velocity of observer 0 upon V minus, बेटा ये किधर है, पॉजिटिव डायरेक्शन में ही है, यस। और इसका एक कंपोनेंट लेंगे, component along source observer line, चलो बेटा वैल्यू रखते हैं। V की वैल्यू कितनी दे रखी है, 330 upon 330 minus VS velocity of source 19.4 into cos 60 is 1 by 2 into frequency is 100। तो ये हो गया 330 अपॉन 330 माइनस टू नाइन ज़ा एटीन, फोर्टीन, टू सेवन ज़ा फोर्टीन मल्टीप्लाइड बाई 100। तो बेटा ये हो जाएगा 330 अपॉन 330 माइनस 9.7 कितना हो जाएगा, 330 अपॉन 330 माइनस 9.7 ये हो जाएगा 309 माइनस किया 321.7 और माइनस किया 320.3 इंटू 100। So F dash is equal to 330 upon 320.3 into 100। तो यहाँ से पॉइंट हटाया, ऊपर जीरो लग गया, कितना हो जाएगा ये, इसको अप्रॉक्स जीरो मान लें, तीन तीन zero zero upon three two zero zero into सौ। सो थर्टी थ्री हंड्रेड और थर्टी टू, वन ज़ा thirty two, one zero zero zero, three two ज़ा सिक्स, थ्री थ्री ज़ा नाइन, चार जीरो, वन हंड्रेड थ्री पॉइंट वन, एक सौ तीन, एक सौ तीन। क्लियर? एक सौ तीन। तीन क्वेश्चन और बचे हैं, पूछ रहे हैं कितनी देर और चलेगी, तीन सवाल बचे हैं बेटा, 3 क्वेश्चंस आर लेफ्ट। क्लियर? नेक्स्ट 1998 क्या है? A vehicle with a horn of frequency n is moving with a velocity of 30 meter per second in a direction perpendicular to the straight line joining the observer and the vehicle. क्या है? A vehicle with a horn of frequency n is moving with a velocity of 30 meter per second in a direction perpendicular to the straight line joining the observer and the vehicle. क्या है बेटा? एक व्हीकल है, ये सोर्स हो जाएगी अपनी, यहाँ observer. A vehicle with a horn of frequency n is moving with velocity of 30 meter per second in a direction perpendicular to the straight line joining observer and vehicle. तो इस लाइन के परपेंडिकुलर ऐसे चल रहा है ये, और फ्रीक्वेंसी निकल रही है यहाँ से n। A vehicle with a horn of frequency n is moving with a velocity of 30 meter per second in a direction perpendicular to the straight line joining observer and vehicle. ऐसे चल रहा है बेटा ये, है ना। क्या पूछ रहा है? The observer perceives the sound to have a frequency. The observer perceives the sound to have a frequency n plus n1. तो ऑब्जर्वर को यहाँ क्या सुनाई पड़ रहा है? F dash n plus n1. एक चीज बताओ बेटा, इसका इधर कंपोनेंट कितना आएगा? 30 cos 90, जीरो कंपोनेंट आएगा बेटा। So velocity of source zero, velocity of observer zero, f dash v minus velocity of observer upon v minus velocity of source into f. बेटा ये भी जीरो, इसका कंपोनेंट भी जीरो, सो v बटे v into f cancel, so f dash बराबर f, f डैश कितना है? N plus n one, f कितना है? N। सेम फ्रीक्वेंसी होगी बेटा, फ्रीक्वेंसी चेंज ही नहीं होगी। तो यही मैं शुरू में बता रहा था आपको, यही मैं आपको बता रहा था कि जरूरी नहीं कि रिलेटिव मोशन हो तो फ्रीक्वेंसी चेंज हो तो एपरेंट फ्रीक्वेंसी सुनाई पड़े। रिलेटिव मोशन है तो ऑब्जर्वर और सोर्स के बीच में, बट हमें कोई एपरेंट फ्रीक्वेंसी नहीं सुनाई पड़े, हमें सेम फ्रीक्वेंसी। तो जरूरी नहीं है कि दो, एक सोर्स और ऑब्जर्वर के बीच में रिलेटिव मोशन हो रहा हो तो apparent frequency will be different from original. Doppler effect की डेफिनेशन में ये चीज सही करनी चाहिए, है ना। Whenever there is a relative motion along the line joining source and observer, जो रिलेटिव मोशन है वो इस लाइन के अलोंग होना चाहिए कुछ ना कुछ। अगर कंप्लीटली उसके परपेंडिकुलर है तो apparent frequency will be equal to original frequency. Next देखें बेटा, रोटेटिंग सोर्स स्लैश ऑब्जर्वर। अब रोटेटिंग सोर्स या ऑब्जर्वर हो तो क्या होगा, जरा देख लें इसको। ये ऑब्जर्वर है, यहां मान लो एक रोटेटिंग सोर्स है, ये सोर्स घूम रहा है यू वेलोसिटी से, यहां पहुंचा यू वेलोसिटी से, यहां पहुंचा यू वेलोसिटी से नीचे जा रहा है, यहां पहुंचा यू वेलोसिटी से इधर आ रहा है, ठीक, इस तरह से हो रहा है। अपने पास चार पोजीशन है, वन टू थ्री फोर, जो इंपॉर्टेंट पोजीशन है। अच्छा बेटा, वन और थ्री में तो फ्रीक्वेंसी कुछ चेंज नहीं होगी, क्यों? क्योंकि लाइन ज्वाइनिंग ऑब्जर्वर सोर्स के परपेंडिकुलर चल रहा है सोर्स, ऐसे केस में तो फ्रीक्वेंसी चेंज नहीं होती, अभी आपने देखा।
अगर हम बात करें 1 और 3 की, फॉर 1 एंड 3 सोर्स कैसे मूव कर रहा है? परपेंडिकुलर टू लाइन ज्वाइनिंग, है ना, S moves perpendicular to line joining S and O. तो इस केस में तो बेटा क्या होगा, F dash equal to F होगा, there will be no change in apparent frequency. बोलो क्लियर है? बोलो क्लियर है? जब सोर्स परपेंडिकुलर मूव करेगा बेटा, अभी पिछले सवाल में देखा आपने, जब सोर्स परपेंडिकुलर मूव करता है तो फ्रीक्वेंसी में कोई चेंज नहीं, इसका इधर कंपोनेंट कितना आएगा, you cos 90, जीरो हो गया। इसकी भी कोई वेलोसिटी नहीं, इसकी भी कोई एपरेंट, आ, कोई इनकी रिलेटिव मोशन ही नहीं, तो फ्रीक्वेंसी सेम रहेगी। अब 2 और 4 की बात करते हैं बेटा। 4 में देखो पास आ रहा है, जब भी पास आते हैं सोर्स और ऑब्जर्वर तो फ्रीक्वेंसी बढ़ती है, और 2 में देखो दूर जा रहा है, जब भी दूर जाते हैं तो फ्रीक्वेंसी घटती है, ये तो याद रखो। तो हम बात करें, आ, 2 या 4 वाले केस की, अगर हम फोर्थ वाला केस लें, यहीं पे फोर्थ वाला केस लें बेटा, तो फोर्थ वाले में क्या हो रहा है, सोर्स और ऑब्जर्वर पास आ रहे हैं, है ना, मतलब सोर्स ही पास आ रहा है, बट सोर्स एंड ऑब्जर्वर को देखें तो पास, जब भी पास आते हैं तो बेटा फ्रीक्वेंसी बढ़ती है, ठीक है। बाकी आप एफ डैश निकाल सकते हो, F dash is equals to V minus velocity of observer zero हो गया upon V minus velocity of source. तो बेटा ये होगा आपका positive direction, right. So V minus velocity of observer तो जीरो है, upon V minus velocity of source, ये पॉजिटिव डायरेक्शन में इनटू you. ये बेटा मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी आपको सुनाई पड़ेगी, क्योंकि इस टाइम सोर्स आपकी तरफ सबसे ज्यादा आ रहा है, इससे ज्यादा आपकी तरफ कहां आएगा? देखो अभी किसी एंगल पे, अभी भी किसी एंगल पे, फिर किसी एंगल पे दूर जा रहा है, सबसे ज्यादा तेजी से आपके पास इसी समय आ रहा है, इसके बाद तो किसी एंगल पे आएगा, फिर उसका कंपोनेंट वाली वेलोसिटी आपके पास आएगी, है ना। मान लो 10 मीटर पर सेकंड है, तो अभी 10 मीटर पर सेकंड से आपकी तरफ आ रहा है, सबसे ज्यादा तेजी से आपकी तरफ आ रहा है, तो फ्रीक्वेंसी सबसे ज्यादा सुनाई पड़ेगी। जब यहां पहुंच जाएगा तो किसी एंगल पे हो जाएगा यार, तब उसकी एक कंपोनेंट वेलोसिटी आपकी तरफ आएगी। अभी पूरी की पूरी 10 मीटर पर सेकंड आपकी तरफ आ रही है। जब सोर्स और ऑब्जर्वर पास आते हैं तो फ्रीक्वेंसी बढ़ती है, तो अभी पूरी की पूरी 10 मीटर पर सेकंड आपकी तरफ, तो फ्रीक्वेंसी बहुत बढ़ेगी। जब यहां पहुंच गया यार तो फिर 10 का एक कंपोनेंट इधर आएगा, 10 कॉस 60, 10 कॉस 30, तब फ्रीक्वेंसी इतनी नहीं बढ़ेगी। तो बेटा इस केस की जो फ्रीक्वेंसी है ये कैसी है, मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी है, v upon v minus u into F.
मैक्सिमम। थर्ड केस की बात करें बेटा हम लोग, थर्ड नहीं सेकंड केस की हम लोग बात करें, फर्स्ट और थर्ड में तो कोई चेंज है ही नहीं, 90 डिग्री पे नीचे जा रहा है, you cos 90, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, है ना। थर्ड में देखो 90 you cos 90 0। अब हम सेकंड केस की बात कर सकते हैं। सेकंड केस को ध्यान से देखें, source and observer moving away. बेटा जब भी दूर जाते हैं सोर्स और ऑब्जर्वर तो फ्रीक्वेंसी डिक्रीज करती है। यहां देखें F dash is equals to V minus velocity of observer zero upon V minus velocity of source. अब यहां सोर्स की वेलोसिटी नेगेटिव है क्योंकि ये डायरेक्शन पॉजिटिव है, तो यहां माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। बोलो आया v minus velocity of observer zero, v minus velocity of source. Velocity of source कैसी है भाई? ये डायरेक्शन पॉजिटिव है, कैसी है? नेगेटिव है, तो माइनस यू प्लस। अच्छा बेटा सबसे ज्यादा तेजी से दूर अभी जा रहे हैं, यहां पे भी दूर जा रहा है पर इतनी तेजी से नहीं जा रहा होगा किसी कंपोनेंट से, यहां पे भी दूर जा रहा है किसी कंपोनेंट से, पर यहां सबसे ज्यादा तेजी से, जब आप सबसे ज्यादा दूर जा रहे होगे सबसे ज्यादा स्पीड है ना, देखो दूर तो आप ऑब्जर्वर से अभी भी जा रहे हो, यहां पे भी इस जगह पे भी दूर जा रहे हो, पर तब आपकी कंपोनेंट ऑफ वेलोसिटी दूर जा रही है, है ना। जितना आप ऑब्जर्वर से तेजी से दूर जाओगे उतनी फ्रीक्वेंसी कम, और जितनी तेजी से पास आओगे उतनी फ्रीक्वेंसी ज्यादा। जब पास आते हैं फ्रीक्वेंसी बढ़ती है, दूर जाते हैं फ्रीक्वेंसी घटती है। तो मैं कह रहा हूं यहां पे देखो अभी भी दूर जा रहे हो पर एक कंपोनेंट ऑफ वेलोसिटी से दूर जा रहे हो। पोजीशन 2 में आप सबसे ज्यादा तेजी से दूर जा रहे हो, जब दूर जा रहे हो तो यहां पे फ्रीक्वेंसी कैसी होगी बेटा? मिनिमम, ठीक है। जब पास आ रहे हैं तो फ्रीक्वेंसी मैक्सिमम, दूर जा रहे हैं तो फ्रीक्वेंसी मिनिमम, दूर जा रहे हैं तो फ्रीक्वेंसी मिनिमम, पास आ रहे हैं तो फ्रीक्वेंसी मैक्सिमम। क्लियर? आप चाहो तो लिख सकते हो फ्रीक्वेंसी की रेंज होगी less than equal to V upon V minus U into F greater than equal to V upon V plus U into F. ये मिनिमम फ्रीक्वेंसी हो गई। कब होगी? जब आप सबसे तेजी से दूर जा रहे होगे। और ये मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी होगी कब होगी? जब सबसे तेजी से पास आ रहे होगे। सवाल देख लें 2002, क्या है? A whistle revolves in a circle with angular speed, एक विसल रिवॉल्व कर सकते with angular speed 20 radian per second using a string of length 50 centimetre. तो स्ट्रिंग है और ये घूम रही है, ओमेगा कितना है 20 रेडियन पर सेकेंड से, है ना। आप इसकी बेटा वेलोसिटी निकाल सकते हो, v is equals to r omega, u लिख लेते हैं, u is equals to r omega, है ना, अपन तो इसकी स्पीड को u बोलते हैं ना, right. So u is equals to r omega, r is 50 centimetre यानी हाफ मीटर, ओमेगा इज 20, कितना हो गया 10 मीटर पर सेकेंड, है ना। 50 सेंटीमीटर है तो मैंने 1 बाई टू मीटर, 20 radian per second. If the frequency of sound from the whistle is 385 hertz, then what is the minimum frequency heard by an observer which is far away from the center? ये कोई ऑब्जर्वर है फार अवे फ्रॉम सेंटर, इसको क्या फ्रीक्वेंसी सुनाई पड़ेगी? तो बेटा मैं बताया मैंने एफ की रेंज क्या है, less than equal to v upon v minus u into f, greater than equal to v upon v plus u into f. बेटा हमसे क्या पूछिए, मिनिमम, ये रही मिनिमम, है ना। डिनोमिनेटर में कुछ ऐड करोगे तो ओवरऑल मिनिमम हो जाएगा। याद कैसे रहेगा सर? याद ऐसे रहेगा, डिनोमिनेटर में जब कुछ ऐड करोगे तो ओवरऑल मिनिमम हो जाएगा, सब्ट्रैक्ट करोगे तो मैक्सिमम। V कितना है बेटा 340 अपॉन 340, U कितना है 10 और फ्रीक्वेंसी कितनी है 385। तो ये हो गया 340 अपॉन 350 इंटू 385, 0 0 कैंसिल, 5 7 35, 5 7 35, 35, 5 7 35, 7 1 7, 7 11 77, 11 4 44, 4 गया से 11 6 33 और 4 374। बी। क्या ब्रेक, एक सवाल बचा है, खत्म, लास्ट क्वेश्चन। एपरेंट वेवलेंथ, देखो अभी तक अपन ने बात की फ्रीक्वेंसी की, कि एपरेंट फ्रीक्वेंसी क्या होती है। अब बात कर रहे हैं क्या वेवलेंथ भी चेंज होती है। एक्चुअल में ये बात किया जाता है स्टार्टिंग में एकदम टॉपिक के, अब क्योंकि ये क्रैश कोर्स है, है ना, फास्ट ट्रैक कोर्स है, तो इसमें लास्ट में बात कर रहे हैं, अदरवाइज इसको पूरा समझाया जाता है कि वेवलेंथ कैसे चेंज होगी, होगी कि नहीं होगी। क्योंकि फास्ट ट्रैक कोर्स है तो लास्ट में आपको समझा देंगे खटाक से। एपरेंट वेवलेंथ, क्या वेवलेंथ भी चेंज होती है? आओ देखें। When source is at rest and observer is moving, अगर बेटा सोर्स रेस्ट पे है, lambda will not change, अगर सोर्स रेस्ट पे है तो wavelength change नहीं होगी। Next, source is moving, अगर बेटा सोर्स मूव करता है तो वेवलेंथ चेंज होती है। याद रखना, फ्रीक्वेंसी दोनों केस में चेंज होती है। एफ तो चेंज होगा ही क्योंकि ऑब्जर्वर मूव कर रहा है। यहां when source moves lambda changes, F तो यहां भी चेंज होगा भाई, एफ का तो कोई कहानी नहीं है, चाहे सोर्स मूव करे चाहे ऑब्जर्वर मूव करे, एफ चेंज होगा। बट वेवलेंथ बेटा तभी चेंज होगी जब सोर्स मूव करेगा। कैसे निकालें सर नई वेवलेंथ, है ना, फाइंड लैम्डा डैश। कैसे करेंगे सर लैम्डा डैश कैसे निकालेंगे? बहुत आसान है, ध्यान से देख लो। F dash is equals to V minus V O upon V minus V S into F. Wavelength कब चेंज होगी? जब सोर्स ऑब्जर्वर दोनों मूव करेंगे, हां तब भी चेंज होगी। जब ऑब्जर्वर मूव करेगा नहीं चेंज होगी, सिर्फ सोर्स मूव करेगा चेंज होगी। सोर्स का अगर मोशन हो जाए, चाहे ऑब्जर्वर रेस्ट पे हो चाहे मोशन में हो, अगर सोर्स मूव करे, when source moves lambda change, यहां लिख देता हूं, अगर सोर्स मूव किया तो लैम्डा चेंज होगा। कैसे निकालोगे? F dash is equals to V minus V naught upon V minus V S into F. बेटा frequency is inversely proportional to wavelength, frequency is inversely proportional to wavelength, right? तो ये हो जाएगा वन अपॉन लैम्डा डैश। क्लियर, खत्म। वेवलेंथ कब चेंज होगी? जब सोर्स मूव करेगा, चाहे अकेले सोर्स मूव करे चाहे सोर्स ऑब्जर्वर दोनों मूव करें, ठीक है, वेवलेंथ चेंज होगा, चाहे सोर्स अकेले मूव करे चाहे सोर्स ऑब्जर्वर मूव करे। क्या होगी नई wavelength? F dash is equals to V minus V naught upon V minus V S into F. Frequency inversely proportional to wavelength, 1 upon lambda dash equals V minus V naught upon V minus V S into F into 1 by lambda. 2003 An observer moves towards stationary source of sound with a speed of 1 by 5th of the speed of sound. The wavelength and frequency of the source emitted are lambda and f respectively. The apparent frequency and wavelength recorded by the observer are, क्या है? एक आपके पास सोर्स है, एक आपके पास ऑब्जर्वर है। An observer move towards stationary source, ये रुका हुआ है, with a speed 1 by 5th the speed of sound, तो v by 5 से चल रहा है। The wavelength and frequency of the source, uh, of the source emitted are lambda and f. The apparent frequency and wavelength recorded by, तो बेटा सोर्स किस पे है? स्टेशनरी है, तो लैम्डा तो चेंज होगा ही नहीं, पहली बात। जब तक सोर्स नहीं चलेगा तब तक वेवलेंथ चेंज नहीं होती, याद रखो। लैम्डा चेंज हुआ है, गलत, लैम्डा चेंज हुआ है, गलत, लैम्डा चेंज हुआ है, गलत, लैम्डा अकेला रहा, यही आंसर होगा। चाहो तो एफ डैश निकाल के चेक कर लो। वी बेटा ये होगा पॉजिटिव डायरेक्शन, ये चल रहा है नेगेटिव डायरेक्शन में, v minus minus v by five upon source तो रेस्ट पे है इंटू एफ, तो ये हो गया प्लस, तो five v plus v, six v by five, v v cancel, six by five into F, सही है, one point two F, clear. So as you all know, I have been teaching in Umeed series since the beginning. Single-handedly, I was teaching physics here. बाकी सब्जेक्ट में आप लोग देख रहे थे, बायो में Tarun sir is there, Manish Dubey sir is there, Vishwajeet sir is there, Naudiksha ma'am has came. Chemistry में you have seen Amit Mahajan sir is there, Pankaj sir is there, Sarvesh sir is there, Dolly ma'am is there. Physics I was taking since a long time. Today we completed class 11th. यार PW में ना हर कोई ऑसम है, पहली बात ये समझो। कल से आपकी स्टार्ट होनी है ट्वेल्थ और अपने को ख़त्म करना है कब तक? 14 या 15 अगस्त तक। ये हमारी एकेडमिक टीम से आया है, इसमें मेरा भी मतलब मेरा भी उतना ही इन्वॉल्वमेंट है जितना टीम का होता है। मतलब सी अगर मैं इसमें पर्सनल हित को देखूं, सेल्फिशनेस को देखूं कि मैं ही पढ़ा ले जाऊं, एकदम ओपनली बात कर रहा हूं, तो सिलेबस नहीं हो पाएगा टू बी ऑनेस्ट, है ना।
सिलेबस ही नहीं हो पाएगा if I stick to it. तुम्हारा नो मैं समझ रहा हूं, पर तुम अपने नो के पीछे का रीजन पकड़ो, सिलेबस ही नहीं होगा। अपन 5 सितंबर पहुंचे होंगे, मैक्स टू मैक्स अपन रे ऑप्टिक्स स्टार्ट कर पा रहे होंगे 5 सितंबर तक, उससे ज़्यादा तो नहीं हो पाएगा। क्योंकि अगर मैं शेड्यूल तुमको बताऊं, शेड्यूल आपके सामने पब्लिक नहीं किया गया है, तो शेड्यूल में कल आपकी इलेक्ट्रोस्टैट्स है। अभी क्या है कि एकेड टीम ने पूरा शेड्यूल बना लिया है इसका, ठीक है, I am also part of it, just a part, है ना। तो एकेड्स टीम ने पूरा शेड्यूल बनाया है इसका। तो शेड्यूल के अंदर मैं आपको बताऊं, आपकी कल के दिन क्लास लगी हुई है इलेक्ट्रोस्टैट्स की, जैसे आज waves की 2 क्लास साथ साथ थी, कल आपकी है 19 तारीख electrostatics, electric fields and charges, फिर 20 तारीख को आपकी फिर क्लास है इलेक्ट्रिक पोटेंशियल एंड कैपेसिटेंस, फिर आपकी 22 को फिर है, फिर आपकी 23 को फिर है, है ना। तो इस तरह से क्लासेस की फ्रीक्वेंसी बढ़ाई गई है टू कंप्लीट योर सिलेबस। और आपका 12 तारीख को इसमें मुझे दिख रहा है, बट एक्चुअली मुझे पता है 14 या 13 या 14 जाएगा, ठीक है। आप हार्ड लेसन पढ़ाओ, हाँ ये कर सकते हैं, हार्ड लेसन पे आई कैन कम हार्ड, या कुछ topics of course I can take in between, like है ना, like some topics in between I can come, that can happen, ठीक है। सो, मेरे पास NEET फिजिक्स के जो बेस्ट टीचर्स हैं, जो हमारे पास बेस्ट टीचर्स अवेलेबल हैं, वो ये दो हैं। पहले से जज नहीं करना चाहिए लोग को, दोनों मेरे से ज़्यादा एक्सपीरियंस्ड हैं, पहला पॉइंट जो मैं दूंगा यहाँ पे बहुत वैलिड। दोनों बच्चों के लिए अच्छा सोचते हैं, दोनों मेरे बहुत क्लोज फ्रेंड हैं, कलीग हैं, जो कह लो आप, फ्रेंड कह लो, कलीग कह लो, आइडियल बोल दो, है ना। Both are very awesome teacher, you know both of them, Aditya Anand sir, whether it's MR sir, मतलब both are insanely famous for physics, for their physics, for their love of physics, for their NEET physics even, है ना। कई बच्चे जानते भी हैं, वेरी नाइस, है ना। ध्रुव कुमार, क्यों सर आप धोखा दे रहे हैं? क्यों मैं धोखा दे रहा हूं? क्योंकि पॉसिबल नहीं है। एक तरीका तो ये है कि मैं पढ़ाता रहूं और आपका सिलेबस लैक करता रहे। मैं तो अपनी मिस्टेक एक्सेप्ट कर रहा हूं, आई एम नॉट लाइक कि यार कि नहीं, मैं तो बता रहा हूं अगर मैं पढ़ाता रहूंगा सिलेबस नहीं होगा। So we have to get this syllabus also completed. And दूसरा मुझे एक पॉइंट फील होता है कि when we have so many best physics teachers, why only me? अगर अपन मंजिल सीरीज को देखें, सो मंजिल सीरीज में, अ, जेई की सीरीज की बात करें तो सबसे पहले राजवंत सर ने फिजिक्स पढ़ाई, राजवंश सर के बाद युग सर ने फिजिक्स पढ़ाई, युग सर के बाद रोहित सर ने फिजिक्स पढ़ाई, रोहित सर के बाद आदित्य आनंद सर ने फिजिक्स पढ़ाई, आदित्य आनंद सर के बाद एम आर सर ने फिजिक्स पढ़ाई, और कोई रह गया है क्या? सो होल टीम वर्क्स है ना, this is a team work. अभी उम्मीद है मैं अकेले पढ़ा रहा हूँ तब से। सो, uh, टू लेजेंडरी टीचर्स, मैं बहुत इंट्रोडक्शन क्या ही दूँ, आदित्य आनंद सर को भी आप सब जानते हैं, आप सब एम आर सर को भी जानते हैं, मनीष राज सर बैचेस में देख रखा है, यूट्यूब पे देख रखा है आप लोग ने इन लोग को। So they will lead the series from here for class twelfth. Class eleven मैंने पूरा रैप अप किया, मैं बीच में ही सोच रहा था जब ड्रॉप करने को मेरी तबीयत खराब हुई थी इस बीच में, तो आप लोग ने खुद ही बोला नहीं सर इलेवेंथ कंप्लीट करा दो, इलेवेंथ कंप्लीट करा दो। मैंने कहा ठीक है इलेवेंथ कंप्लीट कर लेते हैं, उसके बाद इसको करते हैं। सो, कल से आपका इलेक्ट्रोस्टैट स्टार्ट होगा and Aditya Anand sir will be coming. And, uh, be respectful to teachers, don't जज टीचर्स बिफोर स्टडिंग। आप पहले लेक्चर देखें, पहले पढ़ाई करें, otherwise I am there always, ठीक है, आई एम देयर ऑलवेज, ठीक है। तो ये हुई बात। तो आज क्योंकि काफ़ी सीरियस बात हो गई है तो मैं कोई शायरी नहीं उठा रहा हूँ लास्ट में, ठीक है। थोड़ा सा दिल आप लोग का टूटा होगा, बट अगर इसका पॉजिटिव एस्पेक्ट देखो, इसका पॉजिटिव एस्पेक्ट ये है कि अपन चौदह अगस्त से पहले सिलेबस खत्म करेंगे। और मैं तो दिख ही रहा हूं, मैं तो आ रहा हूं कल से NEET Sprint के अंदर, वहां मिलूंगा मैं। वहां आ रहे हो कि नहीं NEET Sprint में? वहां मैं रिवीजन कराने आ तो रहा हूं, वहां पहुंच रहा हूं। और तेरह अगस्त या चौदह अगस्त को अगर अपन सिलेबस कवर कर लिए तो चौदह अगस्त से, हाँ, एक मिनट स्पैमिंग रुक जाओ यार, बात ही नहीं करने दे रहे हो। <laughs> सुन, सुनने तो, बात तो करने दो। तो चौदह अगस्त से अगर अपन पांच सितंबर तक का भी टाइम माने तो अपने पास फिर एक समय होगा एक क्वेश्चन सीरीज करने का, वहां मिलूंगा मैं। PW stands for a team, याद रहे। Physics will be continued, Umeed series will be continued, best of the best teachers. अरे पढ़ के तो देखो यार, तुम लोग क्या बात कर रहे हो अभी, तुम लोग क्या बात कर रहे हो, पढ़ के देखो तो तुमको समझ में आएगा, रियलाइज होगा। Yes I will come in between. Okay, तो आज बिना शायरी के खत्म करते हैं इस सेशन को। एंड आई होप आप प्री जज नहीं करोगे। आप देखो, अरे जज तो करना ही मत, तुम बहुत ही तगड़े लेवल के टीचर्स हैं, don't start judging them. So sir लोग भी कह रहे थे कि ऐसे जाएंगे तो बच्चे कैसा नहीं, हम लोग को मतलब क्या होगा कैसे होगा। ऐसा भी तो नहीं है, पढ़ाई पढ़ना तो होता है ना, तुम कंटेंट तो देखो, पढ़ाई तो देखो पहले। मैं समझ रहा हूँ तुम्हारा मेरे लिए प्यार मेरे अंदर भी है और उसी प्यार को मद्देनजर रखते हुए डिसीजन लिया है।
क्या इस डिसीजन से मैं बहुत दिल से खुश हूँ? नहीं, पर हाँ मतलब दिमाग से खुश हूँ, मेरा दिमाग तो यहाँ होता है, दिल यहाँ। हाँ मैं खुश हूँ, क्यों भाई, सिलेबस हो पाएगा। जब ये इसका कैलेंडर बन रहा था अभी रिसेंटली, एकेडमिक कैलेंडर उम्मीद का, उम्मीद थोड़ा सा लैग कर गया, आप सभी को पता है सिलेबस में। स्टार्टिंग में हम लोग चले, फिर उसके बाद हाँ, तो, तो मैंने तो एकेडमिक कोऑर्डिनेटर्स को बोल दिया कि आप मेरे को एज अ टीचर ट्रीट करो जो umeed series के अंदर है। तो उन्होंने बोला ठीक है, मैंने कहा मैं पढ़ाऊंगा। तो <laughs> मैं नाम नहीं ले सकता, मतलब मेरी टीम से लोग ने एकदम एकदम खुला बोला, सर देखो एज अ टीचर बात करनी है ना सर, नहीं हो पाएगा आपसे अभी पूरा सिलेबस, ये सुन लो आप साहब। हमने कहा हाँ ठीक है। हमने कहा था एज अ टीचर मेरे को समझ लो कि मैं umeed series का एक सिर्फ एक टीचर हूँ। तो उन्होंने बोला था एज अ टीचर आप सुनना चाहते हो, आपसे तो हो नहीं पाएगा, अभी बहुत बचा है। तो हमने कहा ठीक है, फिर टीम वर्क लगाओ आप। तो इसलिए ये चीज़ डिसीजन लिया गया है। बाकी मैं मिलता रहूँगा, दिखता रहूँगा यार। अभी मिलते हैं NEET Sprint के अंदर, एक क्वेश्चन सीरीज के अंदर, हम तो आते ही रहेंगे। सो यहीं पे आज का लेक्चर करते हैं समाप्त। आपकी क्लास 11th की फिजिक्स हो गई समाप्त। क्लास 11 की फिजिक्स का एक टॉपिक आपका बचा है, दैट आई विल टीच, जब भी वो आएगा, that is unit dimension error analysis, then I will come. But मेरे को पक्का भरोसा है 15 दिन में यू विल फॉरगेट मी। तुम देखना तो, तुम देखो तो पहले कौन दो लोग आ रहे हैं, क्या कंटेंट लेके आ रहे हैं। यहीं पे आज का लेक्चर करते हैं समाप्त। पढ़ाई करते रहें, ऑल द वेरी बेस्ट।